नहीं पड़ता और इसलिए इतने जो बड़े संका में जो मद्दाता है बिल्कुल रवी यह बहुत ही अच्छी तस्वीरे हैं और लोगतंतर की यह खूपसूरती है कि लोग जो है वो अपने मत का अस्तमाल करने के लिए मद्दान किंद्र पर पोशने शुरूब ही हो चुके और लगातार हम वो तस्वीरे भी दिखा रहे हैं और इसे बीज रुख करनते हैं लक्षमी का जिसके पास है इस वक्त की बड़े ख़बर बिल्कुल देखे संबाद दाता लगातार बूत किंद्रों पर मौझूद हैं और आम जुनता से बात भी कर रहे हैं तो कि पब्लिक है सब जानती है लेकिन बड़े बड़े डियता जो है वो भी लोगों से वोट करने के अपील करें जमुई के वोटर से अपील की है जमुई स्वस्थ जमुई के लिए वोट करें ज्यादा से ज्यादा लोग वोटिंग करने के लिए जाएं और जमुई के निर्मान के लिए वोट करें चुराग पासवान ने वोट करने की अपील की है चुराग पासवान की अपील आपको बता रहे हैं उन्होंने क्या कहा ह और उन्होंने लिका है कि इस एक्षित जमुई स्वस्त जमुई के लिए वोट करना जरूरी है जादा से जादा लोग वोटिंग करना के लिए जाएं अब सब स्यागरा करता हूं घर से बहार जाएं सबको लेकर जाएं तमाम रिष्टेदारों को तमाम अडोस-डोस के सब लोग को लेकर जाएं और अपने मत का इस्तेमाल करें और लोगतंदर को और मसूत बनाएं बिल्कुल तो जो अपील की जा रही है नेताओं की तरफ से और लोग भी इसे समझ रहे हैं और उसी का आसर है कि लोग जो हैं मतदान के इंदर पर पहूंच भी चुके हैं वोटिंग का सलसला शुरू भी हो चुका है एक बार फिर से रुप कर लेता है रवी का रवी हम अभी आप बता भी रहे थे लोगों से बाशीत कर रहे थे एक बार फिर से आप महिलाओं से खास पर पर जुड़ें और उनसे बात करें कि उनके क्या वो सोच नहीं है क्या सोच कर आज वो EVM का बटन दबाएंगी महिलाओं का जो उत्सा है वो तमाम बाते कहता है और इनसे जाना जरूरी है कि आखिर वो कौन से मुद्दे हैं जो जिसे ले करके वो भारी संक्या में यहाँ पर पहुंचे है आज जो वोट आप जालेंगी बटन दबाएंगी किन मुद्दों को ले करके है किसे वोट दे रही है बताना जरूरी नहीं है किन मुद्दों को ले करके मुद्दे हैं विकास के मुद्दे हैं रोजगार के सबसे बड़े मुद्दे हैं और जो भी तमाम जो भी सिक्षा विभाग है और बी विभाग है उनकी और कैसे वो अच्छे हो सके उनका डेवलप्मेंट और कैसे अच्छा हो सके फैसलिटी कितना मिल सके होस्पिटल्स हैं स तो यह देखे तमाम जो मुद्धे हैं वो सामने हैं जहन में हैं माता जी कप्से खड़े हैं कितने उमर होगी अपकी पचास और पाच पचास और पाच पचपपे अब किन मुट्डों को लेकर कि अप यहां पर खड़ी है अच्छा है हम लोग के भूख मारीं में साथ हो ता इस पर बोड़ दॉल है मुष्किलों में खड़ा रहा है कितनी सजग है और यहां पर किन मुद्टों को ले करके आप यहां पर वोट का बहुत महत्तम है इसलिए वोट देने के लिए आये हैं आप जब आप वोट देंगी तो क्या-kya क्या समस्या है कर दान हो अप vec देंगे तो समधान जरूर और इस है वो लोग हैं यहां पर जो खड़े हैं किके लिए वह उनको पता है कि आज जब हमें वोट दालेंगे तो उसमें बदलाव आएगा किन मुद्दों को लेकर के आज आप खड़ी हैं बिल्कुल रवी और वो हम सुन भी पा रहे हैं वो अपने मुद्दे भी रख रहे हैं सब के सामने मैं आपके पास वापस लोटूंगी गया की तस्वीर हम दिखा रहे थे दर्शकों को एक बाद पर से अब जमुई की तस्वीर दिखाते हैं जमुई में क्या कुछ हाल है हमारी से योगी लक्षमी का रोख कर लेते हैं तो बिल्कुल देखिए लगातार संबादाताओं से बात कर रहे हैं बूत केंद्रों पर जोहां मौझूद है संबादाताओं वहां पर उनकी हाल जान रहे हैं तो देखिए आज से लोक्तंत्र के मापर्ण की शुरुवात हो चुकी है और वोटिंग भी शुरू हो चुकी है लगातार लंबी लाइनों में भी लोग लगने शुरू हो चुके है तो ऐसे में जमूर में इस वक्त लोग किस तरीके से वहां पर पहुंचने क्या ववस्ता है संबादाता अमित हमार साथ बने हुए है सबसे आगे हैं महिलाओं की कतार यहां पर काफी लंबी है और इस कतार को देखते हुए महिलाओं वेहत खुस है और महिलाओं का कहना है कि हम चुले शक्या तक सिमित नहीं है बच्चे का लालन पोसन हमारा दाइत्व है वो तम करते ही है लेकिन लोक्तंत को मजबूत करना भी हमारा उतना ही दाइत्व है उतना ही बड़ी जिम्वारी है अमित एक पर आप दर्शे को को बताएं कि इस वक्त आपकी कौन से बहुत केंदर पर मौजूदगी है और वहाँ पर जनता में कितना उत्सा है और किन-किन मुद्दों को लेकर आम जनता वोट करने के लिए पहुँची है देखे सब्से बड़ी बात है हम तस्वीर रिखाते हैं यहां पर महिला वोटरों की कतार वह काफी लंबी है पुरुस्ट को इन्होंने पचार रखा है और जिस जगह में मौजूर हूं यह मद्दान के अंदर संक्या 189 और 190 है यानि के 189 और 90 है और जिस इलाके में मैं हू उसकी तफ्वीर हमारे साथ कैमा परसुन से करता है कि यह देखिए यह पहारों के बीच में यह इलाका है यह मद्दान के अंदर जो है वो बनाया गया है और एक दोर था जो यहां नक्सल का प्रभाव था काफी चरम पे था और इसको देखते हुए CRP कैम यहां पे लगाए रही है मजूद सरकार बनाने में अपनी भागदारी दिखा रही है और यहीं वद्दा है कि महिलाओं की कतार जह है वो पूर्सों को पचार रखा है पूरुस जह है वो आपने कामकाश को छोड़ पर आपके साथ योगी शिप्रा की ओर चलते हैं उनकी पास कुछ जानकारी बिल्कुल लक्ष्मी और हर जका हमने एक ही तस्वीर देखी अभी तक जो हमने देखा है उसमें हमने यही देखा है कि जितनी भी महिलाओं हैं वो हर लोगसमाश खेiosisि की समस्याओं को लेकर वो इस बार वोट करने जारी है और तो बैकि बाद फिर से आप सबी का स्वागत है नियूज जीटिन बेहार जारखन के इस महा कवरेज में जिसमें हम आग को आज चल रही वोटिंग के बारे में पलपल का अपडेट दे रहे हैं पहले चलन के मतदान में आज देखें बेहार की चार लोग सबाव सीटों पर मतदान हो रहा है साथी साथ गचानी हो रही है नवादा से नवादा में ईवियम खराब होनी की खबर सामने आ रही है वोटिंग में बाधा है है रजॉली के सवगयात अल्पार ऑन चायत में इवियम खराब होनी की खबर गूष संहिए pendant 25 में इवियम खराब हो चुकी उर्दू मर्दे विद्यारा केंद्र पार इवियम खराब होने के खबार बूत संक्या 337 पार इवियम खराब होई है आपको बता दें कि 7 बजे से वोटिंग शुरू हुई थी और आप 8 बजने वाले हैं लगबक एक गंटे का समय और एक गंटे के अंदर ही देखें इवियम पार इवियम खराब है और इवियम खराब है और अभी तकवां पे वोटिंग शुरू नहीं हुआ है तो वोटिंग शुरू होने के लगबक एवियम खराब तो तयारी कैसी की गई थी तो निल क्या कह रहे है अधिकारी कब तक जो यहां पर इवियम खराब हुई है वो ठीक हो पाएगी जी वहाँ पे जो चुनाव कर्मी जो मौझूद है उन्होंने अपने वरियम खराब कर रहे हैं और जो पेर में जो एवियम रखे हुए हैं जैसा कि हमने आपको बता है कि निउस एडिन ब्यार जारखन पर ही नज़र रखी जा रही है चाहे अधिकारी हो नेता हो या फिर लोग हो वो सभी निउस एडिन ब्यार जारखन को अभी देख भी पा रहे हैं और उससे से अपडेट भी ले रहे साथी साथ हम उन लोकसभाज शित्रों का भी रुख कर लेते हैं जहां अभी वोटिंग चल रही है क्या कुछ तस्वीर है अभी वहाँ से निकल कर सामने आ रही कि अब तक जो तस्वीर हमने आपको दिखाए काफी सुख़ तस्वीर थी क्योंकि बुजूर्ग वोटर जो है वो भी काफी संक्या में पहुंच रहे है मतदान किंद पर खास्तों पर अगर हम आपको देखें तो जो युवा है उनमें भी काफी ज़्यादा उत्सा नज़र आ रहा समवाब दाता न्यूजीरिन समवाब दाता अरंद अम्रिद्राज हमाँ साथ जुड़े हैं एक बार फिर से उनका रुक कर लेते हैं आरंद औरंगा बात में हैं मौजूद है आरंद अभी क्या कुछ वहाँ आप देख पार है कि देखें दो तस्वीर आपने दिखाई जो हैमनी बेटि बेटी और इनकी बहु कितना धिल्चस्प है सबसे पहले सुर्वात बहु Сबसे पहले सी कर लेते हैं नाम क्या है मैं अनन्या सिंग अच्छा अनन्या जी आप रहने वाली कहां कि हैं? मैं रहने वाली और अंगाबाद की हैं हूँ मेरा विवा और अंगाबाद में हुआ है और वैसे मैं यूपी से बिलौभाद करती हूं, उतरप्रदेशते है तो आप समझें इनके लिए कितना मातपुन पला है कैसा लग रहा हुआ पहले बताई आप बहुत ही गरवानवित महसूस हो रहा है अपने मताधिकार का प्रयोग करते हुए और पिछले दस साल में और अंगाबाद की काया पलट भी देखने को मिली है और बहुत अच्छा लग रहा है यह देखके कि विकास के काफी सारे कार्य यहां हुए हैं जैसे ग्यास पाइपलाइन आई हैं कनेक्टिविटी बढ़ी हैं ट्रेन स्टॉपजिस बढ़े हैं तो बहुत बहुत अच्छा लग रहे हैं जो अभी आप टीवी सीन पर फ्लाश करते देखबा रहे होंगे और साथी साथ हम आपको लिए चलते हैं गया संबात दाता रभी अस्टरायमा सब्बेर में रभी आपके पीछे में देख पा रही हूं महिनाओं की कतार बढ़ती चली जा रही है अगर यहां गया में देखे तो और आप लोगों को ये भी बताएं कि वह मैं साथ सेल्फी भी शेयर करें कि हम में दर्श्यों को दिखा लोगों जे बिलकुल और देखे गया का तापमान जो है वह बहुत ज़्यादा है लेकिन जो जोश है वह तापमान पर भारी है और बड़े संक्या में जो महिला हैं वह यहां पे पहुंची है अपने मताधिकार का परियोग करने के लिए और यहां पे कि कुछ वैसे वोटर यहां कि किया मैसुश करते हैं बहुत अच्छा मैसूस हो रहा रहा है यह हमारा यहुक्त है तोहमें लेकर के दबाब नहीं के बारे में बात करें। कोई दबाब नहीं है पइली बार अपके बीटी वोट दे रही हैं। ये बहात खुश है जी आप ड्स गरए हैं पीड़ यहां पर दिखें जब युवा चेहरा जब यूच जब यह कहें कि हम उन बातों को लेकर करके दे रहे हैं जो युवा के बारे में सोचे रास्ट के बारे में सोचे देश के बारे में सोचे ऐसे लोगों को तब समझ सकते हैं कि युवाओं में किस कदर जागरती है और कितना उत्साजने के पहली वार वोट डालने का और यहां पर आप लोग अपने बारी का इंतिजार कर रहे हैं सब भाट कर देने के लिए इंतिजार कर रहे हैं तीन वातों को लेकर के वोट दे रहे हैं अपके यहां पर क्या चाहिए देश को विकास चाहिए सब महंगाई काम करना चक्षित होना चाहिए जिर्फल बच्ची क्या करται है अपके बच्चा प्रहाई कर रहा है काम लिकार रहा है ठीड है तो यह महिला हैं विल्कुल सजग है कर tym कि देश का विकास हो राश्ट का विकास हो और और जो लोग है और जो पहली बार मोलटर डाल रहे हैं उसमें भी जबर्दस उत्सा यहाँ पर देखने कर मिलता है और यह क्लंबी कतार जो है वह यहाँ पर जरह देखे कि पूरे परिवार के साथ भी जो लोग यहाँ पर ठीके ठीके रवी आप माई सब बने रहे हैं मैं आपकी पास वापस भी लोटूंगी और ये तस्वीर जहें वो खाफी सुखत तस्वीर है लोकतंत्र की खुपसूरती यही है कि देखें लोक जो है वो अपने इस दिकार को समझते हैं होटर बढ़ चुका है बड़ी खबर आ होगी और इसके बार 21 अप्रिल को भागलपूर में अमित शाह ज्रिया मंत्री अमित शाह भागलपूर में सबा करने वारे हैं और आपको बता देचरें कि 20 अप्रिल को भागलपूर में राहूल गांधी भी सबा करेंगे तो ब्यार के रण में कौन-कौन से दिगज कौन-क करा रही है मुंगेर के चंपा चक में इवियम खराब की खबार अब तक वहां पर वोटिंग शुरू नहीं हो पाई है जमुई लोग सबाग शित्र में हैं चंपा चक यह बड़ी खबार शेकपुरा में बूत नंबर साथ और सट पर देर से वोटिंग शुरू हुई है और आ पर वोटिंग शुरू ही नहीं हो पाई इवियम खराब की खबर सामने आ रही है इसके बाद शेकपुरा में बूत नंबर साथ और सट पर देर से वोटिंग हुई इवियम में खराबी की वज़ह से तकनिकी कारणों की वज़ह से देरी हुई है ज़ादा ज्वानकारी पाइए लेकिन आपको बता देगे गंटे होने वाले हैं हो चुके हैं लगबाग वोटिंग शुरू होने के लिकिन इसके बावजूद कुछ जगाउं पर वोटिंग शुरू नहीं हो पाई अब तक EVM खराब होने की वज़ा से तो कुछ जगों पर वोटिंग देड़ से शुरू हुई EVM में खराबी की वज़ा से तो आप देखें कुछ-कुछ जगों से EVM की खराबी की भी खबरें सामने आने लग रही हैं हमाँ साथ अभी डाने शिक्वाल, बीजेपी की पर वक्ता हैंब विरोट शर्मा हमाँ साथ कॉंग्रेस परवक्ता जुडे वे हैं बहुत बहुत स्वागत है आप दोनों का और अमित हमाय साथ बने वे हैं लगतार जो तस्वीरे दिखा भी रहे हैं जमुई लोगसभाज शेतर पर क्या कुछ तस्वीर अभी सामने आप आ रही हैं जैसे कि हमने दिखाया कि महिलाए जो है वो काफी जादा संख्या है परोशिश कीजिए कि वहां पर क्या कुछ मुद्दे उनके मन में अभी है और क्या उनके लिए राजी के मुद्दे जादा जरूरी है या रास्टी मुद्दे जादा जरूरी है कि बिल्कुल देखे मैं इस वक्त मौवजूर हूँ यह दान के इंद संख्या जमुई का बरहट का जो नकसल का गर माना जाता है यहां पर जो है बतान के इंद संख्या 176 177 है और यहां पर जो यूवा वोटर है वो भी लंबी कातार है उनकी महिलाओं की वी कातार जो है व इस पर 300.89 को दे रहे यह मत बताएगा किन मुद्धों को लेकर के बहुत कर रहा है कि इस मुद्धों को लिए विकास रुजगार है और करिशकर का चाहिए कास होना चाहिए और कि नहुंद को बोट देना चाहिए दिद saying कि यहां देखिए और बी लोग है इनसी वास करते हैं अप posled one और या करने आप प्रफिश्य को पुछा भी रहे हैं और जिसकी हम दर्शकों को बता दे कि जितने भी बुज़ुर्ग वोटर हैं चाहे महिला हो या कोई भी हो सब पहुच रहे हैं इसे बीच उतर बच चुका है बड़ी खबर आ गई है रुप कर लेता है लक्षमी का तो बिल्कुल नियूज 18 की खबर का असर हुआ है मुंगेर में बूत संख्या 154 पर मतदान शुरू करा दे गई है इवियम में खराबी आई थी और खराबी को अप्ठीक किया गया है खबर दिखाने के बाद तो इसलिए कह रहे हैं कि खबर का असर नवादा में भी बूत नं जिसकी बज़े से वोटिंग में दिक्कत आ रही थी नवादा में भी बूत नंबर 237 पर इवियम को ठीक करा लिया गया है यानि कि एक बर फिर से सुचार रूप से वोटिंग अब शुरू हो चुकी है तो ये बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे है कई जगों से इविय सयोगी शिपरा बनी हुई है बिलकुल लक्षमी और देखे हम परपल का अपडेट दर्शुकों तब पहुचा रहे है और यही वज़ा है कि पता सबसे पहले चल रहा है और अब नवादा में जिस बूत पर वोटिंग अभी शुरू नहीं भी थी बहाँ शुरू हो चुकी है क्या लग रहा है क्या उमीद है सबसे पहले तो मैं बिहार की जंता से अपील करता हूँ कि वो जादा से ज्यादा की संख्या में बाहर निकल करके आए और अपने मतदान का जो है अपने अधिकार का जो है पडियोग करें और एक के मुझे लगता है कि बिहार की जंता काफी जागरूख है लोकतंत्र को ले करके और राजनीती को ले करके तो निश्वित तोर पर मुझे पूरा विश्वास है कि बिहार की जंता रिकॉर्ड दर पे जो है इस बार मददान करेगी और एक रिकॉर्ड बनेगा बिहार स लोगों का मद्दान करने में देखिए जहां तक सवाल है कि आज का चुनाव पर्थम चुनाव शुरू हो गया है देश के 102 सीटों पर चुनाव हो रहा है और यह जो चुनाव है यह नरिंदर्मोधी जी के 10 साल के कारेकाल जो उनका रिपोर्ट काड है मोधी की जो गैरेंटी है उसको जहन में लेकर के जंता अपने घरों से निकल रही है मतदान करने के लिए इस देश जंता करूंगी कि या कुछ आपके महत्पूर जो हम देख भी पा रहे हैं एक बाद विनोजी का रुक कर लेता है विनोजी आभी जिस तरीके संख्या आप देख पा रहे हैं हमने सुभज तस्वीर भी दिखाई और भारी संख्या में महिला हो या पूरुष वोटर हो पहुँच रहे हैं कैसा लग रहा है इन तस्वीर को देख कर दो भी देखिए सबसे पले तो अब की पास वापस लोटूंगी यह रजनी कान की तस्वीर हम दिखा दे रशुको को यह वोट कास्ट करने के लिए पहुचे थे और अपनी उंगली पर जो उनकी स्याही लगी है वो दिखाते वे यह तस्वीर जो हैं उनकी सामने लगतार दर्शिकों से अपील हैं लोगों से अपील कर रहा है कि आप भारी संक्या में मतदान के इंदर पर पहुंचें और वहाँ जाकर अपना वोट जरूर कास्ट करें आप इस बुजर्ग महिला को देखें जो अभी चलने में सक्षम नहीं है लेकिन वो वीलचेर पर बैट कर वहाँ पहुंचती है और अपना वोट कास्ट करती है इसी से आपको पेड़ना लेना है और सोचना है कि आपको भी मतदान के इंदर पर जाकर अपने वोट को कास्ट जरूर करा है इसी भी चूतर बज़ा आए चल लेते हैं लक्षमी का रुक कर लेते हैं बड़ी ख़बर है लक्षमी के पास तो बिल्कुल अब राहूल गांदी ने भी अपील की है लोगों से पहले चुरन की वोटिंग के लिए अपील एक एक वोट भारत के भविश्य को ताई करेगा और दस साल में देश की आत्मा पर दिये गए जखम वोट का मरहम लगा कर लोगतंत्र मजबूत कीजिए राहूल गांदी की ये बाते हैं नफरत को हराकर महबत की दुकान खोले राहूल गांदी की वोट करनी की अपील इसमें भी उन्होंने लिखा है कि वोट का मरहम लगा कर लोगतंत्र को मजबूत कीजिए नफरत को हराकर मुहबत की दुकान खोलिए और उनकी ये लाइन बहुत ज़ादा चर्चित भी है कि वो कहते हैं कि नफरत को हराईए मुहबत की दुकान खोलिए तो राहूल गांदी ने भी अब अपील कर दी है हमारी सायोगी शिप्राप बनी हुई है गेस्ट से बात कर रही है हाला कि जिस तरीके से लोगों की संख्या मेजर आ रही है मतदान किंद्र पर उसे ये साफ है कि लोग भी बड़ी संख्या में इस बार मतदान करने के पहुँच रहे हैं और अपने मत का अस्तमाल जो है वो जरूर करेंगे साथी साथ जितने भी वरस नेता है वो उन सभी ने अब लोगों से अपील करनी शुरू भी कर दिया अब आप राहूल गांधी का हम आपको ये सोचल मीडिया साइट एक्सपर जो पोस्ट है वो दिखा रहे थे हमाई साथ कॉंग्रेस तो रखता विनोट शर्मा जी जुड़े वे हैं विनोट जी ये सोचल मीडिया साइट पर पोस्ट किया अभी राहूल गांधी ने मौबबत की दुकान खोडने की बाद फिर से दोरा रहे हैं देखिए निश्ची तुप से राहूल गांधी जी लगातार मौबत की चर्चा करते रहे हैं उसके लिए काम करते रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी उसी पर चल रही है और सबसे पहले मैं बधाई निउजेटीन को देना चाहता हूँ आपकी टीम को देना चाहता हूँ कि लगातार सुवा से आप बारीकी से सारी चीजों को दिखा रहे हैं और बिहार देखिए लोग तंतर की जन्निर रही है और बदलाओ की भूमी रही है कोई भी आंदोलन बिहार से शुरूआ है और निश्चित रूप सभी चारो जो चुनाओ हो रहे हैं चारो विधान सवा में हमारा मानना है कि आदर्निये प्रधान मंत्री जी का जो था सपन कि परिवारबाद से मुक्ति तो चारो सीटों पर संजोग से इंडिये के उमिद्वार परिवारबादी हैं तो उनका सफाया तय है चारो जगा प्रधान मंत्री और हमारे आग्रह कुमान कर चारो जो परिवार से निकले हुए हैं जो पिता के पुत्र हैं उनके नाम पर टि जो से जुड़े वे हैं जिसमें हम आपको सबसे पहले आपको तस्वीर भी दिखा रहे हैं और साथी साथ आपको बता दें आज उन सभी प्रत्याशों के किस्मत कैदोने वाली है इवियम में 38 उमीदवार है बिहार में जो 4 लोग सबा सीटों पर इस बार चुनावी मैदान में है जनिता किसका भविश्य क्या पर करती है आज इवियम में ये सब कुछ क्याद हो जाएगा और पल पल का अपडेट न्यूज इटिन बिहार जारकन पर हम आपको लगातार दिखा रहे हैं सायोगी शुपरागेबास बिल्कुल लक्ष्मी आप ये तस्वीर जमुई से दर्शकों को दिखा रहे थी एक बार फिर से हम औरंगाबाद का रोख कर लेते हैं औरंगाबाद से माय साथ चमबाद दाता आनन्द अम्रिद राज भी जुड़े हैं और वहां क्या कुछ दर्शकों तक महुच आएंगे आनन्द अभी वहां पर किस तरीके से वोटिंग जो है वो प्रक्रिया चल रही है बिल्कुल देखें बहुत सांतिपुर्वक वोटिंग प्रक्रिया चल रही है और उसके पहले हम आपको तस्वीर दिखा है हमार साथ एक बुजुद्धम प तो आप लोगों को सिक्षा देने का काम किया कौन से मुद्धे पर इस बार बोट पड़ रहा है राष्ट की सुख सम्रिधी अभरस्टचार के लिए यह तीनों आपके लिए बहुत बड़ा मुद्धा है बहुत बड़ा बुद्धा है पेरग्यारी तो दूर होगी ही होग काम हो रहा तो हो गा है काम हो रहा है तो होगा है मगा जाएगी जाएगी तकивается बड़ा इसी पर दे रही है пर इस ही मुदे रहे है और अलग से आपको कोई मुद़ीए किस मुद्ध में मुद्ध कर दूल क किसी किसी कर नाम नहीं लेना है किस मुद्ध बिकास भी कास अव्य ह liaison देश को सुलक्शा चाहिए नागरिकों के शुलक्शा चाहिए ऐसी scar Guide तो देखे सिप्रा आप समझ सकती हैं कि रास्टवाद विकास प्रस्रचार ये कुछ ऐसे बर्निंग मुद्धे हैं जो इस चुनाव में भी काफी हावी रहे हैं बिल्कुल आरें देगर कुछ और भी लोग वहाँ पर हो तो उनसे भी तरह बापचीत कीजिए उनसे भी जानि विकास के मुद्धे पर विक्षित भारत बनाने के मुद्धे पर विकास के मुद्धे पर बिल्कुल बदहर मत्रित नर्जन मोदी के सास है यह नाम नहीं बताना है कि भाई चुकि यह आप लोग का गुप्र बतान होता है बिल्कुल कौन सा मुद्धा सर विकास के कुछ लोगों से बाचीत करके दिखाते हैं और कई सारे लोग यहां पर जब पहुंचे तो उनसे जब हमने बाचीत की तो उन्होंने काफी दिल्चस बात कई कई जगव पर हम एक पहले आपको बाहर की तस्वीर दिखा रहे हैं लगातार लोगों का आने का सिलसिला तेज होत अब आपनों में डाल दिया बहुत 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 सुखद रिसे होता है जब वोटिंग डालने के बाद जब लोग घर जब बाहर निकलते हैं इसकों फिर से दिखाईगा जारे हमारे दर्सकों को भी नजए तो कौन सा मुद्दा है सार इस बार आपके लिए सबसे पहले त महलाओं के लिए विसेस मैं महाँ पर में दिल्ली से बोट देने आया हूं अपना दिकार कर प्रियोग करने बहुत करें बहुत बहतरीन बात कही और बड़ा संदेज भी ये बाइन संदेज देता हूं कि सही चीजों का अगर ये कोई हर तिवार जिसे होली मनाते हैं तशार से मनाएं जितना कि यह और से बड़ा पर कोई होगा और मैं दिली से शाहर इस पेस्टी टिकेट जैसे तैसे करके मैं फ्लाइट से पहुंचा हूँ कि वही आकर अपना मद्दान का मताधिकार का परियोग करें और एक सफल और मजबूत राष्ट का निर्मान के लिए मेरा नम लगार केश कुमार सिंग है तो राकेश जी के लिए से शेलिट बनता है इसे प्राइच तो कि दिली से विसेस कर मतलब उसे ठीकर के डाय के वोट डाले पौँचे चलिए बहुत-बहुत बहुत अपने बोट डालिये सर तो देखें ये एक बड़ा मेसेज है बहतरीन है लोग लगता रहे हैं अपने मत का अस्तमाल करने के लिए और उन्होंने अपील भी कि यह वोट डालने की देश में पहले चरण की वोटिंग को लेकर के अपील ग्रेव मत्री अमिच्छा के द्वारा और ज्याद से ज्यादा संक्या में वोट करने की अपील की गई है एक-एक वोट की कीमत भी बताईए उन्होंने और आपके एक वोट में सुरक्षित विक्सित भारत बनाने की शक्ती है ये भी उन्होंने कहा है देश में पहले चरण की वोटिंग आज से शुरू हो चुकी है सुबह साथ बजे से ही गरसे बाहर निकले वोट डाले इसको लेक लोगों से अपील कर रहे हैं देश में पहले चरण की वोटिंग को लेकर के अपील की है अमित शाह ने भी जादा से जादा संक्या में वोट डालने की अपील और एक-एक वोट की कीमत भी उन्होंने बताई है तो देखें तीव स्वीन पर आप देख रहे हैं ये कौन-कौ के बीच मुकाबला होगा वो भी आपको दिखा रहे हैं गया में जीतन रामबान जी और खुमार सर जीत के बीच टककार इदर जमूई में अरुन भारती और अरचुना रविदास के बीच में मुकाबला होगा तो देश में पहले चरण की वोटिंग को लेकर के हमी अपील क की गई है अमिद शाह ने ये लोगों से अपील की है लोग सबाचुना आपको लेकर नवादा का लेक्टरेट के सभाकक्ष में एक इंटिगेटेड कंट्रोल रूम का निर्मान किया गया है और इसमें मीडिया मॉनिट्रिंग कंट्रोल रूम और वेब कास्टिंग पर नज के लिए नियूज़एटीन का ही सहारा लिया जा रहा है तो डियम खुद वहाँ पर सुबे से डटे हुए हैं और हर बूत का जाइजा भी ले रहे हैं तो कंट्रोल रूम का जाइजा लिया है संबाद आता अनिल विशाल में 24 चुनाओ के लिए के नवादा समाहनाला परिशन अस्तित सवाकर्ष में एक कंट्रोल रूम का निर्मान किया गया है जहां चुनाओ से संबंदित कई ऐसे एक्टिविटी है जो यहां देखा जाएगा सबसे पहले यहां पर जो वेब कास्टिंग की गई है वेब कास्टिं वो नमबर यहां पर अलॉट किया गया है और तीसरा जो एक मीडिया मॉनिटरिंग सेल जो है वो यहां पर बनाया गया है और जो सबसे आहम बात देखने को मिल रहा है कि यहां भी कायम है और यहां पी जैसा कि आप देख सकते हैं बिग स्क्रीन पर न्यूज एटिन का ही य वो अपने ड्यूटी पर मुस्तैद है खुद यहां पर नवादा जिलादी कारी यहां पर मौजीर है और हर गती वीदियो पर वो प्यानी नजर रखते हुआ है हम उसे हम ज्यादा एजनकारी लेते हैं सभी जगह पे मद्दान की तैयारियां हम लोगे द्वारा कर ली गई है लगवग सब जगह पे मौक पोल भी स्कार्ट हो गया है और अभी एक्च्वल के भी करवाई की जा रहे हैं अभी तक कोई विपरीट सुचना हम लोग को प्राप नहीं है वेब कास्टिंग लगभग 924 बूट्स पे हम लोग करा रहे हैं जिसका आप कंट्रोल नूम में भी देख सकते हैं रेगलर फीट्स आ रहे हैं इसके लिए अलग से कंट्रोल नूम भी बना है चुनाओ को लेके पहले से काफी ज़्यादा मिनत किया गया था और एक्ट्वल हो गया है और इसी कंट्रोल रूम से जो है उनका जो मॉनिट्रिंग जो है यहां से सुनु कर दिया गया है जो पूरे चिनाओ का यह कार करता रहेगा अनिले शाल यूजटी नवागता तो आपने देखा कि किस तरीके से कंट्रोल रूम से पैनी नजर हर जगे रखी जा रह अपील कर लिया मोहन भागमत ने अपील करके सबसे अपील किया है कि वो जादा से जादा संख्या में पहुंचे मद्दान किंद पर और मद्दान जरूर करें और इसे बीच हम लगतार रशुकों को तस्वीरे भी दिखा रहे हैं कि चार लोग से जो बिहार की है वहां पर क कुछ तस्वीरे अभी तक देखने को मिल रही है जहां पर भारी संख्या में जो लोग है पहुंच चुके हैं गर्मी का वक्त है ऐसे में धूप काफी तेज है तो लोग भी चारें कि जलते जल्द वो सबसे पहले मद्दान किंद पर पहुंचे और वहां जाकर अपने मद् हैं जिनने करों पहुंचे वह हैं माय साथ संपात अता रवी असनराने बाफ फिर से लाइफ जुड़े वह सीधे उनका रूप कर लेते हैं क्या कुछ रवी अगर हम देखें इस बार तो जो लोग हैं उनसे दरा बात पर कि ये भी समझने कोशिश कीजिए कि क्या उन्हें राजजीग में जो चुना होते हैं वो और जो लोकसभा की चुना हैं वो क्या उन्हें अंतर भी उन्हें पता है किन-किन मुद्धे हैं जिसे राश्चिय मुद्धे अलग हो गए शित्रिय मुद्धे अलग हो गए क्या इनको लेकर उनको पता है और उस पर ये वोट करने जा रहे हैं जो बिल्कुल और वोद गया कि जो तस्वीरें हैं हम तस्वीरों के साथ बात करते हैं और यह ज़रा देखिए कि यहां पर जो है यहां पर जो लोग वह यहां पर पहुचे हुए हैं वोट करने के लिए और यह अंदर की थί लेकिन वह अगर बाहार में आपको दिखाए कि जो कि वूंति है वो किस कदर लंबी है जहां तक आपकी नज़रे जाएंगी वहां तक आपको वोट करने के लिए खड़े हुए लोग मिलेंगे लेकिन जो लोग करने के लिए यहां पर पहुंच रहा है तो लोग सबादे तो सब से उपर है लेकिन अभी जो परिस्टि बनी हो यह ति पुरे देश में खास करकर जो मुख मुद्दा भी होना चाहिए जो मेरे समझ से जो हमारी है बेरोजगारी है और मांगाई यह यह दो चीज ना सिर्फ बिहार के लिए बर्कि पुरे देश के लिए यह चिंता का भी सह है जब आप चुनते हैं वोड देते हैं तो क्या देखते हैं हम देखते हैं अपना फ्यूचर देखते हैं अब देश को दिखाते हैं कि हम क्या कर सकते हैं देश का फ्यूचर है तो हम देखाएंगे यही कि यही देखेंगे चुनाव को कि कौन सी सरकार अच्छा हमको तो देखे एक सजग युवा जो है वो इस बात को लेकर करके तयार है कि कौन से हमारे तकदीर जो है तस्वीर जो है वो बदल सकता है और कैसे आप क्या करते हैं जी सर अभी पढ़ाई करते हैं अच्छा तो जहन में ये मुद्धे हैं कि बिरोजगारी हटे देश से और मुद्धे हैं हर युवा चाहता है कि उन्हें रोजगार मिले और जिस धंग से मुद्धे उनके साथ है तर आप क्या कहेंगे इन आज चुनाओं को लेकर कि कितना उसार क्या मुद्धे हैं काफी जहन में काफी उसा है और हम सभी लोगों से अपील करेंगे कि बढ़ है तो यह तो यह देखे तमाम जो लोग है यहां पर जो पहुंचे हैं वह अपने-अपने ऊपने जो सोच है वह बिलगुल साफ है कि हमें किस तरह अपना मुद्धा धिकार का प्रियोग करना है और तमाम जो लोग हैं अपने मध्шьिकार का पूची एक बुजूर्ड महिला है जो चलने में समय थे संवाइन फिर भी वोट डालने का उस्साह देखिए। पहुंची है और वोट डालने पहुंची है जादी कईसे लागए चेल डालने में कि देशा दूसार ना लेवे लेकन सब ले तन रहात थकह काया अच्छा दिखिए राश्चरबात के बारे में बहुत बाद बाद बात बुली और क्या कहेंगे तो देखिए बहुत दिल्चस बात बोली हैं कि पुरा देश अच्छा से रहे खुसाली से रहे बचे रोजगार कर ये महत्पून बात कहीं देखिए ठीक से बोल नहीं पाती है लेकिन फिर भी उन्होंने एक बड़ा संदेश देने कोसिस की है कि मेरा देश मजबूत हो देश मजबूती से रहे और जो बच्चे है वो अच्छे से अपने जिन्गी को गुजार सके हैं तो ये बड़ा संदेश भी देगा ये बुजूर्ग महील ये चल नहीं सकती है वीलचेहर पर बैठ कर मददान करने के लिए पहुँची हैं इसी से आप अंदाजा लगा लीजे कि लोग जो हैं वो कितने ज़्यादा जागरूक है और देश के नई सरकार के लिए और देश के रस्ट निरमान के लिए वोट करने के लिए जो है वो पर पर पहुच रहे हैं और कहीं न कहीं लोगों से यह अपील भी कर रहे हैं। जादा से जादा संख्या में वोटिंग की अपील की गई और विशेशकर युवार साथियों से अपील की गई है आपको प्रतेक वोट आपका प्रतेक वोट जो है वो बहुत महतपूर्ण है तो पहले चरण की वोटिंग को लेकर के तमाम नेता जो हैं वो अपील कर रहे हैं ज्यादा से संक्या में बाहर निकलें वोट करें और खास तोर पर अब जो युवा हैं उनसे अपील की गई है और विक्सित भारत के लिए बेहत जरूरी है वोटिंग करना जेपी नड़ा की अपील थी चले सयोगी शिप्राम आजसा तक अगदर बनी हुई है बेकुल लक्षमी और इदाफिर से हम भी दर्शिकों से अपील कर रहे हैं और बार बार ये अपील कर रहे हैं और अपील इसलिए भी बड़े नेताओं के साथ साथ न्यूज जीटिन भी आपसे अपील कर करने के बाद मासाथ आप अपनी सेलफि भी शेयर कर सकते हैं हमारे टीवी स्पर वो नंबर भी तर्श कर रहा है जिसके जरीये आप हमें अपनी टस्वीर अपनी सेलफियो वो हम आपको दिखाएंगे तो न्यूज विक़्ेल के हमाई नजर लगतार बनी भी है इसके साथ आप भी जुड़िए अपनी सेलफी लीजे हमें अपनी सेलफी शेयर जरूर कीजे वो हम आपने टीवी स्वीन पर दिखाएंगे और लोगों को ये हम जाग रूप करेंगे कि वो मद्दान करने के लिए मद्दान किंदर पर जरूर पहुँचें एक एक तस्वीर हमारे चार संफाथ ताता लगतार ग्राउंड जीरो से बने वे हैं अलग अलग तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं अलग अलग लोग सबाज शेतर पर क्या कुछ अभी देखने को मिल रहा है लोग तंदर के इस माहा पर के अलग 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 पाँच चार तीन दो और एक इसके साथ ही शुरू हो चुका है वोटिंग का सिलसला जैसा कि हम आपको बताता कि साथ बैसे वोटिंग का सिलसला शुरू हो जाएगा और अलग अलग तस्वीरे भी निकर कर सामने आनी शुरू चाहेंगी और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहें दिखे किस तरीके से मतदान केंदर पर लोग पहुँच चुके हैं और इस वक्त की बड़ी ख़बर आख बता दें किस राज्य में 102 लोग समा की सीटों पर चुना हो रहा है बैहार में चार लोग समा की सीटों पर बोटिंग हो रही यानि लोग जो लंबी लाइन में कताब लगा कर खड़े हैं आब वोट करने के लिए के करके मतदान किंदर के अंदर पहुच रहे हैं तो 7 बजे का वक्त रखा गया था और ठीक 7 बजे और इसी भी चात मता दे प्रदानमंदी नेंदर मोदी ने ट्वीट किया है से पहले पी अमोदी का सोशल मीडिया साइट एक्सपर पोस्ट भी आ चुका है जिसमें लोगों से वोट करने के अपील कर रहे हैं वोटिंग का नया रिकॉर्ड बनाने की अपील कर रहे हैं और साथी साथ जैसा कि अमना को बताया फॉर्स टाइम वोटर जो पहली वार वक्त की बड़ी खबर और आज वोटिंग शुरू हो चुकी है 21 राज्यों में 102 लोगस्पर सीटों पर चुनाव हो रहे हैं और विशायार के अगर बात करें तो हब्त करें तो 126 लोगस्पर सीटों पर आज वोटिंग शुरू हो चुकी है और धीरे-धीरे जैसे-जैसे समय बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपको बताएंगे कि वोटिंग फ्रतीशत बहती जा रही है वो भी आपको आकड़े बताएंगे और आपको हर जगा-जगा की तस्वीरे दिखाएंगे कि कहाँ पर लोग जो है वोट पहुंच रहे हैं नया रेकॉर्ड बनाने की अपील आम जुनता से की है और फर्स टाइम वोटर्स से खास तोर पर तुदान मंतरी ने अपील किया है वोट देने के लिए देखें ये तस्वीरे आप देख रहे हैं ये बोत केंद्रों की तस्वीर जहाँ पर लोग पहुंच रहे हैं और ये मददान कर्मी भी यहाँ पर मौझूद है देखें पहले चलन के ये वोटिंग की तस्वीरे आप साफ तोर पर यहाँ देख सकते हैं और ये तस्वीर आ आपको हमारे सयोगी शिप्रा के पास बेकुल लक्षमी और यही खुब्सूरत तस्वीर जो हम लगतार दर्शकों से अपील कर रहे हैं कि आप अपने मत का उप्यों करने मत्दान किंद पर जरूर जाएगे और यह से में देखें यह और यह और यह तस्वीर दिखा रहे हैं ह इसमें मतदान का वो चिन में क्योंकि देखें आज जब मतदान करते हैं और आपके जो उप्यों में वो ब्लू कलर की स्याही लगाई जाती हैं उसे यह होता है कि आपने अपने देश में लोगतंत्र के इसमाप पर नहीं हिस्सा लिया है और अपना नेता चुना है मोहन बागवत की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जो वोट कास्ट कर चुके हैं देखें सबसे पहले वो वोट कास्ट करने के लिए पहुचे पर यानि कि पहले सिवाब पर मौजूदी होगी कि साथ बजे जैसे शुरू हुआ वोटिंग का सिफला सबसे पहले मतदान कर अपने मत का उपयोग करने के लिए पहुच रहे हैं वहां वहां लोग पहुच रहे हैं इस लिए सब लोगोंने मतदान करें अपर बिचार स्वयं करके मतदान करना चाहिए अच्छा बnyट है प्रत्य कानी मतदान केल पाईजे, संबर ठक्के मतदार मतदाना आले पाईजे पहले काम दे मी केल उठ्या वर ते मी मतदान केले हैं तो बहुन बादमत को सुन रहे थे आप जिन्होंने अपील किये लोगों से देश की जनता से कि आज अपना अधिकार जरूर आप इसका अस्तमाल करें और मतदान करें साथी साथ हम आगको बियार की चार लोग समा सीटों की तस्वीरे दिखा रहे हैं क्या कुछ वहाँ पर अभी चल रहा है और जो लोग है वो कैसे पहुँच रहे हैं हमा साथ संपाथ ताता रवी असनारायन गया से जुड़ेवे हैं एक बार उनका रुक कर लेते हैं रवी धीरे धीरे में देख पा रही हूँ कि लाइन बढ़ती ही चली जारी है लोगों के पहुँचने का सिलसला भी शुरू है बोटिंग शुरू हो चुकी है वहाँ पर कितने लोगों ने तक मद्दान कर लिया जो बिल्कुल रहे हैं एक तरफ प्रदान मंतरी मोदी से लेकर के तमाम लोग ही अपील कर रहे हैं कि जादा से जादा मद्दान करें और उसकी एक सांदार तश्वीर जो है वह गया में बहुद गया में देखने को मिल रहे हैं बहुत गया कि बहुत संक्या 34 और 35 पर मैं मौझूद हूँ और यहाँ पर जो आप देखने को पर लोग सबाचुनाओ 2024 का आगाज हो चुका है आज पहले चरन के मद्दान हो रहे है देश में 102 लोग सबाच सीटों पर वोटिंग की प्रक्रिया शुरू हो गई है तो बहार की बात करें बहार में चार सीटों पर वोटिंग जारी है सुभा से ही भारी संक्या में मदाता जो है वो पहुच रहे हैं मदान किन पर और वोट अपना कास्ट भी करें सबसे पहले वो तस्वीर नीचे दिखा भी रहें जब आप देख भी पा रहे होंगे वोटसेप नंबर भी आपके टीवी स्वीन पर फ्लाश कर रहा है जिस पर आप अपनी सेल्फी हमें वोटसेप कर सकते हैं और वो हम दिखाएंगे और साथी साथ नीचे दिखाएंग जारकर लगतार आपसे अपील कर रहा है कि अपना वोट कास्ट करने के लिए मदान के इंद पर आप जरूर पहुँचिए क्योंकि ये आपके लिए सबसे इंपोर्टेंट दिन है और आपका एक मत जो है वो पूरे देश को देश में नई सरकार मारिक काफी महत्तपुन है और फिर से रुकर लेते हैं लक्ष्मी का हमां सब लक्ष्मी जुड़ी बें इनके पास इस बक्त की बड़ी खबर वोटिंग आगाज हो चुका है पहले चरण के चुनाओ के लिए मत दाता जो है वोटिंग से वहाँ पर बूत के इंदरों पर पहुच रहे हैं और अपना वोट डाल रहे हैं और आज के दिन जितनी तस्वीरे सामने आ रही हैं वो भी आपको दिखा रहे हैं बुजल महिला आट दीचाशरा अब जो प्रत्याशी है वो भी बोट डालने के लिए पहुच रहे हैं तो इधर आज़ेदी प्रत्याशी गया में कर दिए और वोट डालने के बाद अपनी जो उंगली पर शेया है लगी ती उन्होंने वोट दिखा दिया और जो कुमार सर्जीत है वो अपने पत्नी के साथ इरिक्षा में बैठ करके वोट डालने के लिए गए और हमने आपको तस्वीर दिखाई साथ आप सबी जितने प्रत्याश्ची हैं वो वोट डालने के लिए पहुँच रहे हैं लगतार आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं मदान केंद्रों की जहापर लंबी कतारे आप देख पा रहे हैं जगह जगह की तस्वीरे और जहापर मुकाबला बेहद ही करा देखने को मिल रहा है प्रत्याशी जो है वो कौन से प्रत्याशी को जीत मिलेगी ये आने वाले वक्त पता चुलेगा फिलाल यहां पे जो मद्दाता है वो लाइनों में खड़े होका वो डाल रहे हैं हमारे से वीशिप्रा अलग अतार बनी हुई है बिलकुल लक्षमी और देखी एक खुबसूरत तस्वीर हम लोगतंद्री के खुबसूरत तस्वीर दर्शकों को दिखा रहे ह इसमें आप देख पा रहे हैं कि कितना उच्सा मद्दाताओं में है चाहे बुजूर्ग वोटर हो या फिर महिला वोटर हो या पुरुष वोटर युवाओं की भी संख्या मद्दान के इन पर देखने को मिल रही है जिसमें जो युवा वोटर्स है वो भी अपने परसेंटेज आने भी शुरू हो जाएंगे हमारे साथ दानेश श्रीगवाल बीजेपी की प्रवक्ता और कॉंग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ विलोग चर्मा लगतार बने वे हैं दानेश जी इस बार कई सारे मुद्दे हैं जनता के मन में जब हमारे नियूज एटिन समव मुद्दा तो असपस्थ है जो पहले भी कहते रहे हैं जनता के सामने और प्राइम मिनिस्टर के मीटिंग में भी सोलत तारी को हम गिनाया है तीन परमुख मुद्दा इसे बहुत से मुद्दा है और परमुख मुद्दा ये है कि उत्री विहार जो बार सगरसित है उत्रे स उसके लिए प्रियास होते हैं थर्ड क्रॉप्स कहा जाता है रिरीफ देने का तो अभी आप जितन रामान जी को सुन रहे थे एंडी प्रत्याशी जितन रामान जी मैं आपके पास एक बार वापस आती हूं अभी आम बयान सुना रहे थे जितन रामान जी का इंडी के प्रत्याशी हैं गया लोगसबा सीट से अभी कुमार सरवजीत जो उनके मुकाबले में वाप खड़े हैं आज जिडी प्रत्याशी उन्होंने वोट कास्ट कर लिया अपनी पत्नी के साथ गये थे अब जितना मान जी भी बोट कास्ट का निकले जो है जरूर जाएंगे वो तस्वीर भी दर्शे को दुखाएंगे दानेश जी आप अपनी बात कम्प्लीट कीजे जी बिलकु लुशित को पर मैं कहरा था कि परधा मंतरी का दस साल का का जो कारेकाल है वो आजादी के बाद एक अधिहासिक कारेकाल रहा है क्योंकि जिस प्रकार से जो इस देश के अंदर जटिल समस्याइए थी जो देश के विकास को बादा पहुचाती थी जो देश के सौहार्द और उसके जो माहौल ता उसको खराब करती थी उन सभी विशे को परदार मंतिरे ने आड़ेस करते वे उसका सालूशन निकाला इस देश के अंदर से जम्मु कश्मीर में धारत 370 को अगर समात किया गिया तो उसका सबसे जादा फाइदा जम्मु कश्मीर के आहम लोगों को मिला जहां आराचन नहीं पहुँचा था आजादी के बाद से आज वहां आराचन पहुँचने का काम किया गिया कि आप कलपना कर सकते हैं कि 500 वर्षों से चुरा आराजटिल समस्या राम मंदिर का जो विशे था उसको सौहाद पुन करीके से शांती पुन करीके से प्रान परतिष्ठा करा ले आता है और देश में जो है एक अच्छा महोल पैदा होता है जो विकास की बाधार थी विकास के लिए उसको स्वाप कर देया आता है ट्रिपल तराग जैसे मुद्दे जो कभी कलपना नहीं कर सकते देनाजटिल का लेकर किया गया देखिए बिहार में जनता मुद्दा उठा रही है बिहार सुरूर से बेरोजगारी दर में सबसे आगे रहा है और आज सबसे बड़ा बेरोजगारी का हब बन गया है तो बिहार के लोग चाहते हैं कि हमें रोजगार मिले सबसे इसी तरा से सभी चीजों के दाम आश्मान है गरीब क्या करें तो सबसे बड़ा बर्ग है कोटर गरीब इसले गरीब चाहते हैं कि मु परढ़ान मस्तरी झीस से हमें मुट्टि डिलाते लेकिन संभ़ने हुआ सको सब्राइं में भी संब्भव नहीं हो पाया अश्चरजनक बात है मुद्द्य गिनारे हैं इसमें कोई बड़ी बात नहीं की कुछ काम किया ठीक है तो 17 धारा हटी लेकिन जनता को क्या फायदा हुआ राम मंदिर बना जनता को क्या फायदा हुआ क्या उनकी भुख मरी समाथ हो गई आप उस पर चिंता नहीं कर रहे हैं आप नहीं चाहते कि गरिबी दूर हो मंगाई दूर हो हर देखती को रोजगार मिले तो इस पर चर्चा होनी चाहिए ना तो बिहार के लोग इन मुद्दों को उठा रहे हैं और निश्ची तुर्प से मुद्दे के कारण बिहार में विनो पत्रकार भी रंजन माय हमाय साथ जुड़ेवे हैं रुप कर लेते हैं जैन जिग्यासु जी आपका अभी आपके ही प्रत्याशी जो है कुमार सरवजीत वोट कास्ट करके आये और उन्हें कहा कि बहुत जनता का समर्थन जो है वो मिल रहा है इन चार लोगसभा सीटों को ल जाहत देने के लिए अपने सभी मंत्रियों को उतरदाई तो बोट के साथ लगाया जनता उस पर जरूर महर लगाएगी और सरवजीत जी तो क्रिशी मंत्री रहे हैं और हम लोगों ने इस अखिल भार्टिय चुनाव में लोगों के बीच वाइदा किया एक हम स्वामिनातन कमिशन की रपर्ट के महत्कोर्ण हिस्से को लागू करेंगे और नियोंतम समर्थन मुल्य देकर किसानों की आयत दुगुनी करने का प्रियास करें तो इन सब बातों को लोग समझ रहे हैं पुरानी पिंसन स्कीम को लागू करेंगे किसानों के बच्चे ही जो सीमा पर जव जवान के रूप में तैनात होते हैं उनकी अस्थाई बहाली फिर से हो सके और अगनीवीर स्कीम को रद्ड करके उनके साथ जो भरी जवानी में खिलवार ये सरकार कर रही है उस प्रूर जैन जी आप हमारे साथ जूरे रहे हैं हमारे साथ वरिष्ट पत्रकार अभी रंज जी भी जुड़े वे हैं अभिरंजन जी सुभा से वोटिंग का सिलसुला जो है वो खास्तर पर बियार में चार लोगस्वा सीटों पर देखने को मिल रहा है और उटसा काफी जादा हम देख भी पा रहे हैं लोगों में चाहे महिला हैं बुजूर्ग है या फिर उतना बढ़ी है इसलिए मतडान का प्रतिशत बढ़ता जा रहा है और मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि दाएबे से को देखिए बिहार में साथ पैसक्त प्रतिशत के आसपास मतदान होता है अगर साम तक इतना मतदान होता है लेकिन मैं चाहता हूं कि सौ प्रतिशत तक प्रतिशत नहीं पहुच सके तो कम से कम 80 प्रतिशत तो होना चाहिए अगर साथ लोग मतदान करेंगे तो जाहिर सी बात है कि 40 लोगों का जो पफ्ष है वो चुनाव में परिलक्षित नहीं हो पाता है तो ये लोगतंत को मस्बूत करने के लिए नाग्रिकों को भी समझना चाहिए और इतने भी स्टेकोंडर्स हैं उनको इस बात को समझना चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को शामिल करें किस तरह से शामिल करेंगे बिहार जैसे राज्यों में मतदान का प्रतिशत कमरा में का एक और बहुत बड़ा कारल है जिसके लिए बिहार के राजन चाहिए बिहार से बाहर रहते हैं और उनकी संच्या बहुत बड़ी है और इस चर्चा को मागे बढ़ाएंगे लिकने सी बीच एक बड़ी खाबर आ रही है रुप कर लेते हैं लक्ष्मी का नवादा में सुबे से ही लोग अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं यहां पर सुरक्षा रवस्ता भी कड़ी कर दी गई है और भारी संक्या में पुलिस बल सरक से गुजरने वाली गाड़ियों की जाच भी कर रहे हैं कई गाड़ियों को जबत भी किया गया है जायजा लिया पेविजेटीन समबादाता संजे कुमारना पेविजेटीन समबादाता संजे कर रहे हैं अभी तक जो है कि जो कुछ गाड़ियां है जो कि जब किये हैं जो बीडाउट हेलमेट है या अना बश्चक जा रहे हैं जो बोर्ड देले जाते हैं उनको हम लोग स्वच्छी जाने देते हैं बट उसको नियम पालन करके हैं हम लोगों से अपील कर रहे हैं कि लोग जो इंस्ट्रक्शन से उसको फॉलो करने चुनाव आयोग ने आज की तारीक के लिए कई तरह के दिशाने देश जारीक की हैं उसका अनपालन करना हम सब के लिए जरूरी है मदान केंदर पर जाएं जरूर जाएं और जो इमर्जंसी की गारियां है वो अगर आ रही है तो उनको उनकी भी जांच की जा रही है और हम सब का दाईत है कि हम प्रसासन को सहयोग करे और सहयोग करके ही हम पूरे दिन जो मदान की प्रेक्रिया है उसमें अपना महत्रपून योगदान दे सकते हैं कमरापरसन अजय दूबे के साथ संजे कुमार नुजेटीन नवादा वोटिंग जारी है सुबह साथ बजे से ही वोटिंग शुरू हो चुकी है मदान केंदरू पार वोट डालने के लिए लोग पहुँच रहे हैं और नेता जो है वोट डालने की अपील भी लोगों से कर रहे हैं कई जगों पर एवियम के खराब होने की खबरे भी सामने आई हैं हमने खबर दिखाई उसके बाद फिर विवस्ता ठीक भी की गई और इसी तरीके से यह महा कवरेज आप देख रहे हैं हमारे सायूगी शुपरा के पास भी चलते हैं आपको कि काफी अच्छे तरीके से जो लोग है वो लंबी लंबी लाइनों में कतार लाकर खड़े हैं और बहाँ पर मौझूद होकर अपने मद्दान की प्रक्रिया में हिस्ता ले रहे हैं अपनी बारी का इंतजार भी कर रहे हैं हमारे साथ गेस्ट लगातार बने वे हैं जिन से हमने देखा कि प्रधान मंती नैंद्र मूदी ग्री मंत्री अमिट्शा हो गए रक्षा मंती राजनाथ सिंग जो थे वो भी बिहार दोरे पर पहुँचे और उन्होंने चुना प्रचार किया क्या लगता है जो करी महनत आप लोगों ने की है तो ये चार लोग सबाकी सीट पिछली बार की तरह इस बार भी आप लोग को मिल जाएगी सायदा जो हमारे घरीब दलिट पिछरे आती पिछरे समाज यह कि अगर कोई गरीब वेक्ती बिमार होता है तो पांच लाग तक का रुपय का उसका जो है इलाग हो सकता है ऐसे अंगिवत उदारन है जो प्रधामंतरी के दस साल के कारिकाल में आँगरीब लोगों के लिए दिए गए है लेकिन कॉम्णस पार्टी की स्टर व्रक्रों के सरकार में एक भी ऐसे योजना बता तै जिन्हों ने गरीब को मुगधारा मे लाने का काम किया हू स कघृता है प्रधामंतरी आभ गरैर काम कर रही होती है इसका जवाब कुछ नहीं किया है कि शिप्रा आज जो इनकी मुखबत की दुकान है ये पूरे 70 साल का ब्योरा लेकर के बैठ गए है दानिश इकबाल जी अब इसका जवाब दीजिए विनुद जी कि उनके उनके साथी के लोग रामविलास पास्वान जैसे वरिश डेता को की पतनी को गाली के रहे हैं लक्षमी जो पूछा जा रही है सीप्रा जी हमारा एक ही प्रस्ण है कॉंग्रेस पार्टी ने कुछ नहीं किया तो शत्तर साल में चार सो गैस का लगे dai के ऺिशे शारी है सारी शिजू की दामविल्यों दोगने तीविल्यों दस भर्सों में लोग pasti किसी राष्ट के लिए आज बर्मा और भुटान से पिछे हंगर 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 इंडेक्स में भारत ख़ा है विकास है क्या लेकिन आप जिनता पर भरसा क्यों नहीं कर पार ये विनो जी अरे भाई करेगी करेगी अब कर ली हमारे अधरनिये प्रधान मंत्री थे बाजपेई ज प्रदर्शन आप देख सकते हैं आख्रे हैं मारे पास प्रदा साथी ने कहा कि मांगाई पार तो यह कि हम सतर सार बें चार्सों गैस के डाम किये आप सिवेबारा सो कर दिये उसको हम साथ रूपया लेगा सब्सक्राइब क्या मज़क्त हैं पर्फॉरमेंस को बताईए पर्फॉरमेंस तो बहुत अचा हमारे जीन राज्यों में सरकार है बहुत अचा काम हो रहा है ज workshop यह दिकिसे पूरे की हैं आपको यह को एक सी दोर मिडी बाकि सारे को इधर आए는 ए खाते में हम धरम की राज्birds взять करते हैं हम सनातन धर्म पे दिश्वाज करते हैं लेकिन आ प्रफटा बताया और राम मंदिर का उधान किया इसको किसी धर्म ऐसा है कि अपने धर्म गुरुव को अपने नहीं जाते है विनों जी मूर्थ पर क्या जाएं करी लोग कि अपने नगरा हैं किसी किसी के कहने से जाएंगे इसको क्यों नहीं तो प्रफ़ामेंस की बाद चल प्रफ़ामेंस पिछले बार आपने किस तरीकी से प्रदर्शन किया और इस बार किस तरीकी से प्रदर्शन कर रहे हैं चुना प्रचार में भी आप लोग बहुत जादा एक्टिव नहीं दिखे एस कंपेर टू बीजे पी एंडिये की तरफ से खुब सारे दिखे प्रदान का जहां तक तालुक है तो आप जान रही है कि दुनिया के किसी देश के किसी सूबे में साल भर के अंदर 17 मैंने के अंदर सारे चार लौक नोगरी नहीं दी गई हमने मेडिकल में आपको मालूम है आईजे एमस में मुफ्त में इलाज और जाच दवा की ववस्ता की हमने स्वास्त के अंदर नहीं आइटी पॉलीसी बिल्कुल याद है जब स्वास्त मंतरी बने थी ते जब यादर तो मिशन सिक्स्टी उन्होंने चलाया था और वो साथ दिनों के अंदर उन्हें कहा था कि एकड़म विवस्ता बिल्कुल सही हो जाएगी सारे अस्पिताल सुद या दो-दो केबिनेट में नितीज जी ने उसकोट आया अब नितीज जी खुद उधर चलेगे तो हमारा क्या उसमें दोश है लेकिन जहां तक प्रदर्शन की बात आप कह रही है तो इस बार के चुनाओं में भाजपा 200 से नीचे जा रही है हम लोग सरकार बनाने जा रहे हम पर लोग भरोसा कर रहे हैं कि हम गया सिलिंडर को 500 रुपिय में देंगे इस देश की जनता को हम जो है पुरानी पिंसन स्कीम लागू करके लोगों को रहात देंगे जो सरकारी करमिकारी हमने तो इस बार देखना होगा कि आप लोग जो भी इस बार बादी जनता से कर र मीड़नानी वोटिंग के बारे में पल-पल का उपदेट दे रहे है पहले चलन के मतदान में आज देखें बिहार कि 4 लोग सबाद सीटों पर मतदान हो रहा है साथी-साथ पूरे देश में 102 लोग सबाद की सीटे हैं जहां मतदान अभी चल रहा है वोटिंग का सिमसला होने की खबर सामने आ रही है वोटिंग में बादा आई है रजॉडी के सवया तर पंचायत में इवियम खराब हो गई है उर्दु मद्दि विध्याले के इंद्रपार इवियम खराब होने की खबर बूट संख्या 370 पर इवियम खराब यह बड़ी खबर आफ तक पहुचा सब्सक्रा ना रिंग दर जानकार दएगोने को ही और एक गंटे केविजिक पारी वॉटिंग में बादा आई रजोली की सवईया ताल पंचायस में वॉटिंग में खराब हो चुकी है उर्दू मर्देविद्यारा कें पारी वॉट संक्या 337 पर EVM खराब हुई है आपको बता दें कि 7 बजे से वोटिंग शुरू हुई थी और आप 8 बजने वाले हैं लगबग 1 गंटे का समय और 1 गंटे के अंदर ही देखे EVM खराब होने की खबर जो है वो सामने आ रही है सवया का 25 या सिम्रातरी गाओं है वहाँ पे उर्दू मद्री द्याले पे पूस संख्या 337 पर है EVM जो है जुरू सर खराब है हलाकि डिस्टिक कंट्रोल डूम में इसकी सिकायद जारितारी को कर दी गई है और इसके अलाबा एक और कुछाई है कि एक नक्सल परवावित एक और इलागा है उसका भी कंट्रोल नहीं हो सका है क्योंकि उस इलागे पे अभी पहली रिपोर्स आई है कि जहां पे EVM खराब है और अभी तत्मा पे वोटिंग शुरू नहीं हो पाए अला कि अधिकारी उसे ज़स जड़ी करने में शुरू है यहां पे वोटिंग शुरू होते ही कि एवल एक गंटा ही हुआ और एक गंटा की अंदर ही EVM कराब तो तयारी कैसे की गई थी तो निल क्या कह रहे है अधिकारी कब तक जो यहां पर EVM खराब हुई है वो ठीक हो पाएगी जी वहां पे जो चुनाव कर्मी जो मौदूत है उन्होंने अपने वरिया दिकारी उसके सुषना दे दी है और लगतार उसके ट्रैक कर रहे है और जो पेर में जो EVM रखने हुए है ठीक है नहीं आप नज़र बनाए रहे हैं फिलाल आपको बहुत शुक्रिया तमाम जानक जा रही है चाहिए अधिकारी हो नेता हो या फिर लोग हो वो सभी नियूज इडिन बे आप जारकन को अभी देख भी पा रहे है और उससे से अपडेट भी ले रहे है इसलिए सबसे पहले हम अपडेट आपको पहुंचा रहे है साथी साथ हम उन लोकसभास शित्रु का भ हम आपको देखें तो जो युवा हैं उनमें भी कासी जादा उत्सा नजर आवा संभाद दाता न्यूज इडिन संभाद दाता अरंद अमरिद राज हमां साथ जुड़े हैं एक बाद फिर से उनका रुक कर लेते हैं आरंद औरंगा बात में हम वोजूद है आरंद अभी क कुछ वहां आप देख पार हैं कि देखें दो तस्वीर आपने दिखाई जो बहुत ही खुबसूरत थी और यह मेसेज दे रही थी कि कितना महत्पून है यह चुनाओ बिल्कुल देखे सिप्रा और उससे भी दिल्चस्प तस्वीर एक और तस्वीर आपको दिखा रहे हैं और हम आपको परशय करा देते हैं एक बुजूर्ग माता जी है इनकी बेटी और इनके बहु तो आप समझे तस्वीर कितना दिल्चस्प है सबसे पहले सुरवात में रहने वाली और अंगाबाद की हुँ और विवा और अंगाबाद में हुआ है और वैसे मैं यू-P से बिलों करती हूं उत्तर प्रदेश ते यू-P कि बेटी हैं बिहार में इस स्वाल आपका जी वोट ड़ल दीया आपने जी मैंने वोट ड्याल दिया पहली बार जी औ अपने मताधिकार का प्रयोग करते हुए और पिछले 10 साल में और अंगाबाद की काया पलट भी देखने को मिली है और बहुत अच्छा लग रहा है यह देखके कि विकास के काफी सारे कार्य यहां हुए हैं जैसे ग्यास पाइपलाइन आई हैं, कनेक्टिविटी बढ़ी हैं ट्रेंस्टॉपिजिस बढ़े हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है कि पिछले 10 साल में यहां बहुत अच्छे कारे हुए हैं मतलब आपके लिए प्रात्मिक्ता विकास ही हुआ इस बार, जी, मेरे लिए प्रात्मिक्ता विकास है मतलब आपके लिए प्रात्मिक्ता विकास है सतार बढ़ती चली जा रही है अगर यहां गया में देखे तो और आप लोगों को यह भी बताएं कि वह मैं साथ सेल्फी भी शेयर करें कि हम में दर्श्यकों को दिखा भी रहे हैं लेकिन जो जोश है वह तापमान पर भारी है और बड़े संक्या में जो महिलाएं हैं वह यहां पर पहुंची है अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए और यहां पर देखे कि कुछ वैसे वोटर्स भी है जो पहली बार वोट डालने के लिए पहुंची आप पहली बा हमMusic ऑर से अच्छाम हो रहा है हमारा जो राइट है तो में और अच्छा लग रहा है कि अपना अपना यह वर्ट यूज करें और सही आंदमी को वोट दे जो हमारा राफ अर्मारे बारे में सोच्वotz आपकेले अढले हैं सबस्साि आपैं जरीने हमारीkaa नैंकि का आदमी को चुने हम जो डवलप्मेंट के बारे में बात करें जो यूज के बारे में बात करें विल्टी जो है वो अपने मन से वोट दे रही है ना जी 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 कोई दबाव नहीं है पहली बार आपके विल्टी वोट दे रही है जी जी ये बहुत खुश है जी आप कैसा में सोचे रास्ट के बारे में सोचे देश के बारे में सोचे ऐसे लोगों को तब समझ सकते हैं कि युवाओं में किस कदर जागरती है और कितना उत्साद नखे पहली बार वोट डालने का और यहां पर आप लोग अपने बारी का इंतजार कर रहे हैं सब भाट कर देने के लिए अनुद्षान वatted बाटों को लेकर के वोट दे रहे हैं अपकर धें देश को विकास चाहिए सिर्म काम करना चाहिए सिर्म अविल्कुल सेजग है करना है कि जो देश का विकास हो रास्त का विकास हो और जो लोग है और जो पहली बार वोल्टर डाल रहे हैं उसमें भी जबर्दस उत्सा यहां पर देखने के मिलता है और यह लंबी कतार जो है वो यहां पर ज़रा देखे कि पूरे परिवार के साथ भी जो लोग यहां पर ठीके ठीके रवी आप माई सब बने रहे हैं मैं आपकी पास वापस भी लोटूंगी और ये तस्वीर जहें वो खाफी सुखत तस्वीर है लोकतंती की खुबसूरती यही है कि देखें लोग जो है वो अपने इस राधिकार को समझते हैं होटर बड़ चुका है बड़ी ख़ प्यम मोदी की सभा होनी है उअलिस घंच और दरबंगा में ये सबह होगी और इसके बाद 20 अपरिल खाल सुख भागल पुर में सबह करने वा आपको बताते चरएं कि 20 अपरिल को भागलपुर में राहूल गांधी भी सबह करेंगे तो व्यार के रण में कौन-कौन से तरि को आ रहे हैं वो आपको बता दें 26 आपरों को पी एम मोदी की यहाँ पर जन सभा होगी फादिस गंज और भंगा में यह सभा होगी आइस बीच रुख कर लेते एक और बड़ी कबर की और एक बड़ी ज्वानकारी सामने निकल करा रही है मुंगेर के चंपा चक में इवियम की शुरू नहीं हो पाई है जमूई लोग सभाख शित्र में है चंपा चक यह बड़ी खबार शेखपुरा में बूत नंबर 60 और 68 पर देर से वोटिंग शुरू होई है और आपको बता दे चले हैं मुंगेर के चंपा चक में इवियम खराब की खबर सामने आ रही है और अ एक पूरा में बूत नंबर 60 और 68 पर देर से वोटिंग होई इवियम में खराबी की वजह से तकनिकी कारणों की वजह से देरी होई है ज़ादा जौनकारी देंगे समबाद दाता हमारे साथ जुड़ रहा है आरुन हमारे साथ जुड़ रहा है आरुन क्या यहाँ पार पर सामने आ रहे है एक पर पूरी जौन कार दीजे अरुन क्या आप तक अवाज मिल पारी है और उनके पास अवाज नहीं पहुंच पारी है लेकिन आपको बता देगे घंटे होने वाले हैं हो चुके हैं लगबाग वोटिंग शुरू होने के लेकिन इसके बावजूद आपको बताया था कि नियू सिटिन ब्यार जार कंट पर हम पलपल का अपडेट सबसे पहले पहुंच आते रहेंगे तस्वीरे हम दिखा रहे हैं तो साथी साथ हमाज साथ कुछ गेस्ट भी जुड़े हैं जिन से हम जा देंगे कि उनका अमन क्या क्या कुछ हमाज साथ अभी दान शिकवाल बीजेपी की प्रवक्ता अमन साथ जुड़े वे हैं और विरोट शर्मा हमाज साथ कॉंगरस प्रवक्ता जुड़े वे हैं बहुत-बहुत स्वागत है आप दोनों का और अमित हमाज साथ बने वे हैं लगतार जो तस्वीरें दिखा भी र अब में तो वहाँ क्या कुछ अभी आप देख पा रहे हैं और जरा लोगों से आप बात्चीत करके ये भी जानने की कोशिश कीजिए कि वहाँ पर क्या कुछ मुद्दे उनके मन में अभी है और क्या उनके लिए राजी के मुद्दे जादा जरूरी है या रास्टी बिल्कुल देखे मैं इस वक्त बहुजूर हूँ ये बरतान केंद संख्या जमुई का बरहट का जो नकसल का गर माना जाता है यहां पे जो है बरतान केंद संख्या 176-177 है और यहां पे जो यूवा वोटर है वो भी लंबी कतार है उनकी महिलाओं की भी कतार जो है वो किन मुद्दो को लिकर की बोट कर रहा है किस मुद्दो को लिए विकास है रुजगार है नौकरी सरकार कैसा चाहिए विकास होना चाहिए और का चाहिए विकास होना चाहिए विकास होना चाहिए रोजगार चाहिए वियार में रोजगार नहीं है यार कंदर रोजगार नह यहां देखिए और भी लोग है इनसी बात करते हैं विकास के मुद्दा जो है वो सबसे उपर है और यहां पर उन्हीं उसी मुद्द्य को लेकर करके जो चाहिए वोटर हो पुरूस बोटर हो सभी जो है असमर्थ है फिर भी बिल्कुल अमेत हम तस्वीर लगातार दर्शुकों तक पहुचा भी रहे हैं और जैसे कि हम दर्शुकों को बता दे कि जितने भी बुज़ूर्ग वोटर हैं चाहिए महिला हो या कोई भी हो सब पहुच रहे हैं हमास तक बड़े रहे हैं इसी बीच उत पर दिखाने के बाद तो इसलिए के ख़बर का असर नवादा में भी बूत नंबर 237 पर इवियम को ठीक कराए गया है आप फिर से वोटिंग सुचार रूप से कराई जाएगी तो न्यूस एटीन के ख़बर का सर मुंगेर में बूत संक्या 141 पर मददान एक बड़ फिर स पर इवियम के खराब होनी की ख़बर हमारे पास आ रही है और हम उस ख़बरों को लगातार दिखा भी रहे हैं तो ऐसे में न्यूस एटीन के ख़बर का असर हुआ है मुंगेर में बूत संक्या 141 पर अब एक बड़ फिर से मतदान को शुरू किया गया है लगतार मारे सयो की शिपरा बनी हुई है बिल्कुल लक्ष्मी और देखे हम परपल का अपडेट दर्शु को तब पहुचा रहे हैं और यही वज़ा है कि पता सबसे पहले चल रहा है और अब नवादा में जिस बूत पर वोटिंग अभी शुरू नहीं थी बाहाँ शुरू हो चुकी है औ क्या लग रहा है क्या उमीद है करने करेगी और एक रिकॉर्ड बने का और से लोगों का मतदान करने में देखिए जहां तक सवाल एगि आज का जुबर्थम चरण का चुनाव शुरू हो गया है देश के 102 सीट्व पर चुनाव हो रहा है और यह चुनाओ है यह नरेंदर मोधी जी के 10 साल के ओना रिपोर्ट कार्ड है जो गारंटी है उसको जहन में लेकर के जंटा अपने घरों से निकल रही है मतदान करने के लिए देश देश के जंटा करूंगी कि या कुछ आपके महत्पूर मुद्धे हैं जो हम देख भी पा रहे हैं एक बार विनोर जी का रुक कर लेता है विनोर जी आप ही जिस तरीके संख्या आप देख पा रहे हैं हमने सुभर तस्वीर भी दिखाई और भारी संख्या में महिला हो या पूरुष वोटर हो सूपर स्टर रजनी कान जो हैं वोट कास्ट करने के लिए तस्वीर जो हैं तसवीर लिया है और पना बेर नावुट कास्ट करने के साथी ये तस्वीर जो है अपना वोट कास्ट कर रहे हम झ mina जार कन लगतार दर्शिकों से अपील भी कर रहा है कि आप भारी संख्या में मथ्दान के इंडर पर पहूंचें और वहां जाकर अपने वोट कास्ट करें आप इस बुजूर्द महिला को लक्षमी का रुक कर लेते हैं, बड़ी खाबर है लक्षमी के पास। लक्षमी की वोट का मरहम लगाकर लोकतंतर को मजबूत कीजिए, नफरत को हराकर महबत की दुकान खोलिए और उनकी ये लाइन बहुत जादा चर्चित भी है कि वो कहते हैं कि नफरत को हराइसे, महबत की दुकान कौलिए तो राहुल गांदी ने भी अब अपील कर दी है, ह कि एक एक वोट भारत का निर्मान के लिए ज़रूरी है और 10 साल में जो देश की आत्मा पर चोट पहुचा है उस पर आफ मरहम लगाई है साथी जो टाग लाइन बोलता है कि मोहबत की दुकान खोलिए तो एक बार फिर से पोस्ट करके उन्होंने लोगों से अपील की है कि आज आप वोट करने के लिए पहुचें और साथी साथ अपील करने के साथी तरीके से निशाना भी साधा गया है अगर आप देखें तो किन सरकार पर हाला कि जिस तरीके से लोगों की संख्या में ज़र आ रही है मतदान किंद्रू पर उसे ये साफ है कि लोग भी बड़ी संख्या में इस बार मतदान करने के पहुँच रहे हैं और अपने मत का अस्तमाल जो है वो ज़रूर करेंगे साथी साथ जितने भी वरस नेता है वों सभी ने अब लोगों से अपील करनी शुरू भी कर दिया अब आप राहूल गांधी का हम आपको ये सोचल मीडिया साइट एक्सपर जो पोस्ट है वो दिखा रहे थे हमाई साथ कॉंग्रेस पर अपता विनोट शर्मा जी जुड़े वे हैं विनोट जी ये सोचल मीडिया साइट पर पोस्ट किया अभी राहूल गांधी ने मौबबत की दुकान खोडने की बाद फिर से दोरा रहे है देखिए निश्चित रूप से राहूल गांधी जी लगातार मौबत की चर्चा करते रहे हैं उसके लिए काम करते रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी उसी पर चल रही है और सबसे पहले मैं बधाई निउजेटीन को देना चाहता हूँ आपकी टीम को देना चाहता हूँ कि लगातार सुवा से आप बारीकी से सारी स्टीजों को दिखा रहे हैं और बिहार देखिए लोग तंतर की जनिर रही है और बदलाओ की भूमी रही है कोई भी आंदोलन बिहार से इंशुरूआ है और निश्चित रूप सभी चारो जो चुनाओ हो रहे हैं चारो विधान सवा में हमारा मानना है कि आदर्निये परधान मंत्री जी का जो था सपन सीटोपर संजोग से उमिध्वार परवार घ्राण मंत्री और हमारे अग्रह को मान कर चारों जो परिवार से निकले हुए है जो पिता के पुत्र नैपर टिकत मिला है मिलों को सफाया जनता करेगी और बिहार में है ठीके बिनो जी क्या कुछ होगा ये तो आज जनता तेकरने के लिए अपने घरों से निकल चुकी है हमाई साथ है जो है हमारी गेस्ट प्राइनल भी जुड़े वे हैं हमाई चार समभाब दाता लोगसभा अलग-अलग सीटों से जुड़े वे हैं इसमें हम आपको सबसे पहले आपको तस्वीर भी दिखा रहे हैं और साथी साथ आपको बता दें आज उन सभी प्रत्याशों के किसमत क्या दोने वाली है इवियम में 38 उमीदवार है बिहार में जो चार लोगसभा सीटों पर इस बार चुनावी मैदान में है जनिता किसका भविश्य क्या प्रकती है आज इवियम में ये सब कुछ क्याद हो जाएगा और पल-पल का अपडेट न्यूज इटिन बिहार जारकन पर हम आपको लगातार दिखा बिलकुल लक्षमी आप ये तस्वीर जमुई से दर्शिकों को दिखा रहे थी एक बार फिर से हम औरंगाबाद का रोक कर लेते हैं औरंगाबाद से माय साथ समबाद दाता आनन्द अम्रिद राज भी जुड़े वे हैं और वहां क्या कुछ अभी देखने को मिल पा रहा ह है वो हम दर्शिकों तक महूँ जाएंगे आनन्द अभी वहां पर किस तरीके से वोटिंग प्रक्रिया चल रही है क्या सब कुछ शांती पूर्वक चल रहा है बिल्कुल देखें बहुत सांती पूर्वक वोटिंग प्रक्रिया चल रही है और उसके पहले हम आपको तस्वीर देखा है हमार साथ एक बुजुद्ध दमपती है और जिस मुद्धी की बाता बार-बार कह रही थी कि कौन से मुद्धे पर इस बार बोट डाल रहा है कैंद राष्ट की स्पर समर्षी अब्षण चार के ब्यों चिपिन आपके बहुत बड़ा मुद्ध यानि की रास्थवा कि पर बढ़े रहा हूं ह data-पसक्ता आदमी के ज़े रों आप मताये में म मैं माद किस मुद्धि पर दे रही है सब्सक्राइब नाम नहीं लेना है किस मुद्धे पर विकास विकास चाहिए देश को सुलक्षा चाहिए नागरिकों के सुलक्षा चाहिए इसी मुद्धा पहम लोगते रहे हैं तो देखे शिप्रा आप समझ सकती हैं कि राष्टवाद विकास प्रस्टचार ये कुछ ऐसे बर्निंग मुद्धे हैं जो इस चुनाव में भी काफी हावी रहे हैं बिल्कुल आरें देखरों कुछ और भी लोग वहाँ पर हो तो उनसे भी ज़रा बाचीत कीजिए उनसे भी जानिए क्या कुछ है सोच कर इस बार आए हैं जिसको लेकर वो एबियम पर आज बटन दबाएंगे बिल्कुल सर किस मुद्धे पर बोड़ डालने पहुंचे हैं आप लोग विकास के मुद्धे पर विक्षित भारत मनाने के मुद्धे पर आप सर विकास के मुद्धे पर बिल्कुल बढ़ार मतर्न मोदी के सास है नहीं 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 बताना है कि भाई चुकी ये आप लोग का गुप्र ब्रदान होता है वोटिंग डाला जा रहा है और हम आपको और भी कुछ लोगों से बाचित करके दिखाते हैं और कई सारे लोग यहां पर जब पहुंचे तो उनसे जब हमने बाचित की तो उन्होंने काफी दिल्चस्प बात कही कई वब GO कर पहले को बाहर की तस् yılसिला तेज रों चैसे जैसे वक्त गुजरता जारा है लोगों के संखें भी बड़ती जा रहरी है दकिन समको तस्मीर दिखा रहे है वुद्धिक ठीक बाहर के तस्मीर अगा लगत की मैं हो डूंट मावी आक्टियों बहुत सुstyहों दृष तो कौन सा मुद्धा है इस बार आपके लिए सबसे पहले तो रुजगार और सहर पे विकास थोड़ी बहुत कमी है उसको पुरा करे और लोगों को बता यूवाओं को रुजगार मिले सबसे बड़ी बता रुजगार के लिए आपके लिए कौन से मेरे लिए वही है महापर्व में दिल्ली से वोट देने आया हूँ अपना अधिकार के प्रियों करने बहुत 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 जो कि यहाँ आपना इद मनाते हैं क्रिश्मस मनाते हैं तो भाई हम लोग यह तैवार भी उत्रा ही उल्लास से मनाएं जितना की यह और तेवार कोई होगा दिल्स ऐसे डिकट जैसे-टेसे करके मैं प्लाइट से पहुंचा हूँ कि वह आगर अपना मद्दान का मताधिकार का परियोग करें और एक सफल और मजबूत राष्ट का निर्मान के लिए मेरा नम राकेश कुमार सिंग है तो राकेश जी के लिए से सलिट बनता है जिपराज कि दिल्ली से विसेश कर मतलब सिर्प ठिकर के डाय के वोट डालने पहुंचे है चलिए आपको बहुत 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 धन्यवाद और जाहिए आप अपना बोट डालिए सर तो देखें ये एक बड़ा मैसेज है बहतरीन मैसेज है लोग लागतार हैं डाली आपना भी टायर नहीं है चीके, चीके, आनेंड आप बहुत बने रही है और देखें अंपने मत का इस्तेमाल करने के लिए और उन्होंने अपील भी कियें एक-एक वोट की कीमत भी बताई है उन्होंने और आपके एक वोट में सुरक्षित विक्सित भारत बनाने की शक्ती है ये भी उन्होंने कहा है देश में पहले चुरण की वोटिंग आज से शुरू हो चुकी है सुबह साथ बजे से ही गरसे बाहर निकले वोट डाले इसको ल ने बताई है तो देखे तीव स्वीन पर आप देख रहे हैं ये कौन-कौन सीट पर ब्यार में चुनाव होने हैं किन के किन के बीच मुकाबला होगा वो भी आपको दिखा रहे हैं गया में जीतन रामबान जी और खुमार सर्जीत के बीच टककार इदर जमूई में अरुन बारती और अर्चुनाव रविदास के बीच में मुकाबला होगा तो देश में पहले चुन की वोटिंग को लेकर के हमें अपील की गई है अविद शाह ने ये लोगों से अपील की है लोग सबाचुनाव को लेकर नवादक अलेक्ट्रेट के सभा कक्ष में एक इंटिगेटर कंट्रोल रूम का निर्मान किया गया है और इसमें मीडिया मॉनेटरिंग कंट्रोल रूम और वैब कास्टिंग पर नजर रखी जा रही है कंट्रोल रूम में भी हर गतिविदी पर नजर के लिए नियू जेटीन का ही सहारा लिया जा रहा है तो जियम खुद वहाँ पर सुबे से ही डटे हुए है और हर बूत का जाइजा भी ले रहे हैं तो कंट्रोल रूम का जाइजा लिया है समवादाता अनिल विशाल में 924 बूतों की मॉनिटरिंग की जाएगी और इसके अलावा जो बूतों पर जो जितनी पतार की तो भी जो समस्या आएगी उस समस्या को इसी कंट्रोल रूम से की कॉल अटेंड किया जाएगा और जो विधान सवावाई जो है वो नंबर यहां पर अलॉट किया गया है और तीसरा जो एक मीडिया मॉनिटरिंग से जो है वो यहां पर बनाया गया है और जो सबसे आहम बात देखने को मिल रहा है कि न्यूज 18 का दबदवा यहां भी कायम है और यहां भी जैसा कि आप पर मुस्तायद है खुद यहां पर नवादा जिलादिकारी यहां पर मौजी रहा है और हर दती वीदियो पर वो प्यानी नजर रखते हुआ है हम उसे ज्यादा जानकारी लेते हैं कहीं से कोई सुचना सुचना हम लोग करा रहे हैं जिसका आप कंट्रोल लूम में भी देख सकते हैं इसके लिए अलग से कंट्रोल लूम भी बना है चुनाओ को लेके पहले से काफी ज्यादा मिनत किया गया था और एक्ट्वल टामिल जो है वो साथ बज गया है और वोटि है और इसी कंट्रोल रूम से जो है उनका जो है यहां से सुरू कर दिया गया है जो पूरे चिनाओ करता रहेगा अने लेशा यूजटी नवागा तो आपने देखा कि किस तरीके से कंट्रोल रूम से पहनी नजर हर जगह रखी जा रहाई है चलिए जादा जानकारी देंग अब सायोगी शुपरा हमारे साथ बने हुई है जो लोग है पहुँच चुके है गर्मी का वक्त है ऐसे में धूप काफी तेज है तो लोग भी चा रहे हैं कि जल्दे जल्द वो सबसे पहले मत्वान किंद पर पहुँचे और वहाँ जाकर अपने मत्का इस्तमाल कर ले लोग इतने जादा जागरुग भी है कि उन्हें प बात आता रवी असनारान एक बाद फिर से लाइफ जुड़े वे सीधे उनका रूप कर लेते हैं क्या कुछ रवी अगर हम देखें इस बार तो जो लोग है उनसे दरा बात तरके ये भी समझने कोशिश कीजिए कि क्या उन्हें राज्जेग में जो चुना होते हैं वो और हैं हम तस्वीरों के साथ बात करते हैं और यह ज़रा देखिए कि यहाँ पर जूब आप बूट में यहां से आप निकलेंगे तो किस कदर जो है यहाँ पर जो लोग है वो यहाँ पर पहुचे हुए हैं वोट करने के लिए और यह अंदर की तस्वीर थी लेकिन वाहर में आपको दिखाया कि जो पंक्ती है वो किस कतर लंबी है, जहां तक आपकी नजरे जाएंगी, वहां तक आपको वोट करने के लिए खड़े हुए लोग मिलेगे, लेकिन जो लोग वोट करने के लिए यहां पर पहुच रहे हैं, तेकि इस बार जो लोकसभा का वोट हो रहा है, और किन मुद्दों को लेकर के, उसमें राश्ट्रिय मुद्दे भी आपके दिमाग में हैं, जो छेत्रिय मुद्दे हैं, यह तो चुकि लोकसभा का चुनाव है, इस बार जो राश्ट्रिय मुद्दे तो सब से उपर है, लेकिन अभी जो परिस्टि बनी हुए यह ति अपना वोट डाल रहे हैं, आप जब वोट डाल रहे हैं, किन मुद्दों को लेकर के, आप लगता है कि जब विधान सभा का चुनाव होता है, लोक सभा का चुनाव है, दोनों में काफी फर्क है, जब आप चुनते हैं, वोट देते हैं, तो क्या देखते हैं, हम देखते ह यही कि यही देखेंगे चुनाव को कि कौन सी सरकार अच्छा हमको फूचर प्रवाइट कर रहा है क्या करते हैं मैं तो अभी स्टूडेंट हूँ पढ़ाई कर रहे हैं तो देखें एक सजग युवा जो है वो इस बात को लेकर कर तयार है कि कौन से हमारे तकदीर जो है तस् मुद्धे हैं जहन में यह मुद्धे हैं कि बरोजगारी हटे देश से और युवा को रोजगार मिले हैं युवा को रोजगार मिले हैं हर युवा चाहता है कि उन्हें रोजगार मिले और जिस धंक से मुद्धे उनके साथ हैं तो आप क्या कहेंगे इन आज चुनाव को ल और अपने मताधिकार का प्रियोग करना है। तो दे का विजूद महिला है जो चलने में समार्थ लेकिन फिर भी वोट डालने का उस्साह देखे के वेलचेर पर पहुंची है और वोट डालने पहुंची है। जादी कैसा लाग रहा बहुत डालने में डाल देने लाइकन के जीटेला बढ़िया रहे लाओ का देश दोस्तर ना ले ले लाइकन सब ले तन रहा तन आओ का लाओ ऍसमें में लेकन् बढ़िया सद्सानु अं आओका यहीं लच्छा से रहे खुशाली से उब बच्चे रोजगार कर ये महत्पूर्ण बात कहीं दे कि ठीक से बोल नहीं पाती है लेकिन फिर भी उन्होंने एक बड़ा संदेश देने कोशिस की है कि मेरा देश मजबूत हो देश मजबूती से रहे और जो बच्चे है वो अच्छे से अपने जिंगी को गुजार सके हैं वोट डालने के साथ एक बड़ा संदेश की देगा ये बुजूर्ग महिला बिल्कुल आरंबल यही उमंग यही उत्सा है और लोगतंत्र की यही खुबसूरत तस्वीर है जो हम दर्शकों तक पहुँचा रहे हैं आप देख पा रहे हैं कि एक बुजूर्ग महिला वोटर पहुच रहे हैं और कहीं ना कहीं लोगों से अपील भी कर रहे हैं और यह तस्वीर जो है और इसे भी चुरू करने थे हैं पहले चरन की वोटिंग के लिए अपील की है देखिए आपको दिखाते हैं सबसे बड़ी कबार आप बढ़ी कबार आप बतारेंगी पहले चरन की वोटिंग को लेकर की अपील की गई है ज्यादा से ज्यादा संख्या में वोटिंग की अपील की गई है और विशेशकर युवार साथियों से अपील की गई है आपको प और विक्सित भारत के लिए बेहद जरूरी है वोटिंग करना जेपी नडड़ा की अपील थी चले सयोगी शुप्रा हमाई साथ अगादर बने हुई है बेकुल लक्षमी और इदा फिर से हम भी दर्शिकों से अपील कर रहे हैं और बार बार ये अपील कर रहे हैं और अपील इसलिए भी बड़े नेताओं के साथ साथ न्यूज 18 भी आपसे अपील करता है कि आप जरूर अपने मत का अस्तमाल करने के लिए पहुँचें मतदान किंद पर जाए वहाँ अपना वोट कास्ट करें क्योंकि आपका एक एक वोट बहुत ही महतपूर है और साती साथ न्यूज 18 आपसे ये भी कह रहा है कि अपना वोट कास्ट करने के बाद आप अपनी सेलफी भी शेर कर सकते हैं मतदान किंद पर जरूर पहुंचें एक एक तस्वीर हमारे चार संवाथ ताता लगातार ग्राउंड जीरो से बने वे हैं अलग-अलग तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं अलग-अलग लोगसवाद शित्र पर क्या कुछ अभी देखने को मिल रहा है लोगतंदर के इस महाँ पर उके अलग-अलग रंग भी नजर आ रहे हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं चाहे युवा हो बुजुर्ग हो या फिर महिला वोटर या पूरुष वोटर सभी काफी उत्साहित होकर भारी संक्या में मतदान किंद पर पहुँच रहे हैं और नियूज जीवी मिहार जारक पर, 3, 2, 1, इसके साथ ही शुरु हो चुका है वोटिंग का सिलसला, जैसा कि najम्हीं आ कब बता था कि साथ बहर से वोटिंग का सिलसला शुरु हो जाएगा और अलग-अलग तस्वीरे भी निकर कर सामने आनी शुरू चाहेंगी और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें गया और अंगाबाद जमुई और नवादा में वोटिंग शुरू हो गई है तो विहार में चार लोकसभा की सीटों पर वोटिंग शुरू हो चुकी है साथी साथ देश के 21 राजिके 102 लोकसभा सीटों पर भी वोटिंग का सिलसला शुरू हो गया यानि लोग जो लंबी लाइन में कताब लड़ा कर खड़े हैं आब वोट करने के लिए के करके मद्दान किंद्र के अंदर पहुँच रहे हैं तो साथ बजे का वक्त रखा गया था और ठीक साथ बजे और इसी वीच आख बता दे प्रदानमंदी नेंदर मोदी ने ट्वीट किया है वोटिंग से पहले प्या मोदी ने अपील किया है लोगों से वोट करने की अपील प्रदानमंदी नेंदर मोदी ने किया है जिसमें करने के लिए पहुंच रहे हैं उनसे अपील की गई है कि वो अपने मत का अधिकार का अस्तमाल जरूर करें और नया रिकॉर्ड बनाएं और इसे के साथ रुक कर लिते हैं सहयोगी लक्षमी का जिनके पास इस वक्त की बड़ी ख़बर तो बिल्कुल वो समय आ चुका है जब वोटिंग शुरू हो चुकी है और लंबी लंबी लाइने आप लगातार देख रहे हैं हमारे संबाद दाता बूत केंदरों पर मौझूद हैं और वो आपको जो आपर जनता वोट करने के लिए पहुंची है उनकी लंबी कतारे दिखा और यही आज के दिन की खोबसूरती है जब लोग घर से बाहर निकलते हैं बूत के इंदर पर पहुंचते हैं और अपने वोट कास्त तमाल करते हैं आज के दिन की सबसे खोबसूरत तस्वीरे नियूज 18 बिहार जारकन आपको दिखाएगा और आज वोटिंग शुरू हो और धीरे धीरे जैसे जैसे समय बता जाएगा वैसे वैसे आपको बताएंगे कि वोटिंग प्रतीशत बहती जा रही है वो भी आपको आकड़े बताएंगे और आपको हर जगह-जगह की तस्वीरे दिखाएंगे कि कहा पर लोग जो है वो पहुंच चुना हैं देकि लोग सबा सीटों पर चुनाव होने ज़ा रहे हैं और 21 राच्व में 102 सीटों पर वोटिंग तो ये बड़ी खबार और प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी ने सोशल मीडिया एक्स पर ट्वीट करके लोगों से वोट करने की अपील की प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी ने वोटिंग का नया रेकॉर्ड बनाने की अपील आम जुनता से किया और फर्स टाइम वोटर से खास तोर पर प्रदानमंत्री ने अपील किया है वोट देने के लिए देखें ये तस्वीरे आप देख रहे हैं ये बोत केंद्रों की तस्वीर जहाँ पर लोग पहुँच रहे हैं और ये मददान कर्मी भी आप पर मौझूद है देखें पहले चलन के वोटिंग की तस्वीरे आप साफ सर पर याद देख सकते हैं और ये तस्वीर आज के दि की शिप्रा के पास बेल्कुल लक्षमी और यही खुब्सूरत तस्वीर जो हम लगतार धर्शकों से अपील कर रहे हैं कि आप अपने मत का उपयोग करने मतदान किंद पर जरूर जाएगे और यह से में देखें यह और यह तस्वीर दिखा रहे हैं हम बहन भाद्यक से और अपनी उगली वह दिखा रहे हैं जिसमें मतदान का वह चिन में क्योंकि दिखें आज जब मतदान करते हैं और आपके जो उपल्षमी में वह ब्लूक लड़की स्याही लगाई जाती हैं उससे यह होता है कि आपने पर हिस्सा लिया है और अब्दा नेता चुना है मोन बागवत की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जो वोट कास्ट कर चुके हैं देखें सबसे पहले वोट कास्ट करने के लिए पहुचे ते या निकि पहले से वहाँ पर मौजूद की होगी कुई साथ बजे जैसे शुरू और ऐसी तस्वीरें अलग-अलग जगों से भी सामने आ रहे हैं कई सारे जो वी वी आईपी लोग हैं वो भी वोटिंग कर रहे हैं तो आज के दिन उत्सा सब में नजर आ रहा है चाहे युवा हो बुजूर्ग हो महिलाए हो या फिर पुरुश्मत दाता हो साथी साथ बी पहले चरण के लिए जिन जिन लोगस्वाज शित्रुप पर वोटिंग हो रही है वहाँ वहाँ लोग पहुंच रहे हैं विश्चन निर्धारित करते हैं एक तरसी और इसलिए सब लोगोंने मतदान करना चाहिए सबसे पढ़ा विप्तिगत कार्या में नी ये किया है कि मैंने मतदान किया है मतदान है अपना करता विया है और अपना अधिकार सुकता है विश्चन नी ये त्या पाथ वर्षां करता है अपना आपने जेशां तर भागे निर्दारिक पर दो और अनि मनुन प्रत्ते कानी मतदान केल पाईए शंबर ठके मतदार मतदाना आले पाईए उनुन आज पहले काम जे मी केल उठया हूँ ते मी मतदान केले रहा है तुमोन भागवत को सुन रहे थे आप जिनोंने अपील किये लोगों से देश की जनता से कि आज अपना अधिकार जरूर आप इसका अस्तमाल करें और मतदान करें साथी साथ हम आगको बियार की चार लोग सबास सीटों की तस्वीरे दिखा रहे हैं क्या कुछ वहाँ पर अभी चल रहा है और जो लोग है वो कैसे पहुँच रहे हैं हमाई साथ संपाताता रवी असनारायन गया से जुड़े में हैं एक बार उनका रुक कर लेते हैं रवी धीरे धीरे में देख पा रही हूँ कि लाइन बढ़ती ही चली जा रही है लोगों के पहुचने का सिलसला भी शुरू है बोटिंग शुरू हो चुकी है वहाँ पर कितने लोगों ने तक मद्दान कर लिया जो बिलकुल रहे हैं एक तरह प्रदान मंतरी मोदी से लेकर के तमाम लोग यह अपील कर रहे हैं कि जादा से जादा मद्दान करें और उसकी एक सांदार तश्वीर जो है वो गया में बोध गया में देखने को मिल रहे हैं बोध गया कि बूध संक्या 34 और 35 पर मैं जार तक आपको दिखाई पड़ेगी और सब के हाथों में यह जो पहचान पत्र है और यह जो कतार है वो बताती है कि लोग तंतर कितना मजबूत है और लोग कितने उसाइथ हैं जड़ा कैमरा परसंद से कहेंगे कि उद्धर महिलाओं के तस्वीरे ज़रा दिखाएं यह तस्वीर बहुत शायंदार है तमाम जो महिला है अपने छोटे छोटे बच्चों को गोद में लिए हुए यहां पर पहुंची है और अपने मत का मदान यहां पर करने के लिए यहां पर पहुंच रहे हैं और तो सबसे बड़ी बात है कि देखें सबसे आगे अगर कहें कि तीन पंक्ति हैं यहां पर लगी हुई है और तीन पंक्तियों में सबसे जो बेहतर आपको तश्वीर दिखाएगी एक पंक्ति जहां पर महिला सबसे पहले वोल्टर है एक युवा है और ठीक तीसरी पंक्ति है जहां पर बुजर्ग जो है वो ख़़ा है तो जिन से उमीद देयुआ हैं बुजूर्गों महिलाया हों तमाम जो लोग हैं वो सबसे आगे खड़े हैं यह सबसे विशेश बात है सबसे पहले वोटर आप बन रहे हैं सबसे पहला जी सर दूप की बज़े से सुबह में बोट दे के अपना काम देंगे पहला वोट देने की खुशी कितनी ह बहुत खुशी है सर इसे पहले वी वोट दिये थे जी सर पहले वी दिये थे और आज सबसे पहला वोट आप डाल रहे हैं आज सबसे पहले सर लेकिन पिछले बार पीछे हो गये थे अच्छा लेकिन इस बार सोचा है कि इस बार पीछे नहीं होना है नहीं सर इस बार पहले पूजे कितना हुटसा है क्या सोचते रही है आज देगे सित्रा सबसे सुखत तस्वीर है कि नाली सक्ति जिसका जिक्र लगतार परधानमंत्री अपने संबादों के दौरान किया करते हैं जब भी वह चुनावी सवा को संबोदित करते हैं तो वहां पर महिला सक्ति का जिक्र ज़रूर करते हैं और वही महिला सक्ति जो है वो आज यहां पर पूरुस को पछारे हुए है महिला का अज जो कतार है महिला वोटर का वह का खांश है और आप जो, चुले छोख्ये, तक निए यहां पर पूरुशक की कतार वह बौनी पर गई है इन वहला है उसके और हुए उसके समिने और सथे सुखत तस्वीर और है यहां पर क enfrent दखाराना चाहिंगे जिस तस्वीर कर दिखांगे से दिखें आप से घुजटर पाले एक फ़र्सटाइब वोटर ने वोड डाला और महिला थी और उन्होंने वोट डाल कर कर लोगों से अपील ही वी जल्दी जल्दी बूत पर पहुंचे और कुछ महिला भी हाँ पर पहुंचे वी हैं वोट डाल दी हällt आटे अपने यह प्रवाट नाम नहीं बताएगा जरूरी ना है इसे फोर्ट एक उससा भी होता है इस लगता है पर जिसके नागरिक है तो देरा जरूरी है यह अब आप आप अच्छी का से देखें आप को तस्वीर दिखा रहे हैं यह अप आप लाइन तो देखी सकते आप यह आप हैं और ठीक इसके बगल में एक और लाइन बना हुआ है जहां पर महिलाएं भी पहुंच रही है और अपना वोट डाल दी है दो बूत है एक बूत हमने उधर दिखाने कोशिस की एक इधर डेदी बोट की डिल डालने जारी है देने जारी है अच्छा कैसा लग रहा है महिल महिलाएं पूर्स और फी चोड़ने वाली है जब से पहले लोगों को पहुआ रही है कि जल्द सले पहुंच यह चायी भी नहीं है लोग डेक्रणके बोर्ट देना है वह सदेना है वासछ काम करेंगे बिलकुल दॉडिंग करने कि और वेक हैं आप सुबह में साधे शे बजी पहुंच के लिए जे सार हमा साधे पांचे में चल दिया कोई बोल दिया कि छे बजे से होगा गर्मी के दिन में हमा के फिन महाकाल का मंदिल के पास बैठे हुए थे गहंटा से इंतिजार कर रहा है तो दो आध हो आले हैं सोचाना की वहले हो सब्सक्राइब के लिए चुनाव हो रहे हैं पहले चरण में ब्यार में और वोटिंग शुरू हो चुकी है ऐसे में काई नेता वोट करने की अपील भी आम जुनता से करने लग रहे हैं शानवाज हुसैन ने भी लोगों से वोट डालने की अपील की है प्रदानमत्री नरेंद्र मोदी ने भी लोगों से वोट डालने की अपील की है और जितने भी ब बनाने के लिए आप अपने अधिकार का स्तमाल कर पाएंगे तो आपका एक वोट एक वेक्ति एक वोट और उसका एक मोल बेहद मत पून हो जाता है जब चुनाव वो रहा होता है तो कुछ तस्वीर आपको लगाता अधिका रहे हैं और शानवाज हुसान ने क्या कुछ कहा ह है वो भी आपको सुना देते हैं कि देश के अंदर पहले फेस का चुनाव है जो लोग भी घड़ में है जो आज वोटर है मैं उनसे अपील करता हूं कि आईए बूत पर और वोट डालिए देश की तरक्की के लिए देश को मजबूत बनाने के लिए देश को फाइट प्रि एक एक वोट आपको भारत को शक्ति प्रदान करेगा करने के बाद वो भी हमाने साथ वो अपना एक्सपीरिंस शेयर कर रहे थे और जो लोग है पांच बजे से ही मदान के दरे पहुंच चुके थे एक वाद फ़र से रूख कर लेते हैं लक्ष्मी का तो बिल्कुल आप देखिए वोटिंग शुरू हो चुकी है तो ऐसे में लोग वोट करने की अपील भी की जा रही है लोग बाहर निकले घर से और वोट करें इधर चुराग पास्वान ने भी लोगों से वोट डालने की अपील की है क्या कुछ का है उन्होंने वो भी आप को सुनवा देते हैं आप सभी से यह अपील करता हूं आज 19 अप्रेल लोग सवा के चुराओं का पहले चरंग का मदान आज होने जा रहा है आप सब से आगरा करता हूं घर से बहार जाएं सब को लेकर जाएं तमाम रिष्टेदारों को तमाम अडोस पडोस के सब लोगों को लेकर जाएं और अपने मत का इस्तेमाल करें और लोकतंद्र को और मस्भूत पाना है दन्यावाँ दादी का नाम है कितना उमर नबे नबे साल और फिर भी बोट डालने पहुंचे का करें बेटारी वक्रें नहीं बहुत तो बहुत बड़ा संदेश भी आप दे रहे हैं कि नमें चलने में दिकत हो रहा लगता है कि आई चली लेके चलते हैं आप कहक कैसा महल दिख रहा है बहुत अच्छा है अच्छा बता ही दरी इडरी बहुत लोग은 है तो बोल दिजे तो लोगों को भी निकलने के लिए और सबसे बोल दीजिए कि आप लोग भी पहुंचिये बूट पे अपील कर दीजिए तो देखिए बहुत दिल्चस्प तस्वीर है और लोगतंग की तस्वीर इससे खुपसूरत दिखने सकती है जब 90 साल की बुजूर्ग महिला भोड डाले पहुंची है तो तस्वीरे आप लगाता आप देख रहे हैं अभी आपने देखा कि एक बुजूर्ग महिला में कितना उत्सा है कितना जुनूर्ण है आज के दिन वोट डालने की वो भी जानती है कि एक वोट का किया कितनी जादा मातपूर्ण है उनकी एक वोट क्योंकि जनता ही है वो आप ही है जो किसी के सर्कात सदा सकते हैं तो किसी को गदी से उतार भी सकते हैं इसलिक घर से बाहर निकल लिए और वोट डाले चुली सीधर लिए चलता है आपको हमारे सायोगी शुप्रा के बास बिलकुल लक्ष्मी अभी हम तस्वीरे दर्शकों को दिखा रहे थे औरंगा बाती आप उने लिए चलते हैं गया जहां समवा तता रवेस नरान हमारे साथ जुड़े वे हैं वहां अभी क्या कुछ तस अलग लाइन लगाई गई है अभी वहां पर किस तरीके की देख पा रहे हैं आप तस्वीरे और जो लोग हैं वो किन-किन मुद्धों को खास्तोर पर उठा रहे हैं क्या है उनके मन में यह बिल्कुल देखें तस्वीरों के साथ बात करते हैं एक तो कि पूरा जो आप देख सके मद्धविद्याले का जो यह पूरा प्रांगन है वो मद्धताओं से बिल्कुल खचा-खच भरा हुआ है और यहां पर एक अप एक दंग से कहें तो यहां पर खड़े होने की होनी है लेकिन सवेदें सीलता जो करता है कि उस पर जो जोश है वो कितना हावी है उससे कोई फरक नहीं पड़ता और इसलिए इतने जो बड़े संक्या में जो मद्धाता है बिल्कुल रावी यह बहुत ही अच्छी तस्वीरे हैं और लोगतंतर की यह खूपसूरती है कि जो है वो अपने मत का अस्तमाल करने के लिए मद्धान केंद्र का पहुचने शुरू भी हो चुके हैं और लगातार हम वो तस्वीरे भी दिखा रहे हैं और इसी भी शुरूप करनते हैं लक्षमी का जिसके पास है अस्वक्त की बड़ी ख़बर बिल्कुल लिके संबाद लगातार बूत केंद्रों पर मौझूद हैं और आम जनता से बाद भी कर रहे हैं तो कि पब्लिक है सब जानती है लेकिन बड़े बड़े दियता जो है वो भी लोगों से वोट करने की अपील करें जमुई के दिर्बान के लिए वोट करें सिक्षित जमुई स्वस्त जमु कहा है उन्होंने कहा है कि सिक्षित जमुई स्वस्त जमुई के लिए आपको वोटिंग करना जरूरी है ज्यादा से जादा लोग वोटिंग करना के लिए जाए प्रिसे ये अपील करता हूँ आज 19 अप्रेल लोग सबागे चुराओं का पहले चरंग का मददान आज होने जा रहा है आप सबसे आगरा कि लोगतंग को मजबूती देने के जरूरी है जादा से जादा मददान हो जितना जादा मत प्रतिशत बड़ेगा लोगतंग हम लोग का उतना ही मजबूत उतना ही सशक्त होगा आप सब से आगरा करता हूँ, घर से बहार जाएं, सब को लेकर जाएं, तमाम रिष्टेदारों को, तमाम अडोस-डोस के सब लोग को लेकर जाएं और अपने अमत का इस्तिमाल करें और लोकतंदर को और मस्भूत बनाएं, धन्यावाद। आप बता भी रहे थे, लोगों से बापचीत कर रहे थे, एक बार फिर से आप महिलाओं से खास पर पर जुड़ें और उनसे बात करें कि उनके क्या वो सोच नहीं है, क्या सोच कर आज वो EVM का बटन दबाएंगी। इस बताना जरूरी नहीं है, किन मुद्दों को लेकर के? किन मुद्दों को लेकर के आप यहां पर खड़ी है। किन मुद्दों को लेकर के आप यहां पर बोटन दबाने जा रही है। कि इसलिए हम लोग वोट देने के लिए आए हैं। आप जब आप वोट देंगी तो क्या-क्या जहन में है। किन बातों को लेकर क्या समस्या है आपको पता है न। बस सुकर किजिए कि जितने वाले समस्या का समधान करें। तो आप वोट देंगे तो समधान जरूर होगा। उमीद तो कर रहे हैं। और इसी उमीद जहें वो लोग कंतर में देके तमाम जो लोग हैं यहां पर जो खड़े हैं वो उनको पता है कि आज जब हम वोट दालेंगे तो उसमें बदलाव आएगा। देके किन मुद्दों को लेकर के आज आज आप खड़ी हैं। बिल्कुल रवी और वो हम सुन भी पा रहे हैं। वो अपने मुद्दे भी रख रहे हैं सबके सामने। मैं आपके पास वापस लोटूंगी। गया की तस्वीर हम दिखा रहे थे दर्शकों को एक बार फ़र से अब जमुई की तस्वीर दिखाते हैं। जमुई में क्या कुछ हाल हैं। हमारी सेयोगी लक्षमी का रोख कर लेते हैं। तो बिल्कुल देखिए लगातार समभादाताओं से बात कर रहे हैं। बूत केंद्रों पर जोहां मौझूद है समभादाताओं वहां पर उनकी हाल जान रहे हैं। तो देखिए आज से लोक्तंत्र के मापर्ण की शुरुवात हो चुकी है। और वोटिंग भी शुरू हो चुकी है। लगातार लंबी लाइनों में भी लोग लगने शुरू हो चुके हैं। तो ऐसे में जमूर में इस वक्त लोग किस तरीके शुरू पर पहुंचने क्या ववस्ता है समभादाता अमित हमार साथ बने हुए हैं। सबसे आई हैं। तो देखे, जाईर से बात है की महिलाओं की कतार यहां पर काफी लंबी है और इस कतार को देखते हुए महिलाओं विहद खुस है। बच्चे का लालन पोसन हमारा दाइतव है वो तम करते ही है लेकिन लोक दंत को मजबूत करना भी हमारा उतना ही दाइतव है उतनी ही बड़ी जिम्वारी है अमित एक पर आप दर्शिकों को बदाएं कि इस वक्त आपकी कौन से बूत केंदर पर मौजूदगी है और वहाँ पर जनता में कितना उत्सा है और किन-किन मुद्दों को लेकर आम जनता वोट करने के लिए पहुंची है देखें सबसे बारी बात है हम तस्वीर रिखाते हैं यहां पर महिला वोटरों की खतार वो काफी लंबी है पुरुस को इन्होंने पसार रखा है और जिस जगह में मौजूर हूँ यह मद्दान के इंदर संग्या 189 और 190 है यानि कि 189 और 90 है और जिस इलाके में मैं हूँ उस चरम पे था और इसको देखते हुए CRP कैम यहां पे लगाए गया थे अब इस्तिती बडल चुकी है जो लोग अपने घरों सो निकलने में डरते थे खौफज़दा हुआ करते थे आज वो सरकार को बडलने निकले हैं यहां पर यह महिला है जो चुलह चक्या तक्सिमित थी आज यहां करकर के सरकार को वोट काश्ट कर रही है मजूद सरकार बनाने में अपनी भागिदारी दिखा रही है और यहीं वद्धा है कि महिलाओं की कतार जह है वो पुर्सों को पचार रखा है पुर्स जह है वो अपने कामकाश को छोड़ पर यहां है फिर अप्लेटिंगे आप से हमारे से योगी शिप्रा की ओर चलते हैं उनकी पास कुछ जानकारी है शिप्रा बिल्कुल लक्ष्मी और हर जगा हमने एक ही तस्वीर देखी अभी तक जो हमने देखा है उसमें हमने यही देखा है कि जितनी भी महिला हैं वो हर लोकसमा शेत्र की समस्याओं को लेकर वो इस बार वोट करने जा रही है और फिर से रुक कर लेते हैं लक्ष्मी का उनकी पास बड़ी ख़बर है तो बिल्कुल शिप्रा देखेल हमारे साथ संबाद दाता अमित बने हुए हैं और उसे पहले रुक करेंगे एक बड़ी ख़बर की ओर विय गया नवादा में वोटिंग जारी है जमुई और अंगाबाद में भी वोटिंग जारी है यह बड़ी ख़बार और यह लगातार अपडेट माह कवरे जो आप देख रहे हैं निउस 18 पार 20 मिनट से जादा की वोटिंग अब तक हो चुकी है और वोटस में जबर दस उत्सा देखने को मिल रहा है क्योंकि वोटिंग शुरू होने से पहले ही लाइनों में आम जुनता पब्लिक जो है वो खाड़ी होनी शुरू हो चुकी थी तो ऐसे में संबादाता लगतार बूत के इंद्रों पार पहुंचे हुए हैं और वहाँ पर क्या विवस्ता हैं कितने वोटर्स पहुंच रहे हैं इसकी भी जानकारी दे रहे हैं तो जम्मुई से आमिट हमारे संबादाता ने ज्राइजा लिया है लोक्तंत के महापर्व का आज पहला दीन और पहले चरन का मद्दान जो है वो सुरू हो चका है आपको हम दिखाना चाहेंगे यह जम्मुई लोक्सवाच्चेत्र का बूस संख्या 189 है और यहां देख सकते हैं कि सुरुक्षा के बीच में मद्दान हो रहे हैं महिलाएं ज अपने बच्चों को लिखरके मद्दान करने एहां पहुंची है तो यह तस्वीर की एक डू नहीं बलकि यहां पए दर्जनों ऐसी माएं सरकार अच्छी चाहिए जो लोगों के चेरे पर मुश्कान बनाया रखें कैसा सरकार चाहिए नाम मत बताईए अच्छा चाहिए काम करने वाना चाहिए अच्छा चाहिए अच्छा सरकार की सोच के साथ जो है वो मत करने के लिए यहाँ वोट करने के लिए जो है वो महिलाए पहुंची है तो दखिए यह पूरी लंबी कतार है और इस कतार में जो है वह महिलाएं वह वोट कास्ट करने आई है जो इनूने लगा रखा था उससuspi ब talk तार रही तो जाहिर से स्थार्वात है कि महिलाओं फाना है कि इस बार जो है वह पितर सरकार लादा है और सिस्वीद इन्येज ti क쪽에 स्लीख तहिक ले वोट काश्टा वे phosphorus करते हुएो नजर आ रही है जी अमें तो आपने देखा संवागतामित की रिपोर्ट जुसमें आपने महिलाओं की लंबी कतारे देखी दूद मुहें बच्चे को लेकर महिलाओं पहुची हुई है वोट करने के लिए तो आप सोची कि उनमें कितना उत्सा है और कितनी जादा उमंग है और सरकार चुनन के मददान हो रहे है देश में 102 लोकसबा सीटों पर वोटिंग की प्रक्रियाश शुरू हो गई है तो बिहार की बात करें बिहार में 4 सीटों पर वोटिंग जारी है सुभा से ही भारी संक्या में मगदाता जो है वो पहुच रहे हैं मददान किंपर और वोट अपना एक सेलफी लीजे और नियूज इटिन ब्यार जारकन के साथ आप असे शेयर कीजे हम आपको वो तस्वीरे नीचे दिखा भी रहें जो भी आप देख भी पारे होंगे वोट्सेप नंबर भी आपके टीवी स्वीन पर फ्लाश कर रहा है जिस पर आप अपनी सेलफी हमें वोट्सेप कर सकते हैं और वो हम दिखाएंगे और साथी साथ नीचे दिखाएंगे जारकन लगतार आपसे अपील कर रहा है कि अपना वोट्स कास्ट करने के लिए मदान के इंद पर आप जरूर पहुँचिए क्योंकि ये आपके लिए सबसे इंपोर्टेंट दिन है और आपका एक मत जो है वो पूरे देश को देश में नई सरकार माने काफी महत्तपून है और फिर से रुकने ते लक्ष्मी का हमासाथ लक्ष्मी जुड़ी वें उनके पास इस वक्त की बड़ी खबर तो बिलकुल वोटिंग आगाज हो चुका है पहले चरण के चुनाओ के लिए मत दाता जो है वोटिंग से वहाँ पर बूत के इंदरों पर पहुँच रहे हैं और अपना वोट डाल रहे हैं और आज के दिन जितनी तस्वीरे सामने आ रहे हैं वो भी आपको दिखा रहे है बुजल महिलां दे काफी सादा उत्सा आए लेकिन इस वक्त की एक बड़ी खबर गयो रुक करते हैं आज येडी प्रत्याशी आपको बता दें आज येडी प्रत्याशी ने पर बोट डाला पतनी के साथ बोट डालने के लिए पहुँचे आज येडी प्रत्याशी बोट केंदेऑ केंदरपार पहुचे हैं कुमार सर्जीट अपने पतनी के साथ में इसा इरिक शाप बैठकर बोट डालने के लिए पहुचे हैं यह बड़ी घबर है अब जो प्रत्याशी है वो भी बोट डालनिक ये पहुच रहे तो इदर गया में बोटिंग जारी है देखे गुमार सर्जीत में वोट डाल दिया है और वोट डालने के बाद अपनी जो उंगली पर सियाई लगी थी उन्होंने वोट डिखा दिया और जो गुमार सर्जीत है वो अपने पत्नी के साथ इरिक्षा में बैठ करके वोट डालने के लिए गए और हमने आपको तस्वीर दिखाई साथ-साथ आप अब सबी जितने प्रत्याश्ञी हैं वो वोट डालने के लिए Huhumar सर्जीत की तस्वीर है गया में वोट जाड़ी है अपने पतनी के साफ में रिक्षा पर बैटे हुए और लगतार आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं मदान केंद्रों की जहापर लंबी कतारे आप देख पा रहे हैं जगह जगह की तस्वीरे और यहाँ पर मुकाबला बेहद ही करा देखने को मिल रहा है प्रत्याशी जो है वो कौन से प्रत्याशी को जीत मिलेगी यह आने वाले वक्त हम पता चुलेगा फ़लाल यहां पर जो मद्दाता हैं वो लाइनों में खड़े होका वो डाल रहे हैं हमाई से वीशिपरा अलग अतार बने हुई हैं बिलकुल लक्षमी और देखी यह खुबसूरत तस्वीर हम लोगतंद्र की खुबसूरत तस्वीर दर्शकों को दिखा रहे हैं जिसमें आप देख पा रहे हैं कि कितना उत्सा मद्दाताओं में है चाहे बुजुर्ग वोटर हो या फिर महिला वोटर हो या पुरुष वो चुका है लगबग एक से देख घंटे का वक्त बी चुका है कुछ दे के बाद वोटिंग परसेंटेज आने भी शुरू हो जाएंगे हमारे साथ दानेश श्रीकवान बीजेपी की प्रवक्ता और कॉंग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ विलोग शर्मा लगतार बने वे हैं द मुद्दा तो असपस्थ है जो पहले भी कहते रहे हैं जनता के सामने और प्राइम मिनिस्टर के मीटिंग में भी सोलत तारी को गिनाया है तीन प्रमुख मुद्दा इसे बहुत से मुद्दा है और प्रमुख मुद्दा ये है कि उत्री विहार जो बार से गरसित है उते से उसके लिए प्रियास होते हैं थर्ड क्रॉप्स कहा जाता है रिरीफ देने का तो अभी आप जितन रामान जी को सुन रहे थे एंडी प्रत्याशी जितन रामान जी मैं आपके पास एक बार वापस आती हूँ दर्शिकों को बता दें अभी आम बयान सुना रहे थे जितन रामान जी का इंडी के प्रत्याशी है गया लोगसबा सीट से अभी कुमार सरवजीत जो उनके मुकाबले में वाप खड़े हैं आज जिडी प्रत्याशी उन्होंने वोट कास्ट कर लिया अपनी पत्नी के साथ गये थे अब जितना मांची भी वोटकास्ट का निकले जो है जरूर जाएंगे वो तस्वीर भी दर्शो को दिखाएंगे दानेश जी आप अपनी बात कम्प्लीट कीजे जी बिलकु लुशित तो पर मैं कहरा था कि परदामंतरी का दस साल का जो कारेकाल है वो आजादी के बाद एक इतिहासिक कारेकाल रहा है क्योंकि जिस परकार से जो इस देश के अंदर जटल समस्याई थी जो देश के विकास को बादा पहुचाती थी जो देश के सौहार्द और उसके जो माहौल ता उसको खराब करती थी उन सभी विशे को परदामंतरे में आड़ेस करते वे उसका सालूशन निकाला इस देश के अंदर से जम्मु कश्मीर में धारा 73 को अगर समाप्त किया गिया तो उसका सबसे जादा जम्मु कश्मीर के आहम लोगों को मिला जहां आराचन नहीं पहुचाता आजादी के बाद से आज वहां आराचन पहुचने का काम किया गिया कि आप कलपना कर सकते तेगी 500 वर्षों से चुरा आरा जटिल समस्या राम मंदिर का जो विशय था उसको जो है सौहाद पुन तरीके से शांती पुन तरीके से प्रान पर तिष्ठा करा ले आता है और देश में जो है एक अच्छा महोल पाइदा होता है जो विकास की बाधार की तरब से पक्ष की तरब से उठाये जा रहे हैं और क्या लगता है उन मुद्दों को क्या मजबूती के साथ आप जनता के बीच लेकर गए हैं जिस पर धरोसा जनता जताएगी देखिए बिहार में जनता मुद्दा उठा रही है बिहार सुरूर से बेरोजगारी दर में सबसे आगे रहा है और आज सबसे बड़ा बेरोजगारी का हब बन गया है तो बिहार के लोग चाहते हैं कि हमें रोजगार मिले सबसे बड़ी बात हैं महंगाई से तरस्थ हैं ब सबसे बड़ा बर्ग है बोटर गरीबों का इसलिए गरीब चाहते हैं कि हमें मुक्ति दिलाते लेकिन यह संभव नहीं हुआ चाहिए दस सालों में भी संभव नहीं हो पाया यह चर्जनक बात है मुद्य गिनार हैं इसमें कोई बड़ी बात नहीं की कुछ काम किया ठीक है उस्तितर धारा हटी लेकिन जनता को क्या फायदा हुआ राम मंदिर बना जनता को क्या फायदा हुआ क्या उनकी भुख मरी समाथ हो गई आप तो और असी क्लोग लोग को को टोर थमा दिया जो गरी बी दूर हो मंगाई दूर हो हर ब्यक्ति को रोजगार मिले तो इस पर राज चर्चा होनी चाहिए ना तो बिहार के लोग इन मुद्दों को उठा रहे हैं और निश्ची तुप से मुद्दे के कारण बिहार में विनो जी कई सारे मुद्दे हैं जो आप लोग उठा के साथ जुड़े हैं रुप कर लेते हैं जेन जिग्यासु जी आपका अभी आपके ही प्रत्याशी जो है कुमार सरवजीत वोट कास्ट करके आए और उन्हें कहा कि बहुत जनता का समर्थन जो है वो मिल रहा है इन चार लोग सबासीटों को लेकर क्या सोच पा रहे हैं आप क्या उमी जता रहे हैं कि रपर्ट के महत्पोर्ण हिस्से को लागू करेंगे और नियोंतम समर्थन मुल्य देकर किसानों की आयत दुगुनी करने का प्रियास करें तो इन सब बातों को लोग समझ रहे हैं पुरानी पिंसन स्कीम को लागू करेंगे किसानों के बच्चे ही जो सीमा पर जवान के रूप में तेनाद होते हैं उनकी अस्थाई बहाली फिर से हो सके और अगनीवीर स्कीम को रद्द करके उनके साथ जो भरी जवानी में खिलवार ये सरकार कर रही है वो स्प्रूर घिन जी आप हमारे साथ जूरे रहे हैं अबिरंजन जी सुभा से वोटिंग का सिलसुला जो है वो खास्तर पर बियार में चार लोगसबा सीटों पर देखने को मिल रहा है और उटसा काफी जादा हम देख भी पा रहे हैं लोगों में चाहे महिला हैं वुजूर्ग हैं या फिर पुरुश वोटर हो भारी संख्या में पहुंच रहे हैं पहले तो इस तस्वीर को लेकर आप क्या देख पा रहे हैं किस तरीके से इस लोगतंत्री खूफियों तस्वीरों को देखते हैं आप इसलिए मत्डान का प्रतिशत बढ़ता जा रहा है और मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि ताइडे से तो देखिये बिहार में साथ पैसक प्रतिशत के आसपास मत्डान होता है अब देखते हैं शाम तक कितना मत्डान होता है लेकिन मैं चाहता हूँ कि 100 प्रतिशत तक मत्डान पहुचना चाहिए 100 प्रतिशत नहीं पहुच सके तो कम से कम 85 प्रतिशत तो होना चाहिए अगर 100 में केवल 7 लोग मत्डान करेंगे तो जाहिर सी बात है कि 40 लोगों का जो पख्ष है वो चुनाव में परिलक्षित नहीं और पहुतन होगा हैं तो यह लोगकंत को मस्बूत करने के लिए नाढमिकों को समझना चाहिए और जिसने भी स्टेक वोल्डर से हैं वहीं सोख भी अप्रॉन सुष्टा अधार में अग़े तंश वाफ़ ने वार पर पहत बड़ी ऑघना पड़ के स्वीच एक बड़ी Northeastikum क्यों चाह सब को लक्ष्मी का तो नवादा में सुबे से ही लोग अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं यहाँ पर सुरक्षा रवस्ता भी कड़ी कर दी गई है और भारी संख्या में पुलिस बल सरच से गुजरने वाली गार्यों की जाच भी कर रहे हैं कई गार्यों को जब तुभी किया गया है जाइजा लिया है व्यूजरी टीन संबादाता संजे कुमार में आज जो चुनाव है उसके मद्दे नजर जो है हम लोग इस वाहां पर आने जाने वले बाहलों का संध्यात्मक बस्तुवों को चेक कर रहे हैं और ऐसे ही आज जो है पब्लिक करियर को नहीं चलना है लेकिन जो मर्जनसी गारी है जो चल रही है उनको भी हम लोग सखन चेक करते हैं बट उसको नियम पालन करके हैं हम लोगों से अपील कर रहे हैं कि लोग जो इंस्ट्रक्शन से उसको फॉलो करने चुनाव आयोग ने आज की तारीक के लिए कई तरह के दिशानिर्दे जारी किये हैं उसका अनपालन करना हम सब के लिए जरूरी है मद्दान केंद हैं वह अगर आ रही है तो उनकी भी जांच की जा रही है और हम सब का दाइत है कि हम प्रसाइशन को सहयोग करें और सहयोग करके हिं हम पूरे दीन जो मद्दान की प्रकृया है उसमें अपना महत्रपून योगदान दे सकते हैं कर्वा परसन अजय दूबे के साथ संजय लिए लोग पहुंच रहे हैं और नेता जो है वोट डालने की अपील भी लोगों से कर रहे हैं कई जगों पर EVM के खराब होने की खबरे भी सामने आई हमने खबर दिखाई उसके बाद फिर विवस्ता ठीक भी की गई और इसी तरीके से यह महा कवरेज आप देखते रहे हैं हमारे सयूगी शुपरा के पास भी चलते हैं आपको कर रहे हैं जाहिर सी बात है इन लोग की भी धड़कने पेज जरूर होंगी क्योंकि आज जनता जो है वो बोड के जरिये अपना नेता चुनने जा रहे हैं दानेश जी जिस तरीके से हमने देखा कि प्रधान मंत्री नैंडर मूदी ग्री मंत्री अमिट्शा हो गए रक्षा मंत्री आजनात सिंग जो थे वो भी बिहार दोरे पर पहुँचे और उन्होंने चुना प्रचार किया क्या लगता है जो कड़ी मेहनत आप लोगों ने की है तो ये चार लोग सबाकी सीटे पिछली बार की तरह इस बार भी आप लोगों को मिल जाएगी प्रधालमंत्री के नित्रित में देश की अंदर कार हुए है चाहे वो एतिहासिक कार रहे हो जो पिछले 500 वर्षों से लंबी थे या देश की अंदर जो 70 वर्षों से कॉंग्रेस घरीबी के अनारा देते आई है और आग भी कॉंग्रेस की परवक्ता जो है ये जवाब दे को तयार नहीं कि 70 साल जब कांग्रेस पार्टी की सरकार थी तो घरीबों के लिए उन्होंने क्या क्या लेकिन मैं बताने को बता सकता हो यहाँ पर कि 10 साल के मोदी जी के कारेकाल में अगर सोचाले दिया गया पूरे देश की अंदर तो उसका सबसे आदा साइधा जो हमारे गरीब दलित पिछ्रे आती पिछ्रे समाज के लोगे उनको दिया गया अगर आवास बना के दिया गया जिनके पास आवास नहीं था परदानमंतरी ने जो 70 वर्षों के बाद सबको आवास देने का काम किया बिजली जो 70 वर्षों तक गाउ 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 बिजली नहीं पहु इमाद दी गई ये उसके राशी दी गई ये कि अगर कोई गरीब वेक्ती बिमार होता है तो पांच लाग तक का रुपे का उसका जो है लाइख हो सकता है ऐसे अंगिलत उदारन है जो प्रधामंतरी के दस साल के कारिकाल में आंग गरीब लोगों के लिए दिये गए है लेकिन कॉंडिस पार्टी की सतर वर्षों के सरकार में एक भी ऐसे योज़णा पता आदे जिन्होंने गरीब को मुझधारा मिलाने का काम किया हो लेकिन इस दस साल के नित्रित प्रधामंतरी ने अगरीबों कॉंग्रेस पार्टी ने कुछ नहीं किया तो सतर साल में चार सो गैस का दाम किया पेट्रोल का दाम साथ रुपिया किया सतर बर्ष लगे लेकिन भाजपा ने दस साल में सिधे दूगना कर दिया तीगना कर दिया गैस का दाम यही है विकास क्या यही है सारी चीजु की दाम दूगने तीगने दस बर्षों में हो गए कैसा विकास अपने किया आज प्रधान म प्रदर्शन देखिए प्रदर्शन आप प्रदर्शन को आप देख सकते हैं आखड़े हैं मारे पास प्रदर्शन आपको कितनी आई पिछली बार करने इस वार काकलन कीजे ना हमारे साथ ही ने कहा कि मांगाई तो यह कि हम सतर सार में 400 गैस के डाम किये आप सीवे बारा सो कर दिये उसको हम साथ शुपिया लगे साथ को देख लिए क्या मज़ा करते हैं परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छा हमारे जीन राज्यों पे सरकार है बहुत अच्छा काम हो रहा हम धर्म की राजनीती करते हैं हिंदू-मुस्लिम की राजनीती के नहीं करते हैं हम सनातन धर्म में दिश्वाज जरूर करते हैं लेकिन आडंबर नहीं करते हैं हम सनातन का समान करते हैं हम अपने धर्म गरूँ का समान करते हैं संक्राचार्जों का समान करते हैं हमारे अध परफॉर्मेंस की बार अपनी किस तरीकी से प्रदर्शन किया और इस बार किस तरीकी से प्रदर्शन कर रहे हैं चुनाप प्रचार में भी आप लोग बहुत जादा एक्टिव नहीं दिखे एस कंपेर टू बीजे पी एंडिये की तरफ से खोब सारे दिखे प्रदर्शन का जहां तरीक तलुक है तो आप जान रही है कि दुनिया के किसी देश के किसी सूबे में साल भर के अंदर 17 मैंने के अंदर सारे चार लौक नोगडी नहीं दी गई हमने मेडिकल में आपको मालूम है में मुफ्त में इलाज और जांच दवा की ववस्ता की हमने कई जो रिमोट एरियाज हैं वहां गर स्वास्त के अंदर नहीं आई टी पॉलिसी नहीं आपको याद है जब स्वास्त मंत्री बने थी ते जब यादर तो मिशन सिस्टी उन्होंने चलाया था और वो साथ दिनो में हमने ठीक कर दिया एक लाख मैटिस जाट पब्लिक हेल्थ काडर की निउक्ति प्रक्रिया को अंतिम रूप दिया दो-दो केबिनेट में नितीज जी नहीं स्वाट काया अब नितीज जी खुद उधर चलेगे तो हमारा क्या उसमें दोश है लेकिन जहां तक प्रदर्शन स्कीम लागू करके लोगों को राहत देंगे जो सरकारी कर्मिटारी हमने तो इस बार देखना होगा कि आप लोग जो भी इस बार बादे जनता से कर रहे हैं उन बादों पर इस बार कितना भरोसा जनता आप पर करती है यह आने वाला वक्त ही बताएगा और आ एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है नियूस जीटिंग बेहार जारकन के इस महा कवरेज में जिसमें हम आज को आज चल रही वोटिंग के बारे में पल पल का अपडेट दे रहे है पहले चलन के मतदान में आज देखें बेहार की चार लोग सबाव सीटों पर मतदान ह हो रहा है साथी साथ पूरे देश में 102 लोग सभा की सीटे है जहां मतदान अभी चल रहा है वोटिंग का सिलसला शुरू हो चुका है एक घंटे का बग बीच चुका है वोटर मत चुका है लग रहा है को बड़ी ख़बर है रुप करते हैं लक्ष्मी का बिलकुल इस रजाली के सवयाताल पंचायत में इवियम खराब हो चुकी है उर्दू मर्दे विद्याले के इंद्रपार इवियम खराब हो चुकी है उर्दू मर्दे विद्याले के इंद्रपार इवियम खराब हो चुकी है उर्दू मर्दे विद्याले के इंद्रपार इवियम खराब होनी की खबार बूत संकिया 337 पार इवियम खराब हुई है आपको बता दें कि 7 बजे से वोटिंग शुरू हुई थी और आप आठ बजने वाले हैं लगबग एक घंटे का समय और एक घंटे के अंदर ही देखें इवियम खराब होनी की खबार जो है वो सामने आ रही है है वहां पे बुर्दू मद्वी द्याले पे कूछ संख्या 337 पर है इवियम खराब है अलाकि डिस्टिक कंट्रोल डूम में इसकी स्कायच ज्यारिकारी को घर दी गई है और इसके अलाबा एक और कुछाई है कि एक नक्सल परवाविस एक और इलागा है उसका भी कंपरमे अलाकि अधिकारी उसे जल्स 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 जीट करने में जुद है लेकिन आनिल लेके वोटिंग शुरू होते ही कि एवल एक गंटा ही हुआ और एक गंटा की अंदर ही इवियम करा आप तो तयारी कैसी की गई थी तो निल क्या कह रहे है अधिकारी कब तक जो यहां पर इवियम खराब हुई है वो ठीक हो पाएगी जी वहां पे जो चुनाव करनी जो मौझूद है उन्होंने अपने वरियम दिकारी के शुषना दे ली है और लगतार उसे ट्रैक कर रहे हैं और जो पेर में जो एप्डेट आप से लेंगे फिलाल आपको बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियों के लिए सायोगी शिप्रा ह लगतार बनी हुई है काफी सुखत तस्वीर थी क्योंकि बुजर्ग वोटर जो है वो भी काफी संक्या में पहुंच रहे हैं मतदान किंद पर और खास्तों पर अगर हम आपको देखें तो जो युवा है उनमें भी काफी जादा उत्सा नज़र आला संवाद दाता नियूजी इन संवाद दाता है यह चुनाओ मेरा विवा और अंगाबाद में हुआ है और वैसे मैं यूपी से बिलोंग करती हूँ और लुकिंच वहार में अपना वोट डाला ही थो आफ पिछले 10 साल में और अंगाबाद की काया पलट भी देखने को मिली है और बहुत अच्छा लग रहा है ये देखके कि विकास के काफी सारे कार्य यहां हुए हैं जैसे ग्यास पाइपलाइन आई हैं केनेक्विटी बढ़ी है ट्रेंस्टार पीज़ बढ़े हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है कि पिछले दस साल में यहां Yet Brady मेरे लिए नम क्या हुआ है kesul अच्छा बहुत के साथ आई हैं बेटी के साथ ही कैसा लग रहा है रहा है जो अभी आप टीवी सीन पर फ्लाश करते हैं गया संबत्दाता रवी असनरायमा सक्वेल में रवी आपके पीछे में देख़ारी हूं की इलकतार जो है बढ़ती चली जारी अगर यहां गया देखे तो और आप लोगों को ये भी बताएं कि वह मैं साथ सेल्फी भी शेयर करें कि हम में दर्शिकों को दिखा भी रहे हैं तमाम लोग यह बिल्कुल लौरा देखे गया का तापमान जो है वह बहुत ज्यादा है लेकिन जो जोश है वह तापमान परभारी है और बड़े अच्छा महस specially हमारा जो राइट है उप spices अच्छा मशिब है कि हम अपना यह व्यूज करें और सफ में लोग बहुत जादा है कि यह वोट डें की वोटें सक्षा जो डवलप्मेंट के बारे बात के बारे बात करें reason के बारे में बात करें 주otal विती जो है वो अपने मंन से वोट दे रही हैं जी कोयी दवाव नहीं है पहली बार आपके weighty vote दे रही हैं यह भुत हुश हैं आप कैसा देश करें हैं यहां पे जब युउब चहरा जब यूद्ィ जब यह कहें कि हम उन बातों को लेकर करें victorious जो युउबारे में सोचें राष्ट के बारे में सोचें देश के बारे में contract लोगों को तब समझ सकते हैं कि युवाउ में किस कदर जागृति हैं है और कितना उसाज ने के महांगाई काम करना चाहिए सर् आई ठीठीच तो होना चाहिए सर्ती जिक्षी तो बच्छे क्या गड़ते हैं कि श्वाब कर रहे हैं जी जी तो यह महिलाएं हैं बिल्कुल सजग सब्सक्राइं के जो डेश का विकास ऊर्द्श का विकासát और जो लोग्गी और बाश्या अ जाल रहे हैं उसमें भी जबर्दस उत्सा यहां पर देखने कर मिलता है और यह कलंबी कतार जो है वह यहां पर ज़रा देखे कि पूरे परिवार के साथ भी जो लोग यहां पर चीके ठीके रभी आप माश सब बने रहे हैं मैं आपकी पास वापस भी लोटूंगी और यह तस चुनाव आज हो रहे हैं और आपको बताते चले हैं कि बिहार के रण में दिगज उतर चुके हैं 24 अपरिल को पियम मोदी की सभा होनी है फार्बेस गंच और दर्बंगा में यह सभा होगी और इसके बार 21 अपरिल को भागलपूर में अमित शाह ज्रिया मंत्री अमित शाह बागलपूर में सभा करने वाले हैं और आपको बताते चले हैं कि 20 अपरिल को भागलपूर में राहूल गांदी भी सबा करेंगे तो बियार के रण में कौन-कौन से दिगज, कौन-कौन से तारीख को आ रहे हैं वो आपको बता दें 26 आपरों को पी-यम मोदी की यहाँ पर जन सबा होगी, फार्विस गंज अदर भंगा में यह सबा होगी मोंगेर के चंपा चक में इवियम खराब की खबार, अब तक वहाँ पर वोटिंग शुरू नहीं हो पाई है जमोई लोग सबाग शुत्र में चंपा चक आपको बता दें चलें कि देखें सुबह साथ बज़े से वोटिंग शुरू हो चुकी है लेकिन यहाँ पर वोटिंग शुरू ही नहीं हो पाई, इवियम खराब की खबर सामने आ रही है इसके बाद शेकपुरा में बोत रंबर 60 और 68 पर देर से वोटिंग होई इवियम में खराबी की वज़ह से तक्निकी कारणों की वज़ह से देरी होई है ज़ादा ज़ानकारी देंगे, समबाद दाता हमारे साथ जुड़ रहा है आरून हमारे साथ जुड़ रहा है आरून क्या यहाँ पर खबर देखे, इवियम खराब की खबर सामने आ रही है एक बर पूरी ज़ानकार देजे और उनके आप तक आवाज मिल पारेगे और उनके पास आवाज नहीं पहुंच पारेगे लेकिन आपको बता देगे घंटे होने वाले हैं हो चुके हैं लगबाग वोटिंग शुरू होने के तो आप देखें कुछ-कुछ जगों से इवियम की खराबी की भी खबरें सामने आने लग रही है सवयोगी शिपरा माई साथ लगतार बने हुई है बेगो लक्ष्मी आप बड़ी खबर दर्शिकों तक पहुचा रही है जैसा कि हमने बताया था कि न्यूज इटिन ब्यार जारकंट पर हम पलपल का अपडेट सबसे पहले पहुचाते रहेंगे तस्वीरे हम दिखा रहे हैं तो साथी साथ हमाय साथ कुछ गेस्ट भी जुड़ेवे हैं जिनसे हम जानेंगे कि उनका मन क्या कुछ कहता है भी धाने शिकवाल बीजेट साथ कोंगर्स प्रवक्ता है बहुट बहुत स्वागत है अब दोनों का और अम्मित हमाय साथ बने वें लगतार जो तस्वीरे दिखा भी रएंगे जैसे कि हमने दिखाया कि महिलाये जो है वू काफी जाधा संख्याय पहुची है मैं गेस्ट के पास जाओं उससे पहले अमित के पास पहुँश लेते हैं नियू जेटीन संवब्दाता अमित जमुई से बने वे हैं अमित तो वहाँ क्या कुछ अभी आप देख पा रहे हैं और जरा लोगों से आप बादशीत करके ये भी जानने की कोशिश कीजिए कि वहाँ पर क्या कुछ मुद्दे उनके मन में अभी हैं और क्या उनके लिए राजी के मुद्दे जादा जरूरी है या रास्टी मुद्दे जादा जरूरी है कि बिल्कुल देखे मैं इस वक्त मौवजूर हूँ यह मरतान के इंद संख्या जमुई का बरहट का जो नकसल का गर माना जाता है यहां पे जो है बरतान के इंद संख्या 176 177 है और यहां पे जो युवा वोटर हैं वो भी लंबी कातार है उनकी महिलाओं की विकातार जो है वो बड़ी है और कहीं कहीं कह सकते हैं क्या लोक्तंत के महापर्में हर कोई अपने भागीदारी जो है वो सुनिशित करना चाहता है और यहीं वज़ा है कि यहां पे लंबी क रोजगार में रोजगार नहीं है इसी कारण हम लोग कुछ बिशेस रूप से संकल्प किया है कि कहां किन को बोट देना चाहिए बिल्कुल आप आये हैं कि भड़े को लेकर बोट नहीं आप किन मुद्धों को लेकर करने आप किस नहीं मोज़े नहीं जैना है आप किन मुद्दों के लिके हैं तो कдыना है वह सबसे ऊपर है और यहाँ पर इन्हीं मेहला वोटर has पूरूस बोटर हो सब भी जो है वोट करने आए देखिए सारी रिक रूप से असमर्थ है फिर भी बिल्कुल हम तस्वीर लगातार दर्शुकों तक पहुचा भी रहे हैं और जिसकी हम दर्शुकों को बता दे कि जितने भी बुज़ुर्ग वोटर हैं चाहे महिना हो या उतर बच चुका है बड़ी खबर आ गई है रुक कर लेता है लक्ष्मी का तो बिल्कुल नियूस 18 की खबर का असर हुआ है मुंगेर में बूत संख्या 154 पर मतदान शुरू करा दे गई है इवियम में खराबी आई थी और खराबी को अप्ठीक किया गया है खबर दिखान इवियम में खराबी आई थी जिसकी वज़े से वोटिंग में दिक्कत आ रही थी नवादा में भी बूत नमबर 237 पर इवियम को ठीक करा लिया गया है यानि कि एक बड़ फिर से सुचार रूप से वोटिंग अब शुरू हो चुकी है तो यह बड़ी खबर आप तक पहु और देखे हम परपल का अपडेट दर्शुकों तक पहुचा रहे हैं और यही वज़़ा है कि पता सबसे पहले चल रहा है और अब नवादा में जिस बूत पर वोटिंग अभी शुरू नहीं भी थी बाहाँ शुरू हो चुकी है और साथी साथ माय साथ गेस पानल भी जु जो हो चुकी है क्या लग रहा है क्या उमीद है सबसे पहले तो मैं बिहार की जनता से अपील करता हूँ कि वो जादा से ज्यादा की संख्या में बाहर निकल करके आए और अपने मत्दान का जो है अपने अधिकार का जो है पडियोग करें और एक के मुझे लगता है कि बिहार की जनता काफी जागरूख है लोकतंत्र को ले करके और राजनीती को ले करके तो निश्वित तोर पर मुझे पूरा विश्वास है कि बिहार की जनता रिकॉर्ड दर पे जो है इस बार मत्दान करेगी और एक रिकॉर्ड बनेगा बिहा से लोगों का मद्दान करने में देखिए जहां तक सवाल है कि आज का जो है चुनाव पर्थम चुनाव शुरू हो गया है देश के 102 सीटों पे चुनाव हो रहा है और यह जो चुनाव है यह नरिंदर मोधी जी के 10 साल के कारिकाल जो उनका रिपोर्ट काड है मोधी की जो गा रहे हैं एक बार विनोच जी का रुक कर लेता है विनोच जी आभी जिस तरीके संख्या आप देख पा रहे हैं हमने सुभज तस्वीर भी दिखाई और भारी संख्या में महिला हो या पूरुष वोटर हो पहुँच रहे हैं कैसा लग रहा है इन तस्वीर को देखकर देख अब आपके पास वापस लोटूंगी यह रजनी कान की तस्वीर हम दिखा दे रश्यकों को यह वोट कास्ट करने के लिए पहुचे थे और अपने उंगली पर जो है उनकी स्याही लगी है वो दिखाते वे यह तस्वीर जो है उनकी सामने आई है जो हम दिखा भी रहे हैं और आपको बता दे यही जो ब्लू सियाही की तस्वीर है यह दर्शाता है कि आपने अपना वोट कास्ट कर लिया है और अपना वोट कास्ट करने के साथी यह तस्वीर जो है वो शेयर कर रहे हैं अभी आप सूपरस्टार अशनी कान को देख रहे थे एक एक करके जितने व जाकर अपना वोट जरूर कास्ट करें आप इस बुजर्ग महिला को देखे जो अभी चलने में सक्षम नहीं है लेकिन वह वीलचेर पर बैट कर वहाँ पहुचती है और अपना वोट कास्ट करती है इसी से आपको फेड़ना लेना है और सोचना है कि आपको भी मतदान किंद पर जाकर अपने वोट को कास्ट जरूर करा है इसी भी चूतर बजाये लक्षमी का रुक कर लेते हैं बड़ी खाबर है लक्षमी के पास लोक्तंत्र मजबूत कीजिए ये राहूल गांदी की ये बाते हैं नफरत को हराकर महबत की दुकान खोले राहूल गांदी की वोट करनी की अपील इसमें भी उन्होंने लिखा है कि वोट का मरहम लगाकर लोक्तंत्र को मजबूत कीजिए नफरत को हराकर महबत की दुकान और उनकी ये लाइन बहुत ज़्यादा चर्चित भी है कि वो कहते हैं कि नफरत को अराइए, मुहबत की दुकान खोलिए तो राहूल गांदी ने भी अब अपील कर दी है, हमारी सायोगी शिप्राप बनी हुई है, गेस्ट से बात कर रही है बेकुल लक्षमी, और हम ये बड़ी ख़बर देशिकों को बता दे कि आज देखे, अब राहूल गांदी की तरफ से सोचल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट करके अपील की गई है, कि एक एक वोट भारत का निर्मान के लिए ज़रूर है और 10 साल में जो देश की आपना पर चोट पहुचा है, उस पर आप मरहम लगाए हैं साथी, जो वो टैग लाइन बोलते हैं कि मोहबत की दुकान खोलिये, तो एक बार फिर से पोस्ट करके उन्होंने लोगों से अपील की है, कि आज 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 वोट करने के लिए पहुचें और अपने मत का अस्तमाल जो है, वो जरूर करेंगे, साथी साथ जितने भी वरस नेता हैं, उन्हों सभी ने अब लोगों से अपील करनी शुरू भी कर दिया, अभी आप राहूल गांधी का हम आपको ये सोचल मीडिया साइट एक्सपर जो पोस्ट है, वो दिखा रहे थे हमाई साथ कॉंग्रेस तो रखता विनोट शर्मा जी जुड़े वे हैं, विनोट जी ये सोचल मीडिया साइट पर पोस्ट किया अभी, राहूल गांधी ने मौबबत की दुकान खोडने की बाद फिर से दोरा रहे हैं कोई भी आंदोलन बिहार से ही शुरूआ है और निश्चित रूप सभी चारो जो चुनाओ हो रहे हैं, चारो विधान सवा में, हमारा मानना है कि आदर्निये परधान मंत्री जी का जो था सपना कि परिवारबाद से मुक्ति तो चारो सीटों पर संजोग से इंडिये को क्या कुछ होगा ये तो आज जनता तेकरने के लिए अपने घरों से निकल चुकी है, हमारे साथ है जो है हमारी गेस प्रानल भी जुड़े वे हैं, हमारे चार समवाब दाता लोग सभा अलग सीटों से जुड़े वे हैं, जिसमें हम आपको सबसे पहले आपको तस्वीर भ आपको बता दें, आज उन सभी प्रत्याशों के किसमत कैदोने वाली है इवियम में, 38 उमीदवार है बिहार में जो 4 लोग सभा सीटों पर इस बार चुनावी मैदान में है, जनता किसका भविशे क्या प्रे करती है, आज इवियम में ये सब कुछ कैद हो जाएगा, और प क्या कुछ अभी देखने को मिल पा रहा है, वो हम दर्शकों तक महुच आएगे, आनन्द अभी वहाँ पर किस तरीके से वोटिंग प्रक्रिया चल रही है, क्या सब कुछ शांतिपूर्वक चल रहा है? बिल्कुल देखे, बहुत सांतिपूर्वक वोटिंग प्रक्रिया चल रही है, और उसके पहले हम आपको तस्वीर देखा है, हमार साथ एक बुजुद्धम पत्ती है, और जिस मुद्धी की बाता बार-बार कर रही थी, कि भाई, कौन से मुद्धे पर इस बार वोट डाल राष्ट की सुख, सम्रिधि, भर्ष्टर चार के विरुथ, यह तेनों आपके लिए बहुत बाड़ा मुद्धा है, पेर उध्यारी तो दूर होगी, ही होगी, काम हो रहा है, काम हो रहा है, होगा ही है, मगा ही जाएगी, जाएगी, यानि कि रास्टवाध, भर्ष्टर च निर्मान के भारत नाम लेना किस उपास सब्सक्राइबाइब का श्में देश मर्णीं सुरक्षा चाहिए लॉट्सिए भीकस चाहिए नागरीक सु दॉक्षा चाहिए उसी मुदां भmesi दे रहे हैं तो देखिए सिप्रा आप समझ सकती हैं कि राष्टवाद विकास प्रस अचार ये कुछ ऐसे बर्निंग मुद्धे हैं जो इस चुनाव में भी काफी हावी रहे हैं बिल्कुल आरें देटर कुछ और भी लोग वहाँ पर हो तो उनसे भी ज़रा बाप्चीत कीजिए उनसे भ और यहाँ है जिसको लेकर वह और एवियंगो पर आज बटन दबाएंगे कि कौसर किस पूद्ध इस बार मोत डालने पहुंशनें आपने लोड हैं विकास के मुद्ध पर विक्षित भारत मनाने के आपस था मुद्ध पर बिल्कुल बदहर मत्रत नर्द मोदी के सास है नहीं नहीं नाम नहीं बताना है कि भाई चुकी यह आप लोग का गुप्र बदधान होता है कौन से मुद्धा सर अब तरह भी विकास के मुद्धा है सर तो दिखे शिप्रया बहुत दिल्चस्प है विकास के मुद्धे पहला बोटिंग डाला जा रहा है वोट डाला जा रहा है और हम आपको और भी कुछ लोगों से बाचीत करके दिखाते हैं और कई सारे लोग यहां पर जब पहुंचे तो उनसे जब हमने बाचीत की तो उन्होंने काफी दिल्चस्प बात कई कई जगा पर हम एक पार पहले आपक बोटिंग डालने के बाद जब लोग घर जब बाहर निकलते हैं इस एक पर फिर से दिखाएगा जारे हमारे दर्सकों को भी नजा रहा है तो कौन सा मुद्दा है सार इस बार आपके लिए सबसे पहले तो रुजगार और सहर में विकास थोड़ी बहुत कमी है उसको पुर करें और लोगों को मत्त युवां को रुजगार मिले सबसे बड़ी मतार अब क्रिए है रुजगार के नहीं महलाओं के लिए विसेश और यह लोग खड़े हो सके मैं ये वहां पर दिल्ली से वोट देने आ आया हूं अपना दिकार के प्रियोंकर में बहुत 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 कँछी और ये बड़ा संदेघ भी व हुगा यह पुरे भारत में सारे युवाओं के लिए एक हो बड़ा में संदेख देता हूं कि सही चीजों का अगर ये कोई हर तेवार जिसे होली करके मैं फ्लाइट से पहुंचा हूँ कि वही आगर अपना मद्दान का मताधिकार का परियोग करें और एक सफल और मजबूत राष्ट का निर्मान के लिए तो देखे यह एक बड़ा मैसेज है बहतरीन मैसेज है लोग लगता रहा है नहीं आपने लिए और और आपको बता भी रहे हैं अब आपने देखा रहे हैं राकेश जो की दिली से पहुंचे है बिहार अपने मत का अस्तमाल करने के लिए और उन्होंने अपील भी किया है तेमाम बड़े नेता इसको लेकर लोगों से अपील कर रहे हैं देश में पहले शोरण की वोटिंग को लेकर के अपील की है अमित शाह ने भी जादा से जादा संक्या में वोट डालने की अपील और एक-एक वोट की कीमत भी उन्होंने बताई है तो देखें टीव स्वीन पर आप देख रहे हैं ये कौन-कौन सीट पर ब्यार में चुनाव होने हैं किन के किन के बीच मुकाबला होगा वो भी आपको दिखा रहे हैं गया में जीतन रामबान जी और कुमार सर जीत के बीच टककार इधर जमुई में अरुन भार्ती और अरचुना रविदास के बीच में मुकाबला होगा तो देश में पहले चुनाव को लेकर नवादा का अलेकर के सभाकक्ष में एक इंटिगेटेड कंट्रोल रूम का निर्मान किया गया है और इसमें मीडिया मॉनिट्रिंग कंट्रोल रूम और वेब कास्टिंग पर नजर रखी जा रही है कंट्रोल रूम में भी हर गतिविदी पर नजर के लिए नियूजेटीन का ही सहारा लिया जा रहा है तो डियम खुद वहाँ पर सुबे से ही डटे हुए है और हर बूत का जाइजा भी ले रहे है तो कंट्रोल रूम का जाइजा लिया है समवादाता अनिल विशाल में चुनाओ के लिए के नवादा समाहनावा परिशन अस्तित सवाकक्ष में एक कंट्रोल रूम का निर्मान किया गया है जहां चुनाओ से संबंदित कई ऐसे एक्टिविटी है जो यहां देखा जाएगा सबसे पहले यहां पर जो वेब कास्टिंग की गई है इस बार नवादा में रिकॉर्ड 924 बूथों की मॉनिटरिंग की जाएगी और इसके अलावा जो बूथों पर जो जितनी पकार की तो भी जो समस्या आएगी उस समस्या को इसी कंट्रोल रूम से की कॉल अटेंड किया जाएगा और जो विधान सभावाई जो है वो नमबर यहां पर अलॉट किया गया है और तीसरा जो एक मीडिया मॉनिटरिंग से जो है वो यहां पर बनाया गया है और जो सबसे आहम बात देखने को मिल रहा है कि न्यूज 18 का दबदवा यहां भी कायम है और यहां पी जैस ड्यूटी पर मुस्ताइद है खुद यहां पर नवादा जिलादी कारी यहां पर मोजी रहा है और हर गती वीदियो पर वो पैनी नजर रखते हुआ है हम उसे ज्यादा जानकारी लेते हैं सबी जगह पे मद्दान की तैयारियां हम लोगे द्वारा कर ली गई है लगवग सब जगह पे मौक पोल भी स्कार्ट हो गया है और अभी एक्च्वल पोल की भी करवाई की जा रही है अभी तक कोई विपरीद सुचना हम लोग करा रहे हैं जिसका आप कंट्रोल रूम में भी देख सकते हैं इसके लिए अलग से कंट्रोल भी बना है चुनाओ को लेकर पहले से काफी ज्यादा मिनत किया गया था और एक्स्वल टामिल जो है वो साथ बच गया है और सुचना नहीं आई है तो साथ बचनी के बाद जो वोटिंग जो है वो इलाकों में सुरू हो गया है और इसी कंट्रोल रूम से जो है जो मॉनिट्रिंग जो है यहां से सुरू कर दिया गया है जो पूरे चिनाओ तक ये कार करता रहेगा अनेले शाल यूज जटिंग नवा साथीं कि अब कींद्री ग्रिमंत्री अमिट्शा की तरब से बी अपील की गई प्यामोधी ने अपील कर लिया मुहन भागवत ने अपील करके सबसे अपील किया कि वो ज़ादा से जदा संख्या में पहूंचे मद्दान किंद पर और मद्दान जरूर करें और इसे बीच ह ऐसे में धूब काफी तेज है तो लोग भी चाह रहे हैं कि जल्दे जल्द वो सबसे पहले मत्रान किंद पर पहुंचे और वहां जाकर अपने मत्त का इस्तमाल कर लें। लोग इतने जादा जाग रुख भी हैं कि उन्हें पता है कि उन्हें किन मुद्धों पर इस बार वोट करना है। कि उन्हें पता है किन कि मुद्धे हैं जिसे राच्ची मुद्धे अलग हो गए क्या इनको लेकर उनको पता है और उस पर वोट करने जा रहे हैं। बिल्कुल और वोत गया की चो तस्वीरें है और हम तस्वीरों के साथ बात करते हैं और यह जरा देखिये कि यहाँ पर बूट में यहांसे आप निकलेंगे तो किस कदर जो है यहाँ पर जो लोग है वह यहाँ पहुंचे हुए हैं वोट करने के लिए और ये यहां पर पूंच रहा है गिन अभी जो परिस्टि बनी बनी हो यह घ्रदेश में खासकर जो मुख मुद्दा अभी होना चाहिए जो मेरे समझ से जो हमारी हाँ बेरोजगारी है और मांगाई है यह दो चीज ना सिर्फ बिहार के लिए बड़कि पूरे देश के लिए यह चिंता कभी सह है कि हमारा बेरोजगार जीवा कर लेकर के जो है अपना वोट डाल रहे हैं आप जब वोट डाल रहे हैं किन मुद्दों को लेकर के अ तब आप चुनते हैं वोड देता है तो हम देखते हैं अपने वर क्वांटेंक कि अपने देखाते हैं कि हम क्या कर सकते हैं अपने देखाते हैं फ्यूचर है तो हम कि एक सजग युवा जो है वो इस बात को लेकर करके तयार है कि कौन से हमारे तकदीर जो है तस्वीर जो है वो बदल सकता है और कैसे आप क्या करते हैं जी सर अभी पढ़ाई करते हैं अच्छा तो जहन में ये मुद्धे हैं कि बरोजगारी हटे देश से और युवा को मिले और जिस धंक से मुद्धे उनके साथ है तो आप क्या कहेंगे इन आज चुनाओं को लेकर के कितना उत्साहर क्या मुद्धे हैं काफी जहन में काफी उत्साह है और हम सभी लोगों से अपील करेंगे कि बढ़ चड़ के मतदान में हिस्सा ले और अपने मता अधिकार क किन मुद्धों को लेकर के मुद्धा किसानों का है मुद्धा युवाओं का है मुद्धा जो है लोकतंत्र बचाने का है इनी मुद्धों को लेकर तो यह देखिए तमाम जो लोग हैं यहां पर जो पहुंचे हैं वह अपने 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 जो सोच है वह बिल्कुल साफ है कि हमें किस तरह जो है अपना मतरधिकार का प्रयोग करना है और तमाम जो लोग हैं अपने मतरधिकार का प्रयोग करना है काई डाल देनी लाइकन के जीते ला बढ़िया रहे लाओ का देश दोस्तर ना ले दे लाइकन सब ले तन रहा तन अच्छा मतलब देखिए रास्टरबाद के बारे में बहुत बहुत बात बात बोली और क्या कहींगी देश में लाइकन बढ़िया से रहा तो देखिए बहुत दिल्चस्प बात बोली हैं कि पुरा देश अच्छा से रहे खुसाली से रहे बच्छे रोजगार कर यह मतपुन बात कहीं देखिए ठीक से बोल नहीं पाती है लेकिन फिर भी उन्होंने एक बड़ा संदेश देने खुसिस की है कि मेरा देश मजबुत हो देश मजबुती से रहे और जो बच्छे हैं वो अच्छे से अपने जिन्गी को गुजार सके ह बड़ा संदेश देगा यही बुजबुत बिल्कुल आनफ यही उमंग यही उत्सा है और लोगतंत्र की यही खुबसूरत तस्वीर है जो हम दर्शकों तक पहुचा रहे हैं आप देख पा रहे हैं कि एक बुजबुत हैं जो आई हैं वो चल नहीं सकती हैं वीलचेर पर वोट करने के लिए पहुची है इसी से आप अंदाज़ा लगा लिजे कि लोग जो हैं वो कितने जादा जाग रुक हैं और देश के नई सरकार के लिए और देश के रस्ट निर्मान के लिए वोट करने के लिए जो है वो मद्दान के दिरपा पहुच रहे हैं और कहीं ना कहीं लोगों से ये अपील भी कर रहे हैं और ये तस्वीर जो है और इसे भी चुरू कर लेते हैं माय साथ लक्ष्मी जुडी भी है लक्ष्मी का उनके पास है इस वक्ती कुछ बड़ी खबर तो बिल्कुल वोटिंग जारी है और ऐसे में आपको बतावाचने की तमाम निता वोट करने की लोगों से अपील कर रहा है इदर ज्रेपी नड़ा ने भी लोगों से अपील की है पहले चरण की वोटिंग के लिए अपील की है देखिए आपको दिखाते हैं सबसे बड बड़ी कबर आप बतारेंगे पहले चरण की वोटिंग को लेकर की अपील की गई है जादा से जादा संख्या में वोटिंग की अपील की गई और विशेशकर युवासातियों से अपील की गई है आपको प्रतेख वोट आपका प्रतेख वोट जो बहुत महतपूर्ण है त और विक्सित भारत के लिए बेहद जरूरी है वोटिंग करना जेपी नडड़ा की अपील थी चले सयोगी शुप्राम आसा तक अगादर बनी हुई है बेखुल लक्षमी और इत्मा फिर से हम भी दर्शिकों से अपील कर रहे हैं और बार बार ये अपील कर रहे हैं और अपील इसलिए भी बड़े नेताओं के साथ साथ न्यूज 18 भी आपसे अपील करता है कि आप जरूर अपने मत का अस्तमाल करने के लिए पहुँचें मत दानकिंद पर जाएं वहाँ अपना वोट कास्ट करें क्योंकि आपका एक एक वोट बहुत ही महतपूर है और साथी साथ न्यूज 18 आपसे ये भी कह रहा है कि अपना वोट कास्ट करने के बाद हमारे साथ आप अपनी सेल्फी भी शेयर कर सकते हैं हमारे टीवी स्वीन पर वो नंबर वी फ्लाश कर रहा है जिसके जरीए आप हमें अपनी तस्वीर अपनी सेलफी वाट्स अप कर सकते हैं जो हम आपको दिखाएंगे तो न्यूज एजिनिस पर के इस महा कवरेज पर हमारी नजर लगतार बनी भी है इसके साथ आप भी लगतार ग्राउंड जीरो से बने वे अलग-अलग तस्वीर हमा आपको दिखा रहे है अलग-अलग लोगसबाद शेतर पर क्या कुछ अभी देखने को मिल रहा है लोगतंदर के इस महाँ पर उके अलग-अलग रग भी नजर आ रहे हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं चाहे युबा हो गुजुर्ग हो या फिर महिला वोटर या पूरुष वोटर सभी काफी उत्साइत होकर भारी संक्या में मतदान किंद पर पहुँच रहे हैं या रुकर एक छोड़े से ब्रेक के लिए पाच चार तीन दो और एक इसके साथ ही शुरू हो चुका है वोटिंग का सिलसला जैसा कि आपना को बताता कि साथ बैसे वोटिंग का सिलसला शुरू हो जाएगा और अलग अलग तस्वीरे भी निकल कर सामने आनी शुरू चाहेंगी और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं दिखे किस तरीके से मतदान के इंदर पर लोग बहुँच चुके हैं और इस वक्त की बड़ी ख़बर आको बता दे किस राज्य में 102 लोग समा की सीटों पर चुना हो रहा है बिहार में चार लोग समा की सीटों पर वोटिंग हो रही है यानि लोग जो लंबी लाइन में कताब लड़ा कर खड़े हैं आब वोट करने के लिए के करके मदान किंदर के अंदर पहुच रहे हैं तो 7 बजे का वक्त रखा गया था और ठीक 7 बजे और इसी बीच आप बता दे प्रदानमंदी ने ट्वीट किया है वोटिंग से पहले प्रिया मोदी ने अपील किया है लोगों से वोट करने की अपील प्रदानमंदी ने अपील किया है वोटिंग का नया रिकॉर्ड बनाने की अपील कर रहे हैं और साथी साथ जैसा कि हम आपको बताया फर्स्ट टाइम वोटर जो पहली वार यूबा मतदान करने के लिए पहुँच रहे हैं उनसे अपील की गई है कि वो अपने मत का अधिकार का अस्तमाल जरूर करें और नया रिकॉर्ड बनाएं और इसी के साथ रुकर लिते हैं सहयोगी लक्ष्मी का जिनके पास स्वक्त की बड़ी खबर तो बिल्कुल वो समय आ चुका है जब वोटिंग शुरू हो चुकी है और लंबी लंबी लाइने आप लगातार देख रहे हैं हमारे समबाद दाता बूत केंदरों पर मौझूद हैं और वो आपको जो आपर जुनता वोट करनी के लिए पहुँची है उनकी लंबी कतारे दिखा रहे हैं और यही आज के दिन की खोबसूर्ती है जब लोग घर से बाहर निकलते हैं बूत के इंदर पर पहुँचते हैं और अपने वोट कास्ट अमाल करते हैं आज के दिन की सबसे खोबसूरत तस्वीरे नियूज 18 बिहार जारकन आपको दिखाएगा और आज वोटिंग शुरू हो चुकी है और धीरे धीरे जैसे जैसे समय बठता जाएगा वैसे वैसे आपको बताएगे कि वोटिंग प्रतीशत बरती जा रही है वो भी आपको आकड़े बताएगे और आपको हर जगा-जगा की तस्वीरे दिखाएँगे कि कहां पर लोग जो है वोट पहुंच रहे हैं देंकि लोग सबाच चुना और 2024 में पहले चरण में 102 लोग सबाच सीटों पर चुना वोले जा रहे हैं और 21 राच में 102 सीटों पर वोटिंग तो ये बड़ी खबार और प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया एक्स पार ट्वीट करके लोगों से वोट करने की अपील की प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वोटिंग का नया रेकॉर्ड बनाने की अपील आम जुनता से किया और फर्स टाइम वोटर से खास तोर पर प्रदानम पर मौझूद है देखिए पहले चलन के वोटिंग की तस्वीर है आप साफ सवर पर याद देख सकते हैं और यह तस्वीर आज के दिन की सबसे अच्छी तस्वीर है और न्यूज 18 पर लगातारा कवरेज देखते रहें वोटिंग शुरू हो चुकी है और देख सकते हैं आप यह भूत केंदर की तस्वीर लिए चलते हैं आपको हमारे सयोगी शिप्रा के पास बेकुल लक्षमी और यही खुपसूरत तस्वीर जो हम लगातार धर्शकों से अपील कर रहे हैं कि आप अपने मत का उपयोग करने मत्दान किंद पर जरूर जाएगे और ऐसे में देखि अपने उगली में दिखा रहे हैं जिसमें मतदान का वो चिन में क्योंकि आज जब मतदान करते हैं और आपके जो उपने देश में लोगतंत्र के स्माव पर हिस्सा लिया है और अपना नेता चुना है मोहन बागवत की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जो वोट कास्ट कर चुके हैं देखें सबसे पहले वोट कास्ट करने के लिए पहुचे पहले से वहाँ पर मौजूद की होगी कुई साथ बज़े जैसे शुरू हुआ वोटिंग का सिफला सबसे पहले मतदान कर लिया है और ऐसी तस्वीरें अलग-अलग जगों से भी सामने आ रहे हैं कई सारे जो वी वी आईपी लोग हैं वो भी वोटिंग कर रहे हैं तो आज के दिन उत्सा सब में नजर आ रहा है चाहे युवा हो बुजूर्ग हो महिलाए हो या फिर पुरुष्मत दाता हो साथी साथ दी साथी साथ पहले चरण के लिए जिन जिन लोगसवाज शित्रुप पर वोटिंग हो रही है वहाँ वहाँ लोग पहुंच रहे हैं अब आट वर्षक के लिए विश्चन निर्धारिद करते हैं एक तरह सी और इसलिए सब लोग उने मतदार करना चाहिए शेश के इसको जान में रखका है अब आविचार स्वयम करके मतदार करना चाहिए और इसलिए आज सबसे पएदा विक्तिव्यत कार्यमेदी ये किया ह कि मैने मतदान के इसलिए आपने देशा से बहां कि निर्धारिद करना चाहिए और अपने प्रत्य मतदान केले पाईए पहले काम ने मी केलो उठ्या हो ते मी मतदान केले अप जिन्हों ने अपील की है लोगों से देश की जनता से कि आज अपना अधिकार जरूर आप इसका अस्तमाल करें और मतदान करें साथी साथ हम आपको बियार की चार लोगसबा सीटों की तस्वीरे दिखा रहे हैं क्या कुछ वहाँ पर अभी चल रहा है और जो लोग है वो कैसे पहुंच रहे हैं हमाँ साथ संपाताता रवी असनारा प्रदान मंतरी मोदी से लेकर के तमाम लोग अपील कर रहे हैं कि जादा से जादा मददान करें और उसकी एक सांदार तश्वीर जो है वो गया में बोध गया में देखने को मिल रहे हैं बोध गया कि बूध संक्या 34 और 35 पर मैं मौझूद हूँ और यहाँ पे जो आप द पहार तक आपको दिखाई पड़ेगी और सब के हाथों में यह जो पहचान पत्र है और यह जो कतार है वो बताती है कि लोग तंतर कितना मजबूत है और लोग कितने उसाई थे जरा कैमरा परसंद से कहेंगे कि उद्धर महिलाओं के तस्वीरे जरा दिखाएं यह तस्वी कि अगर तीन पंक्ति यहां पर लगी हुई है और तीन पंक्तियों में सबसे जो बहतर आपको तस्वीर दिखाएगी एक पंक्ति जहां पर महिला सबसे पहले वोल्टर है एक युवा है और ठीक तीसरी पंक्ति है जहां पर बुज़ूर्ग जो है वो ख़़ा है तो जिन से उमीद है, युवा है, भुजूर्गों महिलाया हो, तमाम जो लोग है, वो सबसे आगे खड़े हैं, ये सबसे विशेश बात है, सबसे पहले वोल्टर आप बन रहे हैं, सबसे पहला, जी सर, दूप के बज़े से सुबह में बोट दे के अपना काम दे के, पहला वोल्ट देन ठीक है, ठीक है, ठीक है, रवी, और यहां पर विवस्ता भी काम की अच्छी तरीके से की गई है, जो हम देख भी पा रहे हैं, अलग-अलग लाइन भी लगाया क्या है, एक बार रुप कर लेते हैं, समबद दाता आमित का, आमित हमाय साथ जुड़े में, आमित आपके पी पर द्शन मनत्री अपने संबादों के दौरान किया करते हैं, जब भी वो चुनावी सवा को सभोड़ीत करते हैं, तो वहां पर महिला सकती का जिकर जरूर करते हैं, और वही महिला सकती जो है, वो आज यहां पर पूरुष को पचारे हुए है, महिला का उनने में, और यह जो महिला के कतार है वो बताने को काफी है कि महिलाएं जो हैं अब सिर्फ चुले चौके तक सिमित नहीं है बलकि वो सरकार को बनाने सरकार को बनने और मजबूत सरकार लाने में भी अपनी भागदारी निभा रही है और पुरुसों से कहीं ज्यादा इनकी भागदारी जो है वो नजर आ रही है और यही वज़ाय सिक्ता की देख सकती हैं यहां पर पुरूश की कतार जहाए वो बौनी पर गई है इन महिलाओं के जो कतार है उसके सामने और सथे सुखत तस्वीरे के और है यहां पर जिसकी हम दर्सकों को दिखाना चाहेंगे जिस तस्वीर को द जा रहा है जरा अगर आप बार्चीत करता है वोटर से देखिए आपसे गुजर पहले एक फर्स्टाइब वोटर ने वोट डाला और महिला थी और उन्होंने वोट डाल कर लोगों से अपील भी किये कि मैं जल्दी से जल्दी बूत पर पहुंचे और देखिए कुछ महिला भ किस मुद्धे पे बोट डालने आई है आप किसी पार्टी नाम नहीं बताईगा जैसे शौक जैसे भूट देना जरूरी ना है इसे बोट एक उतसा भी होता है पर जो नागरिक है तो देरा जरूरी है यह कुछ दिखा रहे हैं एब आप लाइन तो देखी सकते हैं और ठीक कि इसके बगल में एक और लाइन बना हुआ है जहां पे महिलाइं भी पहुंच रही है और अपना वोट डाल दी है दो बूत है एक बूत हमने उधर दिखाने कोशचिस की एक इधर डेधी बोट की डालने जा रही है देने जारी है कैसा लग रहा उस्ता कैसा लग रहा आप जादे देखेंगे कुछ देर के बाद देखेंगे कि कुछ सुवा सुवा हुआ है ना अभी अभी अपने बच्छों के लिए चाहाँ चाह पानी बत्ना कि इस बूत पर हमें रेकॉर्ड तुटे देख सकते हैं कि महिलाएं पूर्सों को पीछे छोड़ने वाली हैं तो दो पर दिखेंगे महिलाएं आने वाली हैं बिलकुल सारी महिला जो है अभी सु रही होंगी लेकिन जगने कबाद तुरत है वो यह सबसे पहले लोगों को आज उठा रही हैं जल्द से पहुंच जहीं पिंच जहीं हम लोग डिरेक्टर लेक वोट दे नहीं है बस देना है पिल्कुल तो दिके और भी एक अम्राइला है आप सुबह में साड़े शे बजी पहुंच के लिगता है यह जे सार हमा साड़े पांचे में चल दिया कोई बोल दिया कि छे बज़े से होगा गर्मी के दिन में हमा के फिन महाकाल के मंदिल के पास बैठा हुए थे घंटा से इं बिल्कुल तो अभी आमेबार उखे लेते हैं लक्ष्मी का लक्षी के पार उस वक्त की बड़ी ख़बर है लक्ष्मी बिल्कुल देखे वोटिंग शुरू हो चुकी है लंबी लाइने शुरू हो चुकी है और आपको बताते चले हैं कि जगे जुगए पर वोट पढ़ने शुरू हो चुके हैं और जितने भी बड़े दिगश्रिता हैं वो ट्वीट के जरीए और मेसेज के जरीए लोगों से अपील कर रहे हैं कि वो घर से बाहर निकलें और वोट डालें क्योंकि वोट डालना बेहत जरूरी है और अगर आप अपने वोट का स्तमाल करेंगे तभी आप सक्षम सरकार बनाने के लिए आप अपने अधिकार का स्तमाल कर पाएंगे तो आपका एक वोट एक वेक्ती एक वोट और उसका एक मोल बेहत मत पून हो जाता है जब चुनाव वोरा होता है तो कुछ तस्वीर आपको लगातार दिखा रहे हैं और श्यानवाज हुसेन ने क्या कुछ कहा है वो भी आपको सुन्वा देते हैं देश के अंदर पहले फेस का चुनाव है जो लोग भी घड़ में हैं जो आज वोटर हैं मैं उनसे अपील करता हूँ कि आईए बूत पर जालिए तो कि आपका वोट बहुत कीमत रखता है लोग संत्र का पर्व है एक एक वोट आपको भारत को शक्ति प्रदान करेगा तो शरवाज हुसेन को सुन रहे थे आप जिन्होंने लोगों से अपील की है वोट करने की और न्यूज लीटीम ब्यार जारकन भी आपसे जुर्ग वोटर है वो पहुँच चुके हैं सबसे पहले मतदान करने के लिए और वो जो अनुभूती होती है मतदान करने के बाद वो भी हमाने साथ वो अपना एक्सपीरिंस शेयर कर रहे थे और जो लोग है पाँच बजे से ही मतदान के दरे पहुँच चुके थे एक आ पास्वान ने भी लोगों से वोट डालने की अपील की है क्या कुछ का है उन्होंने वो भी आपको सुनवा देते हैं आप सभी से यह अपील करता हूँ आज 19 अपरेल लोग सभा के चुनाओं का पहले चरंग का मददान आज होने जा रहा है आप सब से आगरा करता हूँ घर से बाहर जाएं सबको लेकर जाएं तमाम रिष्टेदारों को तमाम अडोस परोस के सब्सक्राइब करता है अब लोग को लेकर जाएं और अपने मत का इस्तेमाल करें और लोगतंद्र को और मसूद आना है कि दादी का नाम है कितना उमर नबे नबे साल और फिर भी बोट डालने पहुंचे का करें बेकर रोकें नहीं है बहुत बड़ा संदेश भी आप दे रहे हैं कि नमें चलने में दिकत हो रहा लगता है कि आई चली लेके चलते हैं आप अचा कैसा महल दिख रहा है बहुत अच्छा बहुत अच्छा बटाई दार यह भी बहुत लोग है जो घर से निकला ही नहीं है तो बोल दीजे हो लोग को भी निकलने के लिए और सबसे बोल दीजिए कि आप लोग भी पहुंचिए बूट पे अपील कर दीजिए चाल पाट रहे हैं तो देखिए बहुत दिल्चस्प तस्वीर है और लोगतंगर की तस्वीर इससे खुपसुरत दिखनी सकती है जब 90 साल की बुजूर्ग महिला भोट डाले पहुंची ह तो तस्वीरे आप लगाता आप देख रहे हैं अभी आपने देखा कि बुजूर्ग महिला में कितना उत्सा है कितना जुनून है आज के दिन वोट डालने की वो भी जानती है कि एक वोट का कितनी ज़ादा मात्पूर्ण है उनकी एक वोट क्योंकि जननता ही है वो आप ही जो किसी के सरताथ सजा सकते हैं तो किसी को गद्धी से उतार भी सकते हैं इसलिए घर से बाहर निकल लिए और वोट डाले चुलिए सीधर लिए चुलता है आपको हमारे सायोगी शुप्रा के बास बिल्कुल लक्ष्मी अभी हम तस्वीरे दर्शकों को दिखा रहे थे औरंगा बाती आप उन्हे लिए चलते हैं गया जहां समवा ताता रवियस नराने मासा जुड़े वे हैं वहां अभी क्या कुछ तस्वीरे निकल कर सामने आ रही हैं वो हम दर्शकों दिखाएंगे रवी अगर हम भी देख पाएं जैसे कि आप बता भी रहते कि बहुत बाई संक्या में जो लोग हैं तीन कतारे भी बनाई गई हैं युवा अलग खड़े हैं महिला अलग हैं साथी साथ बुज़र को भी वहां पर अलग लाइन लगाई गई हैं अभी वहां पर किस तरीके क देख पा रहें आप तस्वीरें और जो लोग हैं वो किन-किन मुद्धों को खास्तों पर उठा रहे हैं क्या है उनके मन में यह बिल्कुल देखें तस्वीरों के साथ बात करते हैं एक तो कि पूरा जो आप देख सकते मद्द्विद्याले का जो पूरा प्रांगन है वो म देख भूद्ध गया को जो चेतर है वह सवेदन शील है 356 बूट जो है वह सवेदन शील है यहां पर शाम चार बज़े तक ही यहां पर वोल्टिंग होनी है लेकिन सवेदन सीलता जो करता है कि उस पर जो जोश है वह कितना हावी है उससे कोई फरक नहीं पड़ता और इसल रुपी हो चुके हैं और लगातार हम वो तस्वीरे भी दिखा रहे हैं और इसी भीज रुख करनते हैं लक्षमी का जिसके पास है असवक्त की बड़ी खबर बिल्कुल निके समबाद बाता लगातार बूत किंद्रों पर मौजूद हैं और आम जुनता से बात भी कर रहे हैं तो कि पबलिक है सब जानती है लेकिन बड़े बड़े दियता जो हैं वो भी लोगों से वोट करने की अपील करें जमुई के वोटर से अपील की है जमुई के स्वस्त जमुई के लिए वोट करें ज्यादा से ज्यादा लोग वोटिंग करने के लिए जाएं और जमुई के निर्मान के लिए वोट करें चुराग पासवान ने वोट करने की अपील की है चुराग पासवान की अपील आपको बता रहे हैं उन्होंने क्या कहा है उन्हों वोट करना जरूरी है ज्यादा से ज्यादा लोग वोटिंग करने के लिए जाएं अब सब से आगरा करता हूं घर से बहार जाएं सब को लेकर जाएं तमाम रिष्टेदारों को तमाम अडोस-बडोस के सब लोग को लेकर जाएं और अपने मत का इस्तेमाल करें और लोग तंद्र को और मज़ूत बनाएं दन्याब बिल्कुल तो जो अपील की जा रही है नेताओं की तरफ से और लोग भी इसे समझ रहे हैं और उसी का आसर है कि लोग जो है वो मतदान के इंद्र पर पहूंच भी चुके हैं वोटिंग का सलसला शुरू भी हो चुका है एक बार फिर से रुप कर लेता है रवी का रवी हम अभी आप बता भी रहे थे लोगों से बाशीत कर रहे थे एक बार फिर से आप महिलाओं से खास तोर पर जुड़ें और उनसे बात करें कि उनके क्या वो सोच नहीं है क्या सोच कर आज वो EVM का बटन दबाएंगी महिलाओं का जो उत्सा है वो तमाम बाते कहता है और इनसे जानना जरूरी है कि आखिर वो कौन से मुद्दे हैं जो जिसे ले करके वो भारी संक्या में यहां पर पहुंचे है आज जो वोट आप जालेंगी बटन दबाएंगी किन मुद्दों को ले करके है किसे वोट दे रही है बताना जरूरी नहीं है किन मुद्दों को ले करके मुद्द हैं विकास के, मुद्द हैं, रोजगार के सबसे बड़े मुद्दह हैं और जो भी तमाम जो भी सिक्षा विभाग है, और भी विभाग है, और कैसे वो अचछे हो सके उनका डैवलप्लाप्मेंट और कैसे अच्छा हो सके, फैसलीटी कितना मिल सके होस्पिटल्स हैं स्कूल्स हैं और कैसे वहां पर बच्चों को अच्छी तरीकी से शिक्षा दी जा सके और जितने भी तो यह देखे तमाम जो मुद्धे हैं वो सामने हैं जेहन में है बाता जी कब से खड़े हैं कितने उमर होगी अपकी पचास और पाच पचास और पाच पच्पन क्या किन मुद्धों कर लेकर करके आप यहां पे खड़ी है अच्छा है हम लोग के भूख मरी में एक साथ है ता उसके बोड़ दा लेंगी तो हर वक्त आपके साथ दे आपके मुश्किलों में खड़ा रह कितनी सजग है और यहां पर किन मुद्धों को ले करके आप यहां पर वोड़ का बहुत महत्तम है इसलिए हम लोग भूट देने के लिए आए हैं और जब आप वोड़ देंगी तो क्या-क्या जहन में है किन बातों को पावली को क्या समस्या है आपको पता है ना बस सुकर क कि जीतने वाले समस्या का समधान हो तो आप वोड़ देंगे तो समधान जरूर हो उमीद कर रहे हैं और इसी उमीद जहें वह लोग कंतर में देखें तमाम जो लोग है यहां पर जो खड़े हैं वह उनको पता है कि आज जब हम वोड़ डालेंगे तो उसमें बदला जब जमुई की तस्वीर दिखाते हैं जमुई में क्या कुछ हाल है हमारी सेयोगी लक्षमी का रोक कर लेते हैं तो बिल्कुल देखिए लगातार समभादाताओं से बात कर रहे हैं और बूत केंद्रों पर जोहां मौझूद है समभादाताओं वहाँ पर उनकी हाल जान र सबसे आगे हैं मौझंता वोट करने के लिए पहुंची है यहां नक्सल का प्रभाव था काफी चरम पे था और इसको देखते हुए स्टिती बडल चुकी है जो लोग अपने घरों से निकलने में डरते थे खौफज़दा हुआ करते थे आज वह सरकार को बडलने निकले हैं यहां पर यह महिला है जो चुलाय चक्या तक सिमित थी आ अपने कामकाश को चुछ हो करते हैं अपने घरों से योगी शिप्रा की ओर चलते हैं उनके पास कुछ जानकारी है शिप्रा बिल्कुल लक्ष्मी और हर जगा हमने एक ही तस्वीर देखी अभी तक जो हमने देखा उसमें हमने यही देखा है कि जितनी भी महिला हैं वो हर लोकसमा शेतरबर खास्तों कर वियार में महिलाओं की संख्या काफी जादा देखने को मिल रही है यानि इससे साफ है कि इस बार महिला वोटर जो है काफी जादा जाग रुख है और साथी साथ वो अपनी मुद्दे भी चुन कर आई हैं रोजगार को लेकर विकास को लेकर अपने शेतर की समस्याओं को लेकर वो इस बार वोट करने जा रही है और फ़र से रुख कर लेते हैं लक्षमी का उनके पास बड़ी ख़बर है तो बिलकुल शिप्रा देखेल हमाई साथ संबाद दाता अमित बने हुए हैं और उससे पहले रुख करेंगे एक बड़ी जारी है जमुई और अंगाबाद में भी वोटिंग जारी है ये बड़ी खबार और ये लगातार अपडेट मा कवरेज आप देखने हैं निउस 18 पार 20 मिनट से जादा की वोटिंग अब तक हो चुकी है और वोटस में जबर दस उससा देखने को मिल रहा है क्योंकि वोटि क्या विवस्ताएं कितने वोटर्स पहुंच रहे हैं इसकी भी जानकारी दे रहे हैं तो जमुई से आमिच हमारे समबाद आता ने ज्राइजा लिया है लोक्तंत के महापर्पकाज पहला दीन और पहले चरन का मद्दान जो है वो सुरू हो चुका है आपको हम दिखाना चाहेंगे यह जमुई लोक्सवाच्चत्र का बूस संख्या 189 है और यहां देख सकते हैं कि सुरुक्षा के बीच में जो है मद्दान हो रहे हैं महिलाएं अपने बच्चे को लिखर के मद्दान करने यहां पहुची है तो यह तस्वीर देखिए एक दो नहीं बलकि यहां पे दरजनों ऐसी माय हैं जो अपने बच्चे को लिखर के दुद्मुए बच्चे को लिखर के यहां पे वोट काश्ट करने आई है तो हम इन लोगों से ब सब्सक्राइबRIS की नेल पॉलिस जो इन्हों ने लगा रखा था उससे खुब케 कि आई यहां नजर आ रहिए किस सॉच के साथ आपने वोट किया है किया साथि का कि इस नरी सकती तो जाहिर सी वात है कि महिलाओं ने ठाथ नहां कि इस बार जो है बहतर सरकार लाना है और उस्हों के साथ यहाँ पे महिलाई जो है वो वोटर कास्ट करते हुए नजर आ रही है पूरिस की करतार है उससे लंबी महिला की करतार है और ना जी सकती कहीं कहीं यह बता रही है कि अब वो सिफ घर में चुला चौका करने भर के लिए नहीं है वो सरकार को बदलना जी जी अमें तो आपने देखा असनवादातामित की ये रिपोर्ट जिसमें आपने महिलाओं की लंबी कतारे देखी दूद मुहें बच्चे को लेकर महिलाओं पहुची हुई है वोट करने के लिए तो आप सोची कि उनमें कितना उत्सा है और कितनी जादा उमंग है और सरकार चुनने के लि देख में 102 लोगसबा सीटों पर वोटिंग की प्रक्रिया शुरू हो गई है तो बिहार की बात करें बिहार में चार सीटों पर वोटिंग जारी है सुभा से ही भारी संक्या में मदाता जो है वो पहुच रहे हैं मदान किंपर और वोट अपना कास्ट भी करें सबसे पहले वो तस्वीर नीजे लिए-बिहार जारकन पर हम आपको दिखा भी रहे हैं साथी साथ आप हुमाय साथ अपना सेल्फी भी शेयर कर सकते हैं आप जैसी ही वोट कास्ट करें एक सेल्फी लीजिए और नीजीडिन बिहार जारकन के साथ आप ох़े शेयर कीजी हमातpelled पी है ज पर आप जरूर पहुंचिए क्योंकि ये आपके लिए सबसे इंपोर्टेंट दिन है और आपका एक मत जो है वो पूरे देश को देश में नई सरकार मारे काफी महत्तपुन है और फिर से रुकने ते लक्षमी का हमार सब लक्षमी जुड़ी वें उनके पास इस वक्त की बड के खबर तो विल्कुल वोटिंग का अगाज हो चुका है पहले चरन के चुनाओ के लिए मतदाता जो है वो वोटिंग से वहाँ पर बूत के इंदरों पर पहुंच रहे हैं और अपना वोट डाल रहे हैं और आज के दिन जितनी तजबीरे सामने आ रहे हैं वो भी आपको दिखा रहे हैं बुजल्क महिलान दाफी सादा उत्सा आए लिकन इस वक्त की एक बड़ी खबर गयो रुक करता है आज यडी प्रत्याशी आपको बता दे आज यडी प्रत्याशी ने प्रवोट डाला पतनी के साथ बोट डालने के लिए पहुंचे आज यडी प्रत्याश ने बोट डाला है आज यडी प्रत्याशी बोट डालने के लिए पहुंचे और आपको यह बता दे इरिक्षा से बोट डेने के लिए पहुंचे यह बड़ी खबर है इरिक्षा से बोट डालने के लिए आज यडी प्रत्याशी बोट डेने के लिए मदान केंदर पार पहु कुमार सरवजीत अपने पेसमें एख्रोप अर्व डालेंग के लिए पहूंचे हैं ये बड़ी-घबर है अब जो प्रत्याशी वह भी वोट डालेंग के लिए पहुच रहे हैं तो इधर आज जुझी प्रत्याशी गया में वोटिंग जारी है देखे गुमार सर्जीत में वोट डाल दिया है और वोट डालने के बाद अपनी जो उंगली पर सियाई लगी थी उन्होंने वोट डिखा दिया और जो गुमार सर्जीत है वो अपने पत्नी के साथ इरिक्षा में बैठ करके वोट डालने के लिए गए और हमने आपको तस्वीर दिखाई साथ आप सभी जितने प्रत्याश्टी हैं वो वोट डालने के लिए पहुँच रहे हैं ये गया की कुछ तस्वीर हैं हमने आपको दिखाई कुमार सर्जीत की तस्वीर हैं हमने दिखाई गया में वोटिंग जारी है ऐसे में कुमार सर्जीत बोट डालने के लिए मद्दान केंदर पहुंचे अपनी पत्नी के साफ में यी रिक्षा पर बैटे हुए और लगतार आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं मद्दान केंदरों की जो आप लंबी कतारे आप देख पा रहे हैं जगे जगे के तस्वीरे औ और यहाँ पर मुकाबला बेहद ही करा देखने को मिल रहा है प्रत्याशी जो है वो कौन से प्रत्याशी को जीत मिलेगी यह आने वाले वक्त हम पता चुलेगा फ़लाल यहाँ पर जो मद्दाता हैं वो लाइनों में खड़े हुए का वो डाल रहे हैं माई से वीशिपरा अलगातार बनी हुई है बिलकुल लक्षमी और देखी एक खूबसूरत तस्वीर हम लोकतंद्र की खूबसूरत तस्वीर दर्शकों को दिखा रहे हैं जिसमें आप देख पा रहे हैं कि कितना उत्सा मद्दाताओं में है चाहे बुज़ुर्ग वोटर हो या फिर महिला व कुछ दे के बाद वोटिंग परसेंटेज आने भी शुरू हो जाएंगे हमारे साथ दानेश श्रीकवान बीजेपी की प्रवक्ता और कॉंग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ विलोग शर्म लगतार बने वे हैं दानेश जी इस बार कई सारे मुद्दे हैं जनता के मन में जब ह बार वार एक जी बात को कहने में हमको ठ्रासा कैसा तो लगता है मुद्दा तो असपस्थ है जो पहले भी कहते रहे हैं जनता के सामने और प्राइम मिनिस्टर के मीटिंग में भी सोलत तारी को गिनाया है तीन पर मुद्दा इसे बहुत से मुद्दा है और पर मुद्दा प्रियास होते हैं थर्ड क्रॉप्स कहा जाता है रिरीफ देने का तो अभी आप जितन रामान जी को सुन रहे थे एंडी प्रत्याशी जितन रामान जी दानिश जी मैं आपके पास एक बार वापस आती हूं दर्शुकों को बता दें अभी हम बयान सुना रहे थे जितन रामान जी का इंडी के प्रत्याशी है गया लोगसबा सीट से अभी कुमार सरवजीत जो उनके मुकाबले में आप खड़े हैं आज जिडी प्रत्याशी उन्होंने वोट कास्ट कर लिया अपनी पत्नी के साथ गये थे अब जितना मान जी भी वोट कास्ट का निकले जो है जरूर जाएंगे वो तस्वीर भी दर्शे को दुखाएंगे दानेश जी आप अपनी बात कम्प्लीट कीजे जी बिलकुल नुशित तौपर में कह रहा था कि प्रधामंतरी का दस साल का जो कारेकाल है वो आजादी के बात एक एतिहासिक कारेकाल रहा है क्योंकि जिस परकार से जो इस देश के अंदर जटिल समस्याई थी जो देश के विकास को बादा पहुचाती थी जो देश के सौहार्द और उसके जो माहौल ता उसको खराब करती थी उन सभी विशे को प्रधार मंतरे में आड़ेस करते पहुत सो वर्षों से चुरा आरा जटिल समस्या राम मंदिर का जो विशे था उसको जो है सौहाद पुन तरीके से शांती पुन तरीके से प्रान परतिश्टा करा ले आता है और देश में जो है एक अच्छा महौल पाइदा होता है जो विकास की बाधार थी विकास के और क्या लगता है उन मुद्दों को क्या मजबूती के साथ आप जनता के बीच लेकर गए हैं जिस पर धरोसा जनता जताएगी देखिए बिहार में जनता मुद्दा उठा रही है बिहार सुरू से बिरोजगारी दर में सबसे आगे रहा है और आज सबसे बड़ा बिरोजगारी का हब बन गया है तो बिहार के लोग चाहते हैं कि हमें रोजगार मिले सबसे बड़ी बात है महंगाई से त्रस्थ हैं बि चीजों के दाम आस्मान चुह रहे हैं गरीब क्या करें तो सबसे बड़ा बर्ग है भोटर गरीबों का इसलिए गरीब चाहते हैं कि हमें प्रधान मंत्री जी से हमें मुक्ति दिलाते लेकिन यह संभव नहीं हुआ दस सालों में भी संभव नहीं हो पाया अश्चरजनक बात है मुद्द्य गिनारे हैं इसमें कोई बड़ी बात नहीं की कुछ काम किया ठीक है उस्तितर धारा हटी लेकिन जनता को क्या फाइदा हुआ राम मंदिर बना जनता को क्या फाइदा हुआ क्या उनकी भुक मरी समाथ हो गई आप तो और असी करण लोग को कोटर अर्थमा दिया जो गरीब लोग रोजगार चाह रहे हैं आप उनको कहते कि लचार बना दे वहीं काम करते रहे कि वह आसा में खड़े रहे तो देश चलता है एक सहुलियत से सलाहियत से और आप उस पर चिंता नहीं कर रहे हैं आप नहीं चाहते हैं कि गरीबी दूर हो मांगाई दूर हो हर ब्यक्ति को रोजगार मिले तो इस पर चर्चा होनी चाहिए ना तो बिहार के लोग इन मुद्दों को उठा रहे हैं और निश्ची तुप से मुद्दे के कारण बिहार में विनो जी कई सारे मुद्दे हैं ज रुख कर देते हैं जेन जिग्यासु जी आपका अभी आपके ही प्रत्याशी जो है कुमार सरवजीत वोट कास्ट करके आये और उन्हें कहा कि बहुत जनता का समर्थन जो है वो मिल रहा है इन चार लोगसभा सीटों को लेकर क्या सोच पा रहे हैं आप क्या उमीद जता र लिए अपने सभी मंत्रियों को उतरदाई तो बोट के साथ लगाया जनता उस पर जरूर मोहर लगाएगी और सरवजीत जी तो क्रिशी मंत्री रहे हैं और हम लोगों ने इस अकिल भारतिय चुनाव में लोगों के बीच वाइदा किया है कि हम स्वामिनातन कमिशन की रपर रहेंगे किसानों के बच्चे ही जो सीमा पर जवान के रूप में तैनात होते हैं उनकी अस्थाई बहाली हिरसे हो सके और अगनीवीर स्कीम को रद्द करके उनके साथ जो भरी जवानी में खिलवार ये सरकार कर रही है उस प्रूर गिनाने केल को अग्बंदार में हमाई स का काफी जादा हम देख भी पा रहे हैं लोगों में चाहिए महिला हैं वुजूर्ग है या फिर पुरुष वोटर हो भारी संख्या में पहुंच रहे हैं पहले तो इस तस्वीर को लेकर आप क्या देख पा रहे हैं किस तरीके से इस लोकतंत्री खूफियों और तस्वीरो आप देखते हैं शाम तक कितना मच्डान होता है यह जाता हूं कि सव प्रतिशत तक मतडान पहुंचना चाहिए सव प्रतिशत नहीं पहुंच सके तो कम से कम 80-85 प्रतिशत तो होना चाहिए अगर सव एकवल साथ लोग मतडान करेंगे तो जाहर सी बात है कि 40 लोगों का ज प्रचित नहीं हो पाता है, तो ये लोकतंति को मजबूत करने के लिए नागनिकों को भी समझना चाहिए और इतने भी स्टेखोलर्डर्स हैं, उनकों इस बात को समझना चाहिए कि जाधा से जाधा लोगों को शामिल करें, किस तरह से शामिल करेंगे बिहार, जैसे राज्यो मैं आज भी बिहार में बोटर हूँ, लेकिन मैं बिहार से बाहर रहता हूँ, और ऐसे कितने सारे लोग हैं, मजबूर, तरह-तरह की नौपरी करने वाले, विद्यार्थी, तरह-तरह के लोग हैं, जो बिहार से बाहर रहते हैं, और उनकी संच्चा बहुत बड़ी है, तो च पुलिस बल सरक से गुजरने वाली गाड़ियों की जाच भी कर रहा है कई गाड़ियों को जब्त भी किया गया है जाइजा लिया है न्यूज 18 संबादाता संजे कुमार में चार लोग सबाच्छेतरों में मद्दान जो है वो चल रहा है नवादा लोग सबाच्छेतरों में मद्दान की प्रेक्रिया जो है वो शुरू है और देखे तस्वीरों में किस कदर जो पुलिस कर्मी है वो सरकों पर उत्रे हुए है और यहाँ पर सुरक्षा बेवस्ता काफी कड़ी की गई है चपे चपे पर फुलिस कर्मी तैनात है और सरक पर लगातार जो गारिया आ रही है उसकी जाच चल रही है जो स्वीप्यू है यहाँ पर उनके नित्युत में यह कारवाई चल रहे है किस तरीके से आप लोग जाच कर रहे हैं आज जो चुनाव है उसके मद्दे नजर जो है हम लोग इस वाए अहां पर आने जाने वले बाहलों का संध्यात्मक बस्तुवों को चेक कर रहे हैं और ऐसे ही आज जो है पॉब्लिक केरियर को नहीं चलना है लेकिन जो मर्जनसी गारी है जो चल रही है उनको भी हम लोग सखन चेकिंग कर रहे हैं तो किस तरीके से अब तक क्या फैंडिंश रही है अभी तक जो है कि जो कुछ गारियां है जो कि जब्त किये हैं जो बिडाउट हेल्मेट है या अना बश्चक जा रहे हैं जो बोर्ड दे ले जाते हैं उनको हम लोग सवच्छ जाने देते हैं बट उसको नियम पालन करके ह क्या अपील कर रहे हैं हम लोगों से अपील कर रहे हैं कि लोग जो इंस्ट्रक्शन से उसको फॉलो करने चुनाव आयोग ने आज की तारीक के लिए कई तरह के दिशाने देश जारी किये हैं उसका अनपालन करना हम सब के लिए जरूरी है मदान केंद्र पर जाएं जरूर यह जारी है तो उनका दिशार की जारी है और हम सब का दाईत वहं प्रसाथन को सायोग करें और चैनकार कहीं हम पूरे दिन면 की प्रक्रिया है उसमें अपना महतुर्पून योगदान दे सकते हैं कमया परसन अजय दूबे के साथ संजे कुमार नुजेटीन नवादा महा कवरेज आप देखते रहे हैं हमारे सयूगी शिप्रा के पास भी जलते आपको बिल्कुल लक्षमी और दिखे सुरक्षा के भी कड़े इंतिजाम किये गए हैं इस बार और शांती पूर्वक तरीके दे चुनाव संपन कराया जा इसको लेकर पहले से ही लोगों के लिए जागुता फिलाई जाये थी पुलिस ने फ्लाग मार्च भी किया था और आज वो तस्वीर दिख भी रही है कि काफी अच्छे तरीके से जो लोग है वो लंबी-लंबी लाइनों में कतार लाकर खड़े हैं और बहाँ पर मौझूद होकर अपने मद्दान की प्रक्रिया में हिस्सा ले रहे हैं अपनी बारी का इंतजार भी कर रहे हैं हमारे साथ गेस्ट लगातार बने वे हैं जिन से हम एक एकर के इस पर बातचीत भी कर रहे हैं जाहिर सी बात है इन लोग की भी धड़कने तेज़ जरूर होंगी क्योंकि आज जनता जो है वो वोड के जरिये अपना नेता चुनने जा रहे है दानेश जी जिस तरीके से हमने देखा कि प्रधान मंती नैंडर मूदी ग्री मंत्री अमिट्शा हो गए रक्षा मंती राजनात सिंग जो थे वो भी बिहार दोरे पर पहुँचे और उन्होंने चुना पचार किया क्या लगता है जो कड़ी महनत आप लोगों ने की है तो ये चार लोग सबाकी सीटे पिछली बार की तरह इस बार भी आप लोग को मिल जाएगी प्रधालमंतरी के नित्रित में देश की अंदर कार हुए है चाहे वो एतिहासिक कार रहे हो जो पिछले 500 वर्षों से लंबिट थे या देश की अंदर जो 70 वर्षों से कॉंग्रेस घरीबी के अनारा देते आई है और आग भी कॉंग्रेस की परवक्ता जो है ये जवाब द देने को तयार नहीं कि 70 साल जब कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी तो घरीबों के लिए उन्होंने क्या क्या लेकिन मैं बताने को बता सकता हो यहां पर कि 10 साल के मोदी जी के कारेकाल में अगर सोचाले दिया गिया पूरे देश की अंदर तो उसका सबसे आदा साइदा ज तरित में बिजली पहुचाने का काम किया गिया है किर्शी के लिए जो किसान है उनको जो है राशी देने का काम किया गिया है जन्धन योजरा के माद्यम से कौर्ट खुलने का काम किया गिया है याली जो लोग के लियामकारी कारे हो सकते हैं आपको पांच लाग तक के इला गरीब को मुखधारा में लाने का काम किया हो लेकिन इस दस साल के नित्रित में प्रधानमंतरी ने गरीबों को मुखधारा में लाने का काम किया हो चाहे योजना हो चाहे लोन के माध्यम से हो चाहे विश्करमा योजना के माध्यम से हो जो हमारे कारिगर है तो दानेशी आप पूरे 70 साल का ब्योरा लेकर के बैठ गए है दानिश इकबाल जी अब इसका जवाब दीजिए विनुट जी कि उनके उनके साथी के लोग रामविलास पासवान जैसे वरिश देता को की पतनी को गाली के रहे हैं पेत्रों का दाम साथ रुपिया किया सतर बर्श लगे लेकिन भाजपा ने दस साल में सिधे दूगना कर दिया तीगना कर दिया गैस का दाम यही है विकास क्या यही है सारी चीजु की दाम दूगने तीगने दस बर्शों में हो गए कैसा विकास आपने किया आज प्रधान मं प्रदर्शन देखिए प्रदर्शन को आप देख सकते हैं आख्रे हैं मारे पास प्रदर्शन कितनी आई पिछली बार करने इस वार काकलन कीजिए ना इस वार कर दिया उसको हम सब्सक्राइब परफॉर्मेंस को बताईए परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छा हमारे जीन राज्यों पे सरकार है बहुत अच्छा काम हो रहा है हम और दिशलीं के पॉर्मेंस की राजिए करते हैं हम सब्सक्राइब करते हैं हिंदو मुस्लिम की राजिए दिया करते हैं हम सब्सक्राइब हो रहा हाUL कारतीं किसी किसी के कहने से जाएंगे इसको क्यों नहीं जाते हैं जोड़िए ना काम पर आते हैं विकास पर आते हैं विकास पर कितना आते हैं पिछले बार आपनी किस तरीकी से प्रदर्शन किया और इस बार किस तरीकी से प्रदर्शन कर रहे हैं चुनाप प्रचार में भी आप लोग बहुत जादा एक्टिव नहीं दिखे एस कंपेर टू बीजेपी एंडिये की तरफ से खोब सारे दिखे प्रदानमत्री खुद इत प्रदर्शन का जहां तक तालुक है तो आप जान रही है कि दुनिया के किसी देश के किसी सूबे में साल भर के अंदर 17 मेने के अंदर सारे चार लौक नोपरी नहीं दी गई हमने मेडिकल में आपको मालूम है आई जे एमस में मुफ्त में इलाज और जाच दवा की ववस् मंत्री बने थी ते जबी आदर तो मिशन सिस्टी उन्होंने चलाया था और वो साथ दिनों के अंदर उन्हें कहा था कि एक दम विवस्ता बिल्कुल साही हो जाएगी सारे अस्पिताल सुदा वहां पे विवस्ता तंच रहेगी लेकिन ऐसा कुछ देखने को भी नहीं मिला प्राव में भाजबा 200 से नीचे जा रही है हम लोग सरकार बनाने जा रहे हैं हम पर लोग भरोसा कर रहे हैं काम गया सिलिंडर को 500 उपियमें देंगे इस देश की जनता को हम जो है पुरानी पिंसन स्कीम लागू करके लोगों को रहात देंगे जो सरकारी करमिशाडी हमने चीक है तो इस बार देखना होगा कि आप लोग जो भी इस बार बादे जनता से कर रहे हैं उन बादों पर इस बार कितना भरोसा जनता आप पर करती है ये आने वाला वक्त ही बताएगा और आप तो बेके बाद एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है नियू जीटिन बि वोटिंग के बारे में पल-पल का अपडेट दे रहे हैं पहले चलन के मतदान में आज देखें बिहार की चार लोग सभाव सीटों पर मतदान हो रहा है साथी साथ पूरे देश में 102 लोग सभाव की सीटे हैं जहां मतदान अभी चल रहा है वोटिंग का सुरू हो चुका है एक गंटे का वक भीबिच चुका है, वोटर मत चुका है, लग रहा ये कुल बड़ी कबर है, रुक करते हैं लक्ष्मी का बड़ी कबर चुटिंग में बाधा आई हैं, रजोली के सवयातार पंचायत में इवीअम खराब हो गई है। उर्दू मर्दी विद्याले के इंदर पार EVM खराब होने की खबार, बूट संख्या 337 पार EVM खराब, ये बड़ी खबर आप तक पहुचा रहा है, देखें एक गंटे होने को हैं, और एक गंटे के अंदर ही EVM खराब होने की खबार, वोटिंग में बादा आई, रजोहली क सवयातार 25 में EVM खराब हो चुगी है, उर्दू मर्दे विद्याले के इंदर पार EVM खराब होने की खबार, बूट संक्या 337 पार EVM खराब होई है, आपको बता देंकि 7 बजे से वोटिंग शुरू हुई थी और आप 8 बजने वाले हैं, लगबग एक गंटे का समय और एक गंटे के अंदर ही देखे, EVM खराब होने की खबार समने आ रही है, जाधा जानकारी देंगे, संबाद अता अनिल विशाल उमारे साथ जुड रहे है नवादा से, अनिल ईविद्याले की खबार समने आ रही है, पूरी जानकारी दीजे जी देकिए ये रजोली विदान का पता ये उर्वाद प्रवावित इलाका है सवरिया काल पंचाइस का या सिम्रातरी गाउं है वहाँ पे गुर्दू मद्री द्याले पे पूछ संख्या कुछ सब्सक्राब है इडियम जुरू से खराब है हला कि डिस्टिक कंट्रोल रूम में इसकी सब्सक्राइब तो गर दी गई है और इसके लावा एक और कुछाई है कि नक्सल प्रवावित एक और इलाका है उसका भी कंफर्मेशन महीं हो सका है लेकिन आनिल लेके वोटिंग शुरू होते ही के अवल एक गंटा ही हुआ और एक गंटा की अंदर इवियम खराब तो तयारी कैसे की गई थी तक्टर विबात है कि अनक्सल प्रवावित इलाटा है तो यहां पर वोटिंग शुरू है तो लोगों का एक गंटा जो है वो बहुबूल समय निकल शुक्रा है तो जिलापर फासन उसे जल्ट जल्ट करने में लगा हुआ है और लोगों को भी वहां पर रखा गया है क्योंकि वहां पर लोगों का टर्मप हुआ है तो निल क्या के रहे हैं अधिकारी कब तक जो यहां पर इवियम खराब हुई है वो ठीक हो पाएगी जी वहाँ पे जो चुनाव कर्मी जो मौदूद है उन्होंने अपने वरिया दिकारी के उसके सुषना दे दी है और लगतार उसके एक ट्रैक्ट कर रहे हैं और जो पेर में जो डीटियम रखने हुए है ठीक है आने आप नज़र बनाए रहे हैं फिलाल आपको बहुत शुक् जारखन पर ही नज़र रखी जा रहे है चाहे अधिकारी हो नेता हो या फिर लोग हो वो सबी न्यूज इडिन बे आप जारखन को अभी देख भी पा रहे हैं उससे अपडेट भी ले रहे हैं इसलिए सबसे पहले हम अपडेट आपको पहुँचा रहे है साती साथ हम उन लोकसभाज शित्रु का भी रुख कर लेते हैं जहां अभी वोटिंग चल रही है क्या कुछ तस्वीरें अभी वहां से निकल कर सामने आ रही है कि अब तक जो तस्वीर हमने आपको दिखाई वो काफी सुख़त तस्वीर थी क्योंकि बुजुर्ग वोटर जो है वो भी काफ फिर से उनका रुक कर लेते हैं आरंध औरंगाबाद में हैं मौझूद है आरंध अभी क्या कुछ वहां आप देख पार है कि देखिए दो तस्वीर आपने दिखाई जो बहुत ही खुबसूरत थी और ये मेसेज दे रही थी कि कि कितना महतपून है ये चुनाओ बिल्कुल देखे सिप्रा और उससे भी दिलश्चप तस्वीर का और तस्वीर आपको दिखा रहा है कि हमारसे तीन महिला हैं और हम आपको परशै करा देते हैं एक बुजूर्ग माता जी है, इनकी बेटी और इनके बहु, तो आप समझे तस्विर कितना दिल्चस्प है, सबसे पहले सुरुवात बहु से ही कर लेते हैं, नाम क्या है? मैं अनन्या सिंग्ग, अच्छा, अनन्या जी आप रहने वाली कहां की हैं? मैं रहने वाली और अंगाबाद की ही हूँ, मेरा विवा और अंगाबाद में हुआ है, और वैसे मैं यूपी से बिलॉंग करती हूँ, उतरप्रदेश से. अच्छा, आप यूपी की बेटी हैं बिहार में सस्वाल आपका? जी. बहुत ही गरवानवित महसूस हो रहा है अपने मताधिकार का प्रयोग करते हुए और पिछले 10 साल में और अंगाबाद की काया पलट भी देखने को मिली है और बहुत अच्छा लग रहा है ये देखे कि विकास के काफी सारे कार्य यहां हुए है जैसे ग्यास पाइपलाइन आई हैं कनेक्टिविटी बढ़ी है ट्रेंस पॉपज़ज बढ़े है तो बहुत अच्छा लग रहा है कि पिछले 10 साल में यहां बहुत अच्छे कारे हुए हैं और किसफे पज़ा रहे हैं और साथ हम दश्रकों को बता शूंग के सीलफी भी हम दिखा रहे हैं जो अभी आप टीवी सीन पर फ्लाश करते हैं देख पा रहे होंगे और साथी साथ हम आपको लिए चलते हैं गया संभाग दाता रवी असनरायमा सब्बेर में रवी आपके पीछे में देख पा रही हो महिनाओं की कतार बढ़ती चली जा रही है अगर यहां गया में देखे बिलकुल लौरा देखे गया का तापमान जो है वह बहुत ज्यादा है लेकिन जो जोश है वह तापमान पर भारी है और बड़े संक्या में जो महिला हैं वह यहां पर पहुंची है अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए और यहां पर कुछ वैसे वोटर्स भी है जो पहले बार वोट डालने के लिए पहुंचे अप पहली बार वोट डाल रहे हैं हां पहली बार मेंटीगा यह जीवन में पहली बार वोट डालना कितना है किसा महसूश कर नहीं है बहुत अच्छा महसे fijत हो रिया हमारा जो राइट है है हमें और अच्छा लग रहा है कि वोट्ट ईूस करें और सही है आदमी को वोट्ट दे जो हमारा डवलप्मेंट और हमारे बारे में सोचे वोट दे रहे हैं अप्मी को छुने परद्राइब अपने मन से रही है यसी कोई द्राव नहीं है पहली बार आपकी वेलेटी वोट दे रही है ये बहुत खुश है जी आप कैस़ हम इस rest के बारे में सोचे देश के लोगों को तब समझ सकते हैं कि युवाओं में किस कदर जागरती है और कितना उसादने के पहली बार वोट डालने का और यहाँ पर आप लोग अपने बारी का इंतजार करें हैं सब बैटके बहुत कर देने के लिए इंतजार कर रहे हैं कि इन वातों को लेकर के वोट दे रहे हैं, आपके यहां पर क्या चाहिए? देश को विकास चाहिए सेर, महंगाई काम करना चाहिए सेर, और चिछित होना चाहिए सेर, बच्छे क्या करते हैं आपके? बच्छा पढ़ाई कर रहा है सेर, काम ली कर रहा है सेर, जी तो यह महिलाए हैं, बिल्कुल सजग है, करें कि जो देश का विकास हो, रास्त का विकास हो, और जो लोग हैं, और जो पहली बार मोल्टर डाल रहे हैं, उसमें भी जबरदस उत्सा यहां पर देखने कर मिलता है, और यह एक लंबी कतार जो है, वो यहां पर ज़रा देखे, कि पूरे परिवार के साथ भी जो लोग यहां पर, ठीके ठीके रवी, आप मैं सब बने रहे हैं, मैं आपकी पास वापस भी लोतूंगी, और यह तस्वीर जहें, वो खाफी सुखत तस्वीर है, लोगतंते की ख बताते चले हैं कि बिहार के रण में दिगज उतर चुके हैं, 24 अपरिल को पियमोदी की सभा होनी है, फार्बेस गंच और दर्बंगा में यह सभा होगी और इसके बार 21 अपरिल को भागलपूर में अमित शा, जिर्यमंत्रियां में चा भागलपूर में सभा करने वाले हैं वो आपको बता दें, 24 अपरों को पियमोदी की यहाँ पर जन सभा होगी, फार्बेस गंच और भंगा में यह सभा होगी, और इस बीचे को करने एक और बड़ी कबर की और एक बड़ी ज्यानकारी सामने निकल करा रही है, मुंगेर के चमपा चक में इवियम खराब की खब और अब तक वहाँ पर वोटिंग शुरू नहीं हो पाई है, जमुई लोग सभाग शित्र में चमपा चक आपको बता दे चले हैं कि देखें सुबह साथ बज़े से वोटिंग शुरू हो चुकी है, लेकिन यहाँ पर वोटिंग शुरू ही नहीं हो पाई, इवियम खराब क हमारे साथ जोड़ रहा हैं, आरून हमारे साथ जोड़ रहा है, आरून क्या यहाँ पार ख़ाब की ख़ाब सामने आ रहे हैं यह एक बार पूरी जवान कार देजिये और उनके आप तक आवाज मिल पारीगे और उनके पास आवाज नहीं पहुंच पारीगे लेकिन आपको बता देगे गंटे होने वाले हैं हो चुके हैं लगबाग वोटिंग शुरू होने के अब तक EVM खराब होने की बज़ा से तो कुछ जगों पर वोटिंग देर से शुरू हुई EVM में खराबी की बज़ा से तो आप देखें कुछ-कुछ जगों से EVM की खराबी की भी खबरें सामने आने लग रही है सवयोगी शिपरा माई साथ लगातार बने हुई है बेगो लक्ष्मी आप बड़ी खबर दर्श्यकों तक पहुचा रही है और जैसा कि हमने बताया था कि न्यूस इटिन ब्यार जारकन पर हम पलपल का अपडेट सबसे पहले पहुचाते रहेंगे तस्वीरे हम दिखा रहें तो साथी साथ हमाई साथ कुछ गेस्ट भी जुड़ेवे हैं जिनसे हम जालेंगे कि उनका मन क्या कुछ कहता है हमाई साथ अभी दाने शिकबाल बीजेपी की प्रवक्ता हमाई साथ जुड़ेवे हैं जैसे कि हमने दिखाया कि महिलाए जो है वो काफी जादा संख्याय पहुँची वे हैं मैं गेस के पास जाओं उससे पहले अमित के पास पहुँच लेते हैं नियू जेटीन समवाब दाता अमित जमुई से बने वे हैं अमित वहाँ क्या कुछ अभी आप देख पा रहे हैं और जरा लोगों से आप बातशीत करके ये भी जानने की कोशिश कीजिए कि वहाँ पर क्या कुछ मुद्दे उनके मन में अभी है और क्या उनके लिए राजजी के मुद्दे जादा ज़रूरी है या रास्टी मुद्दे जादा जरूरी है बिल्कुल देखें मैं इसवक्त मौझूर हूँ ये बन्तां केंध संख्या जमुई का बरहट का जो नकसल का गर माना जाता है यहां पे जो है बरतांत के इन संख्या 176, 177 है और यहां पे जो यूवा वोटर हैं वो भी लंबी कतार है उनकी महिलाओं की विकतार जो है वो बड़ी है और कहीं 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 कह सकते हैं कि आद लोकतंत के महापर में हर कोई अपने भागीदारी जो है वो सुनिशित करना चाहत है और यही वज़ा है कि यहां पे लंबी कटार जो है वो नजर आ रही है आब वोट करने हैं किं मुद्ध्यों को लिखे किस पार्ठी को या बताहिए खिलों किस मुद्ध्यों को लेकर की वोत कर रहे हैं किस मुद्ध्ध्यों क Tilligan रंगा सैंसे रूजजगार हैं नौॉकर ज़्छना देवीर को बोड करें, आप किसको कर रही है, मुझे नहीं जनना है। मुद्धा तो आप यहां देखिया और भी लोग हैं, इनसी भी बास करते हैं। विकास की लिए आप बताईएगा। विकास के मुद्दा जो है वो सबसे उपर है और यहां पर उन्हीं उसी मुद्दे को लिगर करके जो चाहे वो महिला वोटर हो पुरूस वोटर हो सब भी जो है वोट करने आए देखे सारीरिक रूप से असमर्थ है फिर भी विकास के मुद्दार दर्शुकों तक पूचा भ तो बिल्कुल News 18 की खबर का असर हुआ है मुंगेर में बूत संख्या 154 पर मतदान शुरू करा दे गई है एवियम में खराबी आई थी और खराबी को अप्ठीक किया गया है खबर दिखाने के बाद तो इसलिए कहना है कि खबर का असर नवादा में भी बूत नंबर 237 पर इवियम को ठीक कराए गया है आप एकबर फिर से वोटिंग सुचार रूप से कराई जाएगी तो News 18 की खबर का सर मुंगेर में बूत संख्या 141 पर मतदान एकबर फिर से शुरू हो चुका है इवियम में खराबी आई थी जिसकी वज़ह से वोटिंग में दिक्कत आ रही नवाबा में भी बूत नंबर 237 पर इवियम को ठीक करा लिया गया है यानि कि एकबर फिर से सुचार रूप से वोटिंग अब शुरू हो चुकी है तो ये बड़ी खबर आप तब पहुचा रहे है कई जगों से इवियम के खराब होनी की खबर हमारे पास आ रही है और हम परपल का अपडेट दर्शुकों तब पहुचा रहे है और यही वजह है कि पता सबसे पहले चल रहा है और अब नवादा में जिस बूत पर वोटिंग अभी शुरू नहीं वी थी बाहाँ शुरू हो चुकी है और साथी साथ हमारे साथ गेस पानल भी जुड़ा वह है जि सबसे पहले तो मैं बिहार की जनता से अपील करता हूँ कि वो जादा से जादा की संख्या में बाहर निकल करके आए और अपने मतदान का जो है अपने अधिकार का पड़ियोग करें और एक कि मुझे लगता है कि बिहार की जनता काफी जागरूख है लोगतंत्र को ले करके और राजनीती को ले करके तो निश्वित तोर पर मुझे पूरा विश्वास है कि बिहार की जनता रिकॉर्ड दर पे जो है इस बार मददान करेगी और एक रिकॉर्ड बनेगा बिहार से लोगों का मददान करने में देखिए जहां तक सवाल है कि आज का पर्थम चरंड का चुनाव शुरू हो गया है देश के 102 सीटों पे चुनाव हो रहा है बिहार के 4 सीटों पे चुनाव हो रहा है और यह जो चुनाव है यह नरेंदर मोदी जी के 10 साल के कारिकाल जो उनका रिपोर्ट काड है मोदी की जो गारंटी है उसको जेहन में लेकर के जंता अपने घरों से निकल रही है मतदान करने के लिए इस देश के जंता करूंगी क्या कुछ आपके महत्पूर मुद्दे हैं जो हम देख भी पा रहे हैं एक वार विनोर जी का रुक कर लेता है विनोर जी आभी जिस तरीके संख्य आप देख पा रहे हैं हमने सुभज तस्वीर भी दिखाई और भारी संक्या में महिला हो या पूरुष वोटर हो पहुँच रहे हैं कैसा लग रहा है इन तस्वीर को देखकर को देखिए सबसे पहले पास वापस लोटूंगी यह रजनी कान की तस्वीर हम दिखा दे रश यह दर्शाता है कि आपने अपना वोट कास्ट कर लिया है और अपना वोट कास्ट करने के साथी यह तस्वीर जो है वो शेयर कर रहे हैं अभी आप सुपरस्टार रशनी कान को देख रहे थे एक एक करके जितने वी वी आईपी जो लोग है वो भी पहुँच रहे हैं अप अब इस बुजर्ग महिला को देखे जो अभी चलने में सक्षम नहीं है लेकिन वो वीलचेर पर बैट कर वहाँ पहुचती है और अपना वोट कास्ट करती है इसी से आपको प्रेड़ना लेना है और सोचना है कि आपको भी मकदान किंद पर जाकर अपने वोट को कास्ट भारत के भविश्य को ताई करेगा और 10 साल में देश की आत्मा पर दिये गए जखम वोट का मरहम लगाकर लोगतंत्र मजबूत कीजिए राहुल गांदी की बाते हैं नफरत को हराकर महबत की दुकान खोलिए राहुल गांदी की वोट करनी की अपील इसमें भी उन्होंने चर्चित भी है कि वो कहते हैं कि नफरत को हराइए मौबत की दुकान खोलिए राहुल गांदी ने भी अब अपील कर दी है हमारी सायोगी शिप्राप बनी हुई है गेस्ट से बात कर रही है बेकुल लक्षमी और हम ये बड़ी खबर दर्शिकों को बता दे कि आज देखे अब राहुल गांदी की तरफ से सोचल मीरिया साइट एक्स पर पोस्ट करके अपील की गई है कि एक एक वोट भारत का निर्मान के लिए जरूरी है और दस साल में जो देश की आतना पर चोट पहुचा है उस पर आप मरहम लगाए साथी जो टाग लाइन बोलते हैं कि की संख्या नजर आ रही है मतदान किंद्रू पर उसे साफ है कि लोग भी बड़ी संख्या में इस बार मतदान करने के पहुच रहे हैं और अपने मत का अस्तमाल जो है वो ज़रूर करेंगे साथी साथ जितने भी वरस देता है वोन सभी ने अब लोगों से अपील करनी शु करने की बाद फिर से दोरा रहे हैं देखिए निश्ची तुप से राहूल गांधी जी लगातार मोहबत की चर्चा करते रहे हैं उसके लिए काम करते रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी उसी पर चल रही है और सबसे पहले मैं बधाई न्यूजे टीन को देना चाहता हूं आपक आपकी से सारी चीज़ों को दिखा रहे हैं और और देखिए लोक तंत्र की जन्लियर रही है और बदलाओ की भूमी रही है कोई भी आंदोलन बिहार से हई शुरुआ है और निश्छी तुरुप सभी चारों जो चुनाओ हो रहे हैं, चारों विधान सभा में, हमारा मानना प्रधान्मंत्री का सप्राप्धक कार जब उनका दिए का खाप्ट करेगी और बिहार में निश्ची त्रुपाई चिंपेलएं, आपने घरोओं से निकले से निकल चुकी खेए हमारे सप्राइब लिएक और भी बिल्कुल लक्ष्मी आप ये तस्वीर जमूई से दर्शकों को दिखा रहे हैं बिल्कुल देखें बहुत सांती पूर्वक वोटिंग प्रक्रिया चल रही है करें थी कि वहाई कौन से मुद्धे पर इस बार बहुत डाल रहा है लोग यह जाना बहुत दिल्चस्प है काम हो रहा है तो हो गया मगा वाई जाएगी जाएगी याने कि रास्टवाद ब््रस्ट इशारपीय से मुद्य है in रायरे नृप दे रहा हूं कि धरें अफ ड़िकता आज़रा हूं किकि दे रहा हूं अब यह नाम नहीं लेना है किस मुद्धे पर विकास चाहिए देश को सुड़क्षा चाहिए नागरिकों के सुड़क्षा चाहिए इसी मुदा पहम दे रहे हैं तो देखें सिप्रा आप समझ सकती हैं कि राष्टवाद विकास प्रस चाहर ये कुछ ऐसे बर्निंग मुद्धे हैं जो इस चुनाव में भी काफी हावी रहे हैं बिल्कुल आरें देगर कुछ और भी लोग वहाँ पर हो तो उनसे भी जड़ा बाचीत कीजिए उनसे भी जानिए क्या कुछ है सोच कर इस बार आए हैं जिसको लेकर वो ईवियम पर आज बटन दबाएंगे कि बिल्कुल सर किस मुद्धे पर बोट डालने पहुंचे आप लोग लोग विकाष के मुद्धे पर विक्षित भारत बनाने के मुद्धे पर विकाष के मुद्धे तो देखे सिप्रया बहुत दिल्चस्प है विकास के मुद्धे पहला गतार वोटिंग डाला जा रहा है और हम आपको और भी कुछ लोगों से बाचित करके दिखाते हैं और कई सारे लोग यहां पर जब पहुंचे तो उनसे जब हमने बाचित की तो उन्होंने काफी नहरें लगातार लोगों काने का सिलसीला तेज होता हिना और जैसे जैसे वक्त घुजरता जा रहा है ़ोगों की संहीं बढ़ती जाह रही दिखिए इस वाक्त आपको तसमीर दिखा ह्रहा है वह त्वक्त ठीक बाहर के तसमीर और देखे मैं वोट डाल देए जी डाल देए अब आपने में डाल दिया बहुत बहुत सुख़द दृसे होता है जब वोटिंग डालने के बाद जब लोग घर जब बाहर निकलते हैं इप उसे एक बार फिर से दिखाएगा जारे हमारे दर्सकों को भी नजा रहा है तो कौन को बत्ता युवाओं को रुजगार मीले सबसे बड़ी कि अपके लिए को से मेरे लिए वही है महलाओं के लिए विसेश मेला के लिए दिखे पैर पर यह लोग खड़े हो सके मैं महापर्व में दिल्ली से वोट देने आया हूं अपना अधिकार के प्रियोग करने बहुत सदेश के बात काया और और वहे बड़ा संदेश बिकार का प्रियोग करें और सफल और मजबूत राष्ट का निर्मान के लिए मेरा नम राकेश कुमार सिंग है तो राकेश जी के लिए सलिट बनता है जिपराज चुकि दिली से विसेष्ट कर मतलब बहुत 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 धन्यवाद और जाहिए आप अपने बोट डालिए सर तो देखें ये एक बड़ा मैसेज है अब बहतरीन मैसेज है लोग लगतार रहे हैं अपने मत का अस्तमाल करने के लिए और उन्होंने अपील भी कि है वोट डालने की देश में पहले चरण की वोटिंग को लेकर के अपील ग्रेमांत्य अमिच्छा के द्वारा और जाद से जादा संक्या में वोट करने की अपील की गई है एक-एक वोट की कीमत भी बताईए उन्होंने और आपके एक वोट में सुरक्षित विक्सित भारत बनाने की शक्ती है ये भी उन्होंने कहा है देश में पहले चरण की वोटिंग आज से शुरू हो चुकी है सुबह साथ बजे से ही वह से बा वोट की कीमत भी उन्होंने बताई है तो देखें तीव स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ये कौन-कौन सीट पर ब्यार में चुनाव होने हैं किन के किन के बीच मुकाबला होगा वो भी आपको दिखा रहे हैं गया में जीतन रामबान जी और खुमार सर जीत के बीच टककार इदर जमूई में अरुन भार्ति और अर्चुना रविदास के बीच में मुकाबला होगा तो देश में पहले चुर्ण की वोटिंग को लेकर के हमें अपील की गई है अविप शाह ने ये लोगों से अपील की है लोगसबाचुना रव को लेकर नवादा का लेक्टरेट के सभाकक्ष में एक इंटिगेटेड कंट्रोल रूम का निर्मान किया गया है और इसमें मीडिया मॉनिट्रिंग कंट्रोल रूम और वेब कास्टिंग पर नज़र रखी जा रही है कंट्रोल रूम में भी हर गतिविधी पर नजर के लिए नियू जेटीन का ही सहारा लिया जा रहा है तो डियम खुद वहाँ पर सुबे से ही डटे हुए है और हर बूत का जाइजा भी ले रहे हैं तो कंट्रोल रूम का जाइजा लिया है समवादाता अनिल विशाल में 924 बूतों की मॉनिटरिंग की जाएगी और इसके अलावा जो बूतों पर जो जितनी पतार की तो भी जो समस्या आएगी उस समस्या को इसी कंट्रोल रूम से की कॉल अटेंड किया जाएगा और जो विधान सवावाई जो है वो नंबर यहां पर अलॉट किया गया है और तीसरा जो एक मीडिया मॉनिटरिंग से जो है वो यहां पर बनाया गया है और जो सबसे आहम बात देखने को मिल रहा है कि न्यूज 18 का दबदवा यहां भी कायम है और यहां भी जैसा कि आप पर मुस्तायद है खुद यहां पर नवादा जिलादी कारी यहां पर मौजीड है और हर गती वीदियो पर वो प्यानी नजर रखते हुआ है हम उसे ज्यादा जानकारी लेते हैं सभी जगह पे मंदान की तैयारियां हम लोगे द्वारा कर ली गई है लगवग सब जगह पे मौक पोल भी स्कार्ट हो गया है और अभी एक्च्वल पोल की भी करवाई की जा रही है अभी तक कोई विपरीद सुचना हम लोग करा रहे हैं जिसका आप कंट्रोल लूम में भी देख सकते हैं रेगलर फीट्स आ रहे हैं इसके लिए अलग से कंट्रोल लूम भी बना है चुनाओ को लेके पहले से काफी जादा मिनत किया गया था और एक्ट्रोल टामिल जो है वो साथ बज़ गया है और वोटिंग की तरगरिया सुरू हो गया है अभी तक फिलाल कोई भी अप्रे या कोई इसी सुचनाओ नहीं आई है तो साथ बज़नी के बाद जो वोटिंग जो है वो इलाकों में सुरी हो गया है और इसी कंट्रोल रूम से जो है उनका जो मॉनिट्रिंग यहां से सुरू कर दिया गया है जो पूरे चिनाओ का यह कार करता रहेगा अनिले शाल यूज ज़टी नवागा तो आपने देखा कि किस तरीके से कंट्रोल रूम से पैनी न या मोहन बार्वत ने अपील करके सबसे अपील किया है कि वो जादा से जादा संख्या में पहुँचे मद्दान किंद पर और मद्दान जरूर करें और इसे बीच हम लगतार रश्यकों को तस्वीरे भी दिखा रहे हैं कि चार लोग से जो बिहार की है वहां पर क्या कुछ तस्वीरियां अभी तक देखने को मिल रही है जहां पर भारी संख्या में जो लोग है पहुच चुके हैं गर्मी का वक्त है ऐसे में धूप काफी तेज है तो लोग भी चार रहे हैं कि जल्दे जल्द वो सबसे पहले मद्दान किंद पर पहुँचे और वहां जाकर अपन कई सारे मुद्द हैं जिनने करों पहुचे हैं माय साथ संभात आता रवी तरहान एक बाद फिर से लाइफ जुड़े वे सीधे उनका रूप कर लेते हैं क्या कुछ आरवी अगर हम देखें इस बार तो जो लोग हैं उनसे दरा बात तरके ये भी समझने कोशिश कीजिए क और जो चुना होते हैं वो और जो लोखसबा की चुना है वो क्या उनमें अंतर भी उन्हें पता है किनकिन मुद्द्य हैं जिसे राश्य मुद्द्य अलग हो गया उनको पता है और उस पर ये वोट करने जा रहे हैं यह बिल्कुल और वोद गया कि जो तस्वीरे हैं हम तस्वीरों के साथ बात करते हैं और यह ज़रा देखिए कि यहां पर जब आप बूत्स में यहां से आप निकलेंगे तो किस कदर जो है यहां पर जो लोग हैं वो यहां पर पहुंचे हुए हैं वोट करने के लिए और यह अंदर की तस्वीर थी लेकिन वाकर बाहर में आपको दिखाया कि जो पंक्ती है वो किस कदर लंबी है जहां तक आपकी नजरे जाएंगी वहां तक आपको वोट करने के लिए खड़े हुए लोग मिलेंगे लेकिन जो लोग वोट करने के लिए यहां पर पहुंच रहा है जुक इस बाद जो लोकसावा का वोट हो रहा है और किन मुद्डो को लेकर के उसमें रस्ट्री मुद्डे भी आपके दिमाघ में हैं जो फ्ट्र इमुद्डी हैं यह तो चुकि के लोगसाब हों तो सबसे उपर है लेकिन अवह जो परिशिति बनी हुए यह पूरे देश में खासकर करो मुख मुद्धा भी होना चाहिए जो मेरे समझ से जो हमारी यह बेरोज़गारी है और मांगा यह यह दो चीज ना सिर्फ बिहार के लिए बरकि पूरे देश के लिए यह चिंता का भी सहा है कि हमारा बेरोजगार जब यह जो है अपना वोट डाल रहे हैं पर आप जब वोट डाल रहे हैं किन मुद्दों को लेकर कि अपने देश को दिखाते हैं कि हम क्या कर सकते हैं देश का फ्यूचर है तो हम देखाएंगे यही कि यही देखेंगे चुनाव को कि कौन सी सरकार अच्छा हमको फ्यूचर प्रवाइट कर रहा है तो देखें एक सजग यूवा जो है वो इस बात को लेकर करके तयार है कि कौन से हमारे तकदीर जो है तस्वीर जो है वो बदल सकता है और कैसे आप क्या करते हैं जी से अभी पढ़ाई करते हैं अच्छा तो जब वोट दिखाएं किन मुद बिरोजगारी हटे देश से और युवा को रोजगार मिले युवा को रोजगार मिले जे बिल्कुल और यह बड़े मुद्दे हैं हर युवा चाहता है कि उन्हें रोजगार मिले और जिस धंक से मुद्दे उनके साथ है तर आप क्या कहेंगे इन आज चुनाओ को लेकर कि कि अपने अधिकार का प्रियोग किन मुद्दों को लेकर के मुद्दा किसानों का है मुद्दा युवाओं का है तो यह देखिए तमाम जो लोग हैं यहाँ पे जो पहुचे हैं वो अपने-अपने जो सोछे वह बिल्कुल साफ है कि हमें किस तरह जो है अपना मताधिकार काप परियोग करना है और तमाम जो लोग हैं अपने मधर्दिकार का प्रोड़ कर लेते हैं संफाथ दाता आनन्द अम्रित आजगा तो देखिए देखिए एक बुझूद महिला है जो चलने में समर्थ है लेकिन फिर भी वोट डालने का उससा देखिए ठीक से बोल नहीं पाती है लेकिन वोट डा ला बढ़िया है लाउ का देख दोस्तर ना ले दे लएक अन्स अलेक अन्हित रहत अन्हित है अच्छा अमुत लब देखिए रास्तवाद के बारे में बहुत बहुत बढ़नी और क्या कहींगे अ कहां है है आउका का मिदे देख में लेकन बढ़िया से रहा थैंद रहत you ह तो देखिए बहुत दिल्चस्प बात बोली है कि पुरा देश अच्छा से रहे खुसाली से रहे बच्चे रोजगार कर ये महत्पून बात कहीं देखिए ठीक से बोल नहीं पाती है लेकिन फिर भी उन्होंने बड़ा संदेश देने कोशिस की है कि मेरा देश मजबूत हो द जिनगी को गुजार सके हैं तो ये बड़ा संदेश भी देगा ये बुजूर्ग महिला बिल्कुल बिल्कुल आरंबल यही उमंग यही उत्सा है और लोगतंत्र की यही खुबसूरत तस्वीर है जो हम दर्शकों तक पहुँचा रहे हैं आप देख पा रहे हैं कि एक बु वोट करने के लिए जो है वो मद्दान के इंदर पर पहुच रहे हैं और कहीं ना कहीं लोगों से अपील भी कर रहे हैं और यह तस्वीर जो है और इसे भी जुरू कर लेते हैं माई साथ लक्ष्मी जुड़ी भी है लक्ष्मी का उनके पास है इस वक्ति कुछ बड़ी देखिए आपको दिखाते हैं सबसे बड़ी कबार बड़ी कबार आप बतारेंगी पहले चोरण की वोटिंग को लेकर के अपील की गई है ज्यादा से ज्यादा संख्या में वोटिंग की अपील की गई और विशेशकर युवार साथियों से अपील की गई है आपको प्रते उनसे अपील की गई है और विक्सित भारत के लिए बेहद जरूरी है वोटिंग करना जेपी नडड़ा की अपील थी चले सयोगी शुप्रा हमाई सा तगादर बने हुई है बेकुल लक्षमी और इदाफिर से हम भी दर्शिकों से अपील कर रहे हैं और बार बार ये अपील क करता है कि आप जरूर अपने मद का इस्तमाल करने के लिए पहुँचे मदानकिंद पर जाए वहाँ अपना वोट कास्ट करें क्यूंकि आपका एक एक वोट बहुत ही महतपूर है और साथी साथ न्यूजईटीन आपसे ये भी कह रहा है कि अपना वोट कास्ट करने के लगतार बनी वी है इसके साथ आप भी जुड़िए अपनी सेलफी लीजे हमें अपनी सेलफी शेयर जरूर कीजे वो हम आपने टीवी स्टीन पर दिखाएंगे और लोगों को ये हम जाग रूप करेंगे कि वो मदान करने के लिए मदान किंद पर जरूर पहुँचे एक ए चाहे युबा हो बुजुर्ग हो या फिर महिला वोटर या पूरुष वोटर सभी काफी उत्साहित होकर बारी संक्या में मदान किंद पर पहुँच रहे हैं और नियुजेविन बिहार जारकन पर ये महा का विज लगतार जारी है यार उकर एक छोड़े से ब्रेक के लिए पाँच चार तीन दो और एक इसके साथ ही शुरू हो चुका है वोटिंग का सिलसला जैसा कि हमना को बताता कि साथ बैसे वोटिंग का सिलसला शुरू हो जाएगा और अलग अलग तस्वीरे भी निकल कर सामने आनी शुरू चाहेंगी और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहें दिखे किस तरीके से मतदान केंदर पर लोग पहुँच चुके हैं और इस वक्त की बड़ी ख़बर आको बता दे किस राज्य में 102 लोग समा की सीटों पर चुना हो रहा है बिहार में चार लोग समा की सीटों पर वोटिंग हो रही है जिसमें गया और अंगाबाद जमुई और नवादा में वोटिंग शुरू हो गई है तो बिहार में चार लोग समा की सीटों पर वोटिंग शुरू हो चुकी है साथी साथ देश के 21 राज्य के 102 लोग समा सीटों पर भी वोटिंग का सिलसला शुरू हो गया यानि लोग जो लंबी लाइन में कताब लड़ा कर खड़े है आब वोट करने के करके मदान किंद्र के अंदर पहुँच रहे है तो साथ बजे का वक्त रखा गया था और ठीक साथ बजे और इसी भी चात मता दे प्रदानमंदी नेंद्र मोदी ने ट्वीट किया है वोटिंग से पहले प्रिया मोदी ने अपील की है लोगों से वोट करने की अपील प्रदानमंदी नेंद्र मोदी ने की है जिसमें सोशल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट करके उन्होंने लिखा है कि आज अपने मत का इस्तमाल जो है वो जरूर करें तो वोटिंग से पहले पीयमोदी का सोशल मीडिया साइट एक्स पर पोस्ट भी आ चुका है जिसमें लोगों से वोट करने की अपील करें वोटिंग का नया रिकॉर्ड बनाने की अपील कर रहे हैं और साथी साथ जैसा कि अमना को बताया फर्स्ट टाइम वोटर जो पहली वार यूबा मतदान करने के लिए पहुँच रहे हैं उनसे अपील की गई है कि वो अपने मत का अधिकार का अस्तमाल जरूर करें और नया रिकॉर्ड बनाएं और इसी के साथ रुकर लिते हैं सहयोगी लक्ष्मी का जिनके पास इस वक्त की बड़ी ख़बर तो बिल्कुल वो समय आ चुका है जब वोटिंग शुरू हो चुकी है और लंबी लंबी लाइने आप लगातार देख रहे हैं हमारे संबाद दाता बूत केंदरों पर मौझूद हैं और वो आपको जो आपर जुनता वोट करनी के लिए पहुँची है उनकी लंबी कतारे दिखा रहे हैं और यही आज के दिन की खोबसूरती है जब लोग घर से बाहर निकलते हैं बूत के इंदर पर पहुँचते हैं और अपने वोट कास्त तर्माल करते हैं आज के दिन की सबसे खुबसूरत तस्वीरे नियूज 18 बिहार जॉरकन आपको दिखाएगा और आज वोटिंग शुरू हो चुकी है और धीरे धीरे जैसे जैसे समय बठता जाएगा वैसे वैसे आपको बताएगे कि वोटिंग प्रतीशत बहती जा रही है वो भी आपको आकड़े बताएगे और आपको हर जगा-जगा की तस्वीरे दिखाएगे कि कहां पर लोग जो है वोट पहुंच रहे हैं देखे लोग सबाच चुना और 2024 में पहले चुनण में 102 लोग सबाच सीटों पर चुना वोले जा रहे हैं और 21 राज़ में 102 सीटों पर वोटिंग तो ये बड़ी खबार और प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया एक्स पार ट्वीट करके लोगों से वोट करने की अपील की प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने वोटिंग का नया रेकॉर्ड बनाने की अपील आम जुनता से की है और फर्स टाइम वोटर से खास तोर पर प्रदान मंत परमी भी याँ पर मौझूद हैं देखिए पहले चलन के वोटिंग की तस्वीरें आप साफ सवर पर याँ देख सकते हैं और ये तस्वीर आज के दिन की सबसे अच्छी तस्वीर है और निउस 18 पर लगातारा कवरेज देखते रहें वोटिंग शुरू हो चुकी है और मतदान का उपयोग करने मतदान किंद पर जरूर जाएँ और याशे में देखिए यह कि और यह तस्वीर दिखा रहे ही हम महार भागत में एक वह कास्ट कर लिया है और अपना अपनी उगली वो दिखा रहे हैं जिसमें मतदान का वो चिन में क्योंकि देखे आज जब मतदान करते हैं और आपके जो उगली में वो ब्लू कलर की स्याही लगाई जाती है उसे यह होता है कि आपने अपने देश में लोकतंद्र के इसमा पर नहीं हिस्सा लिया ह और अपता नेता चुना है मौन बागबत की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जो वोट कास्ट कर चुके हैं देखे सबसे पहले वो बोट कास्ट करने के लिए पहुँचे पहले सिवाब पर मौजूदी होगी कि साथ बजे जैसे शुरू हुआ वोटिंग का सुसला सबसे प फुसर्गों महिलाए हो या फिर पुरुष मत दाता हो साथी साथ दीवी आपको दाता जो अपने मत दान के लिए आज अपने मत का उप्योग करने के लिए पहुँच रहे हैं तिकि लोग पंद्र के सबसे बड़े पर्व को अपने का हिस्सा बनते हुए साथी साथ पहले चरण के लिए जिन जिन लोगसवाज शित्रुप पर बोटिंग हो रही है वहाँ वहाँ लोग पहुच रहे हैं और इसलिए सब लोग उने मत दान करना चाहिए मत दान करना चाहिए आज सबसे परदा विप्तिगत कार्य में ने यह किया है कि मैंने मत दान किया है मत दान है अपना करता है अपना अधिकार सुटता है से हाथ नकार्या अपना जेश, सब हागे निर्दा रिकине है इस L हद परत्य कानी मत दान केल पाई जै संबल ठकी मत दार मत दाना काने अले बाइए अपना स passéले काम दे में केला उठे में बाद दने होल्त में मत दान के समिन हिघा है कंकरुन. अपील की है लोगों से देश की जनता से कि आज अपना अधिकार जरूर आप इसका अस्तमाल करें और मतदान करें साथी साथ हम आपको बियार की चार लोगसमा सीटों की तस्वीरे दिखा रहे हैं क्या कुछ वहाँ पर अभी चल रहा है और जो लोग है वो कैसे पहुँच रहे हैं हमाँ साथ संपाथ दाता रवी असनारायन गया से जुड़े में हैं एक बार उनका रुक कर लेते हैं रवी धीरे धीरे में देख पा रही हूँ कि लाइन बढ़ती ही चली जा रही है लोगों के पहुचने का सिल्सला भी शुरू है बोटिंग शुरू हो चुकी है वहाँ पर कितने लोगों ने तक मद्दान कर लिया जो बिल्कुल रही है एक तरह प्रदान मंत्री मोदी से लेकर के तमाम लोग ही अपील कर रहे हैं कि जादा से जादा मद्दान करें और उसकी एक सांदार तश्वीर जो है वो गया में बोध गया में देखने को मिल रही है बोध गया कि बोध संक्या 34 और 35 पर मैं मौझूद हूँ और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं प्रात्मिक बिद्याले मस्ती पूर है और यहाँ का पूरा जो प्रांगन है वो मद्दाताओं से भर गया है और यहाँ पर एक लंबी कतार जो है वो बाहर तक आपको दिखाई पड़ेगी और सब के हाथों में यह जो पहचान पत्र है और यह जो कतार है वो बताती है कि लोग तंतर कितना मजबूत है और लोग कितने उसाइथ है ज़रा कैमरा परसन से कहेंगे कि उज़रा महिलाओं के तस्वीरें जरा दिखाए यह जहां बहुत शाहिंदार है तमाम जो महिला है अपने छोटे छोटे बच्चो को गोद्में लिए हुए यहाँ पर पहुंची है और अपने मत का मदान यहाँ पर करने के लिए यहाँ पे पहुंच रहे हैं और तो सबसे बड़ी बात है कि स सबसे आगे कहें तीन पंक्ति यहां पर लगाईए लगी हुई है और तीन सब्से को बेहतर आपको तश्UL डिखाए गी एक पंक्ति जहां पर महिला सबसे पहले वोटर है एक की युवा है और ठीक तीछारी है जहां पेक बुजूर्ग जो है वो ख़़ा है तो जिन से उमीद है युवा है बुजूर्ग हो महिलाय हो तमाम जो लोग है वो सबसे आगे खड़े हैं यह सबसे विशेश बात है सबसे पहले वोटर आप बन रहे हैं सबसे पहला जी सर दूप की बज़े से सुबा में बोट दे के पहले वोट देने के खुशी कितनी है बहुत खुशी है सर इसे पहले वी वोट दिये थे जी सर पहले वी दिये थे और आज सबसे पहले वोट आप डाल रहे हैं आज सबसे पहले सर लेकिन पिछले बार पिछे हो गये थे लेकिन इस बार सोचा है कि इस बार पीछे नहीं हो चुकी है ज़रा उनसे बात चीत कीजिए कितना हुटसा है क्या सोच कर आई है आज कि देखें सिप्रा सबसे सुखत तस्वीर है कि नारी सक्टी जिसका जिक्र लगतार प्रधान कि अपने संबादों के दोरान किया करते हैं जब भी वह चुनावी सवा को संबोदित करते हैं तो वहां पर महिला सक्टी का जिकर जरूर करते हैं और वही महिला सक्टी जो है वह आज यहां पर पुरुस को पचारे हुए है महिला का जो कतार है और यह जो महिला के कतार है वह सिर्फ चुले चौके तक सिमित नहीं है बलकि वो सरकार को बनाने सरकार को बनलने और मजबूत सरकार लाने में भी अपनी भागदारी निभा रही है और पुरुसों से कहीं ज्यादा इनकी भागदारी जो है वो नजर आ रही है और यहीं वज़ाय सिक्ता की देख सकती है यह पर पुरुश की कतार जी वो बनि पर गयी है इन महिलाओं के जो कतार उसके सामने और सब्सकत सुखत तस्विर ही और है यहां पे जिसकी ऑफ को दिखाना चाएंगे और तसबिट हाते रहें एक बाहर से अब दिखे आप से गुज़र पहले एक फास्टाइव वोटर ने वोट डाला और महिला थी और उन्होंने वोट डालकर लोगों से अपील भी किये के बहुत पर पहुंची और देखे कुछ मिलाई भी हाँ पर पहुंची हुए है वोट डाल दिया अपने कैसा उस्ता लग और किस मुद्रे पर बोट डालने आये हैं आप किसी पार्टी नाम नहीं बताईगा कि जैसे सोक यह से बोट देना जरूरी है इसे बोट एक उसा भी होता है इसा लगता है कि पर जाए नागरिक है तो देरा जरूरी है अब आपको तस्वीर दिखा रहे हैं अब आप लाइन तो देखी सकते हैं और ठीक इसके बगल में एक और लाइन बना हुआ है जहां पर महिलाइन भी पहुंच रही है और अपना वोट डाल दीए दो बूत है एक बूत हमने उधर दिखाने कोसिस की एक इधर देदी बूत की माहिलाइन पूट म हिली भी प्net लेकला प्रशी को पीछे चोड़ने वाली है पिल्कुल आंगी मैरे बिल्कुल अब इस चाही भी नहीं है अब डिर्क्राइब करने के बाद ही कुछ काम करेंगे और भी एक माईला है आप सुबह में साड़े शे बजे पहुंच जिते लगता है कोई बोल दिया कि छे बजे से होगा गर्मी के दिन में हमां के फिन महाकाल के मंदिल के पास बैठा हुए थे गांटा से इंतजार कर रहा है तो पहले भोटे मार दे गर्मी है के दीन है या फिन के सब्सक्राइब काम में लग जाएंगे धूप हो जाएगा बिल्कुल तो अभी हमेबार उपकर रहेते हैं लक्ष्मी का लक्षी के दिन मार उस वक्त की बड़ी ख़बर है लक्ष्मी बिल्कुल देखे है वोटिंग शुरू हो चुकी है लंबी लाइने शुरू हो चुकी है और आपको बताते चले हैं कि जगे जुक드र पर वोट पढ़ने शुरू हो चुके हैं और जितने भी बड़े दिगर्श रिता हैं वो ट्वीट के जरीए और मेसेज के जरीए लोगों से अपील कर रहे हैं कि वो घर से बाहर निकलें और वोट डालें क्योंकि वोट डालना बेहत जरूरी है और अगर आप अपने वोट का स्थमाल करेंगे तभी आप सक्षम सरकार बनाने के लिए आप अपने अधिकार का स्थमाल कर पाएंगे तो आपका एक वोट एक वेक्ति एक वोट और उसका एक मोल बेहत मत्पून हो जाता है जब चुनाव वोरा होता है तो कुछ स्वीर आपको लगाता अधिका रहे हैं और शानवाज हुसान ने क्या कुछ का है वो भी आपको सुना देते हैं देश के अंदर पहले फेस का चुनाव है जो लोग भी घर में हैं जो आज वोटर है मैं उनसे अपील करता हूँ कि आईए बूत पर और वोट डालिए देश की तरक्की के लिए देश को मजबूत बनाने के लिए देश को 5 प्रियंट डॉलर क देश को विश्व गुरू बनाने के लिए अपने घर से निकलिए और वोट डालिए क्योंकि आपका वोट बहुत कीमत रखता है लोग चंत्र का पर्व है एक एक वोट आपको भारत को शक्ति प्रदान करेगा तो शरवाज उसेन को सुन रहे थे आप जिन्होंने लोगों से अपील की है वोट करने की और न्यूज जी टीम ब्यार जारकन भी आपसे लगतार अपील कर रहा है अपने घरों से निकलिए और मतदान के इंदर पर जाकर मत का अस्तमाद जरूर कीजे और जैसा कि अभी आम आपको तस्वीर भी दिखा रहे थे अलग-अलग लोग सबा सीटों की जिसमें आपने देखा आ कि जो बुज़ुर्ग वोटर है वो पौट चुके हैं सबसे पहले मतदान करने के लिए और वो जो अनुभूती होती है मतदान करने के बाद वो भी हमाँ साथ वो अपना एक अपील भी की ज़ा रही है लोग बाहर निकले घर से और वोट करें इधर चुराग पास्वान ने भी लोगों से वोट डालने की अपील की है क्या कुछ का है उन्होंने वो भी आपको सुनवा देते हैं आप सभी से यह अपील करता हूँ आज 19 अपरेल लोग सभा के चुराओं का पहले चरंग का मदान आज होने जा रहा है आप सब से आगरा करता हूँ घर से बाहर जाएं सब को लेकर जाएं तमाम रिष्टेदारों को तमाम अरोस परोस के सब लोग को लेकर जाएं और अपने मत का इस्तेमाल करें और लोग तंद्र को और मस्वूत बाना है कि दादी का नाम है कितना उमर नबे नबे साल और फिर भी बोर्ट डालने पहुंचे का करें बेकरें रुकें नहीं बहुत तो बहुत बड़ा संदेश भी आप दे रहे हैं कि नहीं चलने में दिक्कत हो रहा लगता है कि आई चली रेके चलते आप काप ही बहुत लोग है ओ लों को भी निकलने के लिए हम चल्व और चैकर आखलें हैं KAR रिखिए बहुत बहुत लोग तो तस्वीरे आप लगाता आप देख रहे हैं, अभी आपने दिखा कि एक बुजर्ग महिला में कितना उत्सा है, कितना जुनून है आज के दिन वोट डालने की, वो भी जानती है कि एक वोट का किया कितनी जादा मातपूर्ण है उनकी एक वोट, क्योंकि जनता ही है, वो आ आप ही हैं, जो किसी के सरताच सजा सकते हैं, तो किसी को गदी से उतार भी सकते हैं, इसलिए घर से बाहर निकल लिए और वोट डालिए, चोली सीधर लिए चलते हैं आपको हमारे सायोगी, शुपरा के बास बिलकुल लक्ष्मी, अभी हम तस्वीरे दर्शकों को दिखा रहे थे औरंगा बाती, अब उन्हे लिए चलते हैं गया, जहां समवा दाता रवेस नरानमा साथ जुड़े में हैं, वहां अभी क्या कुछ तस्वीरे निकल कर सामने आ रही हैं, वो हम दर्शकों को दिखाए जैसे कि आप बता भी रहते हैं कि बहुत बाई संक्या में जो लोग हैं पहुँच रहे हैं, तीन कतारे भी बनाई गई हैं, युवा अलग खड़े हैं, महिला अलग हैं, साथी साथ बुज़र को वहां पर अलग लाइन लगाई गई हैं, अभी वहां पर किस तरीके की सबीरें और जो लोग हैं, वो किन-किन मुद्दो को खास्तोर पर उठा रहे हैं, क्या हैं उनके मन में? यह बिल्कुल, देखें, तस्वीरों के साथ बात करते हैं, एक तो कि पूरा जो, आप देख सकते हैं, मद्द विद्याले का जो पूरा प्रांगन है, वो मद्दताओं से बिल्कुल खचा-खच भरा हुआ है, और यहां पर एक दंग से कहें, तो यहां पर खड़े होने की जगर नहीं बची है, मद्दाता इस कदर उत्साहित है यहां पर, आपको पूतादे कि बोध गया को, जो छेतर है, वो समवेदन शील है, 356 बूत जो है, वो समवेदन शील है, यहां पर शाम 4 बजे तक ही यहां पर वोल्टिंग होनी है, लेकिन समवेदन शीलता जो करता है कि उस पर जो जो जोश है वो कितना हावी है उसे कोई फरक नहीं पड़ता और इसलिए इतने जो बड़े संक्या में जो मद्दाता है बिल्कुल रावी यह बहुत ही अच्छी तस्वीरे हैं और लोग जो है वो अपने मत का अस्तमाल करने के लिए मद्दान केंद्र पर पहु पावजूद है और आम जनता से बात भी कर रहा है तो कि पब्लिक है सब जानती है लेकिन बड़े-बड़े देता जो है वो भी लोगों से वोट करने के अपील करें जमुई के दिर्बान के लिए वोट करें जादा से जादा लोग वोटिंग करने के लिए जाए और स्वास्त जमुई के लिए आपको वोटिंग करने जरूरी है आप जादा से जादा जादा लोग वोटिंग करने के लिए जाए आज 19 अपरेल लोग सवागे चुनाओं का पहले चरंग का मधदान आज होने जा रहा है आप सबसे आगरा कि लोगतन को मजबूती देने के जरूरी है जादा से जादा मधदान हो जितना ज्यादा मत प्रतिशत बड़ेगा लोगतन और हम लोगा उतना ही मजबूत उतना ही सशक्त होगा आप सबसे अगरा करता हूँ घर से बहार जाए तमाम रिष्देदारों को तमाम अडोस मडोस के सब लोगे लेकर जाए और अपने मत्का इस्तेमाल करें और लोग तंद्र को और मस्वत आना है तंद्र जो बिलकुल लाओं का जो उत्सा है वो तमाम बाते कहता है और इनसे जानना जरूरी है कि आकिर वो कौन से मुद्दे हैं जो जिसे ले करके आप भारी संख्या में यहां पर पहुंचे है आज जो वोट आप जालेंगी बटन दबाएंगी जी किन मुद्दों को ले करके है कि मुद्दे हैं विकास के मुद्दे हैं रोजगार के सबसे बड़े मुद्दे हैं और जो भी तमाम जो भी सिक्षा विभाग है और भी भाग है उनकी और कैसे वो अच्छे हो सके उनका डवलप्मेंट और कैसे अच्छा हो सके फैसलिटी कितना मिल सके होस्पिटल्स है तो यह यह देखे तमाम जो मुद्धे हैं वो सामने हैं जेहन में हैं माता जी कप से खड़े हैं कितने वर होगी अपकी प्यास और पाँ पाँच पचास और फाज पचब क्या कि इतने घंटोस अची वही सब गड़ी है लगी चेहरे आपने पर लेकर के आप यहां पर खड़ी है है अच्छा है तरफिकास के लिए एक बोड़ का बहुत महत्तम है इसलिए वोड़ देने के लिए आये हैं में जब आप वोड़ेंगी तो क्याक्या जेहन 42 इंद पर प्रफिक शुकर कीरा कि जितने वाले समस्या का समधान करें समधान करें समधान हो तो आप वोड़ देंगे तो समधान जरूर भावική तो कर रहे हैं और इसी उमेद्च रहे हुए किन मुद्दों को लेकर के आज आप खड़ी हैं? और वोटिंग भी शुरू हो चुकी है, लगातार लंबी लाइनों में भी लोग लगने शुरू हो चुके हैं, तो ऐसे में जमूर में इस वक्त लोग किस तरीके से वहाँ पर पहुँचे हैं? हमारा उतना ही दाइत वह उतनी ही बड़ी जिम्वारी है. है और जिस इलाके में मैं हूँ, उसकी तफ़ीर हमारे साथ कैमा परसुन से करता है कि यह देखिए, यह पहारों के बीच में यह इलाका है, यह मद्दान के इंदर जो है, वो बनाया गया है, और एक दोर था, जो यहां नकसल का प्रभाव था, काफी चरम पे था और इसको चुल है, चक्किया तक सिमित्ती, आज यहां करके सरकार को वोट काश्ट कर रही है, मजूद सरकार बनाने में अपनी भागिदारी दिखा रही है, और यही वद्दा है कि महिलाओं की कतार जो है, वो पूरसों को पचार रखा है, पूरस जो है, वो आपने कामकाश को छोड है, आपित आप बने लेगे, फिर अप्रेट लेगे, आपसे हमारे से योगी शिप्रा की ओर चलते हैं, उनके पास कुछ जानकारी है, शिप्रा, बिल्कुल लक्ष्मी और हर जगा हमने एक ही तस्वीर देखी, अभी तक जो हमने देखा है, उसमें हमने यही देखा है, कि जितनी भी महिला हैं, वो हर लोग समा शिप्रबर खास्तों कर बियार में, महिलाओं की संख्या काफी ज़्यादा देखने को मिल रही है, यानि इससे साफ है कि इस बार महिला वोटर काफी ज़्यादा जाग रुख है, और साथी साथ वो अपनी मुद्दे भी चुन कर आई रोज़ार को लेकर, विकास को लेकर, अपने शिप्र की समस्याओं को लेकर वो इस बार वोट करने जा रही है, अगर फ़र से रुख कर लेते हैं, लक्षमी का, उनके पास बड़ी खबर है तो बिल्कुल शिप्रा दिकेल, हमाई साथ संबाद दाता अमिद बने हुए हैं, और उसे पहले रुख करेंगे एक बड़ी खबर की और वियार की चार सीट पर वोटिंग जा रही है, और बीस मिनिट से जादा वोटिंग हो चुकी है, और वोटर्स में जमर दस उतसा रहे हैं, निउस एटीन पर वीस मिनिट से जादा की वोटिंग अब तक हो चुकी है, और वोटर्स में जबर दस उतसा देखने को मिल रहा है, क्योंकि वोटिंग शुरू होने से पहले ही लाइनों में आम जुनता पबलिक जो है, वो खाड़ी होनी शुरू हो चुकी थी, लोक्तंत के महापर्व का आज पहला दीन और पहले चरन का मद्दान जो है, वो शुरू हो चुका है, आपको हम दिखाना चाहेंगे, यह जमूई लोक्सवाच्चेत्र का बूस संख्या 189 है, और यहां देख सकते हैं कि सुरुच्चा के बीच में मद्दान हो रहे हैं, महि आपने बच्चे को लिखर के मद्दान करने यहां पहुंची है, तो यह यह तस्वीर देखे, एक, दो नहीं बलकि यहां पर दर जुन ओ, ऐसी माय है, जो अपने बच्चे को लिखर के यहां पर वोट्कास्ट करने आई है, तो हम इंव्हों बात भी करेंगे. तो देखिए आप यहां पर आई है बच्चा को लेकर के घर में खाना वाला बन गया है नए सर अभी नहीं बना है जा के बनाएंगे जा के बनाएंगे सरकार अच्छी चाहिए जो लोगों के चेरे पर मुश्कान बनाएं रखे कैसा सरकार चाहिए नाम मत बताईएगा अच्छा चाहिए काम करने ओना चाहिए अच्छा चाहिए चली तो अच्छा सरकार चाहिए अच्छी सरकार की सोच बचक लगा गया रखते हैं नीली से आई इनके नेल पॉलिस जो इनुने लगा रखा था उससे भी खुब्सूरत से आई यहां नजर आ रही है किस सोच के साथ आपने वोट किया है क्या सब्सक्राइब जी अमें तो आपने देखा असंवादातामित के रेपोर्ट जिसमें आपने महिलाओं की लंबी कतारे देखी दूद मुहें बच्चे को लेकर महिलाएं पहुची हुई है वोट करने के लिए तो आप सोची कि उनमें कितना उत्सा है और कितनी जादा उमंग है और सरकार चुनने के लिए वो कितनी जादा सजग है और अपने मदाधिकार को वो जानती है समझती है चले लिए चलते हैं सा चार सीटों पर वोटिंग जारी है सुभा से ही भारी संक्या में मगदाता जो है वो पहुच रहे हैं मगदान किन पर और वोट अपना कास्ट भी करें सबसे पहले वो तस्वीर नीजिटिन बियार जारकन पर आपको दिखा भी रहें साथी साथ आप हुमाए साथ अपना सेल्फी भी शेयर कर सकते हैं आप जैसे ही वोट कास्ट करें एक सेल्फी लीजिए और नीजिटिन बियार जारकन के साथ आप उसे शेयर कीजिए हम आपको वो तस्वीरे नीचे दिखा भी रहें जो भी आप देख भी पारे होंगे वोट्सेप नंबर भी आपके टीवी स्टीन पर फ्लाश कर रहा है जिस पर आप अपनी सेल्फी हमें वोट्सेप कर सकते हैं और वो हम दिखाएंगे और साथी साथ नीचे वे आप जारकर लगातार आपसे अपील कर रहा है कि अपना वोट कास्ट करने के लिए मदान की इंद पर आप जरूर पहुँचिए क्योंकि ये आपके लिए सबसे इंपोर्टेंट दिन है और आपका एक मत जो है पहले चरण के चुनाओ के लिए मत दाता जो है वोटिंग से वहाँ पर बूत केंदरों पर पहुच रहे हैं और अपना वोट डाल रहे है और आज की दिन जितनी तस्वीरे सामने आ रहे हैं वो भी आपको दिखा रहे हैं अपने पत्नी के साथ बोट डालने के लिए पहुचे मत दान केंदर पार पहुचे है कुमार सर्व जीत अपने पत्नी के साथ में इरिक्षा पर बैटकर वोट डालने के लिए पहुचे हैं ये बड़ी गबर है अब जो प्रत्याशी है वो भी वोट डालने के लिए पहुच रहे हैं तो इधर आज होड़ी प्रत्याशी गया में वोटिंग जारी है जितने प्रतियाश्टी थो वोट जाला नेहीक पहूंच रहeneca कि कुछ तस्वीरें और यहाँ पर मुकाबला बेहद ही करा देखने को मिल रहा है प्रत्याशी जो है वो कौन से प्रत्याशी को जीत मिलेगी यह आने वाले वक्त हम पता चुलेगा फ़लाल यहाँ पर जो मद्दाता है वो लाइनों में खड़े होका वो डाल रहे हैं माई सभी शिप्रा अलग अ पतार बनी हुई है बिल्कुल लक्षमी और देखी एक खूबसूरत तस्वीर हम लोगतंद्री के खूबसूरत तस्वीर दर्शकों को दिखा रहे हैं जिसमें आप देख पा रहे हैं कि कितना उत्सा मद्दाताओं में है चाहे बुज़ुर्ग वोटर हो या फिर महिला वो कुछ दे के बाद वोटिंग परसेंटेज आने भी शुरू हो जाएंगे हमारे साथ दानेश श्रीकवान बीजेपी की प्रवक्ता और कॉंग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ विलोग चर्मा लगतार बने वे हैं दानेश जी इस बार कई सारे मुद्दे हैं जनता के मन में जब अब हमारे नियूज इटिन समभाद दाता ग्राउंड जीरो पर मौजूद हैं बादचीत कर रहे हैं तो बता रहे हैं विकास के लिए रास निर्मान के लिए और रोजगार के लिए इस बार वोट किया जा रहा है और परमुख मुद्दा है कि उत्री विहार जो बार से गर्सित है उत्रे से उसके लिए प्रियास होते हैं थार्ड क्रॉप्स कहा जाता है रिडिफ देने का तो अभी आप जितन रामान जी को सुन रहे थे एंडिये प्रत्याशी जितन रामान जी दानिश जी मैं आपके पास एक बार वापस आती हूँ दर्शिकों को बता दें अभी हम बयान सुना रहे थे जितनरामान जी का इंडी के प्रत्याशी है गया लोगसभा सीट से अभी कुमार सरवजीत जो उनके मुकाबले में आप खड़े हैं आजडी प्रत्याशी उन्होंने वोट कास्ट कर लिया अपनी पत्नी के साथ गये थे अब जितनामान जी भी वोट कास्ट का निकले जो है जरूर जाएंगे वो तस्वीर भी दर्शे को दिखाएंगे दानेश जी आप अपनी बात कंप्लीट कीजे जी बिल्कुल नुशित तो पर मैं कह रहा था कि प्रधामंतरी का दस साल का जो कारेकाल है वो आजादी के बाद एक एतिहासिक कारेकाल रहा है क्योंकि जिस परकार से जो इस देश के अंदर जटिल समस्याई थी जो देश के विकास को बादा पहुचाती थी जो देश के सौहार्द और उसके जो माहौल ता उसको खराब करती थी उन सभी विशे को प्रधामंतरे में आड्रेस करते में उसका सालूशन निकाला देश के अंदर से जम्हो कश्मीर में धारती में 70 को अगर समात किया गया तो उसका सबसे जादा पून तरीके से प्रान पर तिष्ठा करा ले आता है और देश में जो है एक अच्छा महोल पाइदा होता है जो विकास की बाधार थी विकास के लिए उसको सवाप कर देया आता है ट्रिपल तलाग जैसे मुद्दे जो कभी कलपना नहीं कर सकते दे रादी वादी की सरकार में जिनको लेकर आप गए भी चुना प्रचार भी इसक के बीच लेकर गए हैं जिस पर भरोसा जनता जताएगी देखिए बिहार में जनता मुद्दा उठा रही है बिहार सुरूर से बिरोजगारी दर में सबसे आगे रहा है और आज सबसे बड़ा बिरोजगारी का हब बन गया है तो बिहार के लोग चाहते हैं कि हमें रोजगा के हो गए थे हजार के हो गए तो निश्ची तुरुप से इसी तरह से सभी चीजों के दाम आस्मान चुह रहे हैं गरीब क्या करें तो सबसे बड़ा बर्ग है भोटर गरीबों का इसलिए गरीब चाहते हैं कि हमें मुक्ति दिलाते लेकिन यह संभव नहीं हुआ दस सालों में भी संभव नहीं हो पाया अश्चरजनक बात है मुद्य गिनारे हैं इसमें कोई बड़ी बात नहीं की कुछ काम किया ठीक है तो सब्सक्राइब लेकिन जनता को क्या फायदा हुआ राम मंदिर बना जनता को क्या फायदा हुआ क्या उनकी भुख मरी समाथ हो जनता नहीं कर रहे हैं आप नहीं चाहते हैं कि गरिभी दूर हो मंगाई दूर हो हर ब्यक्ति को रोजगार मिले तो इस पर चर्चा होनी चाहिए ना तो बिहार के लोग इन मुद्दों को उठा रहे हैं और निश्ची तुरुप से मुद्दे के कारण भी रहें और देखन पत्रकार भी रंजन हमाई साथ जुड़े वे हैं रुप कर लेते हैं जेन जिग्यासु जी आपका अभी आपके ही प्रत्याशी जो है कुमार सरवजीत वोट कास्ट करके आए और उन्हें कहा कि बहुत जनता का समर्थन जो है वो मिल रहा है इन चार लोग सबा सीटों को ल जाहत जेने के लिए अपने सभी मंत्रियों को उतरदाई तो बोट के साथ लगाया जनता उस पर जरूर महर लगाएगी और सरवजीत जी तो क्रिशी मंत्री रहे हैं और हम लोगों ने इस अखिल भारतिय चुनाव में लोगों के बीच वाइदा किया एक हम स्वामिनातन कम पुरानी पिंसन स्कीम को लागू करेंगे किसानों के बच्चे ही जो सीमा पर जवान के रूप में तैनात होते हैं उनकी अस्थाई बहाली खिर से हो सके और अगनीवीर स्कीम को रद्द करके उनके साथ जो भरी जवानी में खिलवार ये सरकार कर रही है उस प्रूर जैन जी आप हमारे साथ जुड़े लेगे हमारे साथ वरिष्ट पत्रकार अभी रंजन जी भी जुड़े वे हैं अभी रंजन जी सुभा से वोटिंग का सिलसुला जो है वो खास्तर पर बैयार में चार लोग सबा सीटों पर देखने को मिल रहा है और उचसा काफी जादा हम द प्रतिशत तक मत्रान पहुचना चाहिए सौ प्रतिशत नहीं पहुच सके कमसे कमसी पर चासी परतिशत तो होना चाहिए अगर सो में केवन साथ लोग मत्रान करेंगे तो जाहिर सी बात है कि चालिस लोगों का जो पक्ष है वो चुनाव में परिलक्षित नहीं हो पाता है तो ये लोगतंत को मजबूत करने के लिए नागरिकों को भी समझना चाहिए और इतने भी स्टेकोलर्स हैं उनकों इस बात को समझना चाहिए कि जादा से जादा लोगों को शामिल करें किस तरह से शामिल करेंगे बिहार जैसे राज्यों में मत्रान का प्रतिशत कमरा में का एक और बहुत बड़ा कारण है जिसके लिए बिहार की राजनितिक दलो और पिछले 30 साल की सर्कारों की सिम्हदारी बनती है और ऐसे कितने सारे लोग हैं, मजदूर, तरह-तरह की नौपरी करने वाले, विद्यार्थी, तरह-तरह के लोग हैं, जो बिहार से बाहर रहते हैं, और उनकी सर्चा बहुत बड़ी है, चलिए अपरचल जी आगे बास वापस लोटूंगी और इस चर्चा को मागे बढ़ाएं की जाच भी कर रहे हैं, कई गारियों को जब्त भी किया गया है, जाइजा लिया है न्यूज 18 समबादाता संजे कुमार में तुम्हें ये कारवाई चल रहे हैं, किस तरीके से आप लोग जाच कर रहे हैं, आज जो चुनाव है, उसके मद्दे नजर जो है, हम लोग इस वहाँ पर आने जाने वले बाहलों का संध्यात्मक बस्तुवों को चेक कर रहे हैं, और ऐसे ही आज जो है पब्लिक केरियर को नहीं चलना है, लेकिन जो अमर्जनसी गारी है, जो चल रही है, उनको भी हम लोग सखन चेकिंग कर रहे हैं, तो किस तरीके से अब तक क्या फैंग दिश रही हैं, अभी तक जो है कि जो कुछ गारियां है, जो कि जबत किये हैं, जो बिडाउट हेलमेट हैं, या अना बश जा रहे हैं, जो बोर्ड देले जाते हैं, उनको हम लोग सवच्छ जाने देते हैं, बट उसको नियम पालन करके ही जाएं, लोग से क्या अपील कर रहे हैं, लोग जो इंस्ट्रक्शन्स हैं, उसको फॉलो करने चुनाव आयोग ने आज की तारीक के लिए, कई तरह के उनकी भी जाच की जा रही है, और हम सब का दाईत है कि हम प्रसासन को सहयोग करें, और सहयोग करके ही हम पूरे दिन जो मदान की प्रक्रिया है, उसमें अपना महत्वपून योगदान दे सकते हैं, क्या मैं परसन अजय दूबे के साथ, संजे कुमार, नुजेटीन, नवा डालने की अपील भी लोगों से कर रहे हैं, कई जगों पर एवियम के खराब होनी की खबरे भी सामने आई, हमने खबर दिखाई, उसके बाद फिर विवस्ता ठीक भी की गई, और इसी तरीके से ये महा कवरेज आप देख रही है, हमारे सायूगी, शुपरा के पास भी चल और बहाँ पर मौझूद होकर अपने मद्दान की प्रक्रिया में हिस्सा ले रहे हैं, अपनी बारी का इंतजार भी कर रहे हैं, हमारे साथ गेस्ट लगातार बने वे हैं, जिन से हम एक एकर केस पर बातचीत भी कर रहे हैं, जाहिर सी बात है, इन लोगों की भी धड़कने पेस जरूर होंगी, क्योंकि आज जनता जो है, वो बोड के जरिये अपना नेता चुनने जा रहे हैं, दानेश जी, जिस तरीके से हमने देखा कि प्रधान मंती नैंद्र मूदी, गरी मंतरी अमिट्शा हो गए, रक्षा मंतरी राजनात सिंग जो थे, वो भी बिहार दोरे पर पहुँचे और उन्होंने चुना प्रचार किया, क्या लगता है, जो करी महनत आप लोगों ने की है, तो ये चार लोग सबाकी सीटे, पिछली बार की तरह इस बार भी आप लोग को मिल जाएगी ने बता सकता हो यहाँ पर कि दस साल के मोदी जी के कारेकाल में, अगर सोचाले दिया गिया पूरे देश की अंदर, तो उसका सबसे आदा साइदा जो हमारे घरीब दलित पिछले आती, पिछले समाज के लोगे, उनको दिया गया, अगर आवास बना के दिया गया, जिनके के लिए जो किسان है, उनको जो जो है, राशी देने का काम किया गया है, जन्धन योजरा के माद्यम से कौर्ट खोलने का काम किया गया है, यहली जो लोग के लि french कारे हो सकते हैं, आपको पंच लाग तक के लाश की भीमा दी गई है, उसके राशी दी गई है, कि एगर करदाने 29 कर रही हो है कि सब्सक्राइबिंग को百च चैनल काम है फिरन व्विक्यों करने 3 सब्सक्राइब गाने 2 काम ही नहीं किया है दानिश इक्बार जी अब इसका जवाब दीजिए विनुद जी कि उनके साथी के लोग रामविलास पासवान जैसे वरिश देता को की पतली को गाली के रहे हैं दानिशी मेरी सायोगी लक्ष्मी या तक मेरी वारवार है जो पूशा जा रही है सिप्रा जी हमारा एक ही प्रस्ट है कॉंग्रेस पार्टी ने कुछ नहीं किया तो सतर साल में चार सो गैस का दाम किया पेट्रोल का दाम साथ रुपिया किया सतर बर्स लगे लेकिन भाजपा ने दस साल में सिधे दूगना कर दिया तीगना कर दिया गैस का दाम यही है विकास क्या यही है सारी चीजु की दाम दूगने तीगने दस बर्चों में हो गये कैसा विकास आपने किया आज प्रधान मंत्री जी दावे के साथ कहते है कि 80 कडोर लोको हमने कटोरा थामा दिया यह विकास है क्या किसी राश्ट के हमारे अधर्नी परधान मंत्री थे बाजपः जी आपके सबूर देखिए प्रदस्चन आप प्रधान घुव का देक्टे के हैं अांक्र है मारे पास प्रदस्टा क्यों पिछली बार करने इस बार काकलन कीज़े ना उसको आप उन्म आपके सब्सक्राइब हमारे साथ ही न कि अधर कि राजनीति करते हैं हिंदू मुस्लिम की राजनीति के नहीं करते हैं हम सब्सक्राइब करते हैं लेकिन आडमबर नहीं करते हैं चारो संक्राइब करते हैं हुएं अपने धर्म करुणि का सुर्व्सक्राइब करते हैं हमारे या दर्म करते हैं हमारे प्रदान मुत्री खुद इतनी बार ब्यार आगे चुना प्रचार करने के लिए लेकिन आप लोगी तरफ से उतना बहुत जादा एक्टिवनेस दिखी नहीं अधिन मानते हैं कि हमारे पास उतने संसाधर नहीं है हमने कई जो रिमोट एरियाज हैं वहाँ अगर स्वास्त के अंदर नहीं नई आई टी पॉलिसी नहीं याद है जब स्वास्त मंत्री बने थी ते जैसे यादर तो मिशन सिक्स्टी उन्होंने चलाया था और वो साथ दिनों के अंदर उनने कहा था कि एकदम विवस्ता बिल्कुल साही हो जाएगी सारे अस्पिताल सुधा एकदम वहाँ पे विवस्ता टंच रहेगी लेकिन ऐसा कुछ देखने को भी नहीं मिला लेकिन जहां तक प्रदर्शन की बात आप कह रही है तो इस बार के चुनाओं में भाजपा 200 से नीचे जा रही है हम लोग सरकार बनाने जा रहे हैं हम पर लोग भरोसा कर रहे हैं काम गया सिलिंडर को 500 रुपीय में देंगे इस देश की जनता को हम पुरानी पिंसन स्कीम लागू करके लोगों को राहत देंगे जो सरकारी कर्मिकारी हमने तो इस बार देखना होगा कि आप लोग जो भी इस बार बादे जनता से कर रहे हैं उन बादों पर इस बार कितना भरोसा जनता आप पर करती है ये आने वाला वक्त ही बताएगा तो बेकी बाद एक बाद फिर से आप सबीका स्वागत है नियू जीटिंग बेहार जारकन के इस महा कवरेज में जिसमें हम आपको आज चल रही वोटिंग के बारे में पल पल का अपडेट दे रहे है पहले चलन के मतदान में आज देखें बेहार की चार लोग सबाद सीट इस में गलत ऊर्फिंग के इस चल रहे च怕 से बेहार की राधा है उद बेहार को आपको आज चलन के में पल का बारे में गलत आपको आपन के उल्ट देखें लग affirm हाब इस आपर मने खराब होनी की खबार बूत संक्या 337 पार इवियम खराब हुई है आपको बता दें कि साथ बज़े से वोटिंग शुरू हुई थी और आप बजने वाले लगबग एक घंटे का समय और एक घंटे के अंदर ही देखें इवियम खराब होनी की सबार जो है वो सामने आ रही है जाता जानकारी देंगे समबाद आता अनिल विशार अमारे साथ जुड़ रहे है नवादा से अनिल एवियम खराब होनी की खबर सामने आ रही है पूरी जानकारी दीजे जी देखें ये रजोली विदान का बता ये उर्वास नभावित इलाका है तवईया काल पंचाइस क एक और इलागा है उसका भी कंफरनेक्टर नहीं हो सका है क्योंकि उस लाके पर अभी ये पहली रिपोस आई है कि यहां पे इवियम खराब है और अभी तक्वां पे वोटिंग शुरू होने के लगों एक बहुता है हाला कि अधिकारी उससे जड़ ज़ड़ करने में अधिकारी कब तक जो यहां पर इवियम खराब हुई है वो ठीक हो पाएगी जी यहां पे जो चुनाव कर्मी जो मौदूस है उन्होंने अपने वरिया दिकारी उसकी सुषना देनी है और लगतार उसके ट्रैक कर रहे हैं और जो पेर में जो एप्डेट आपसे लेंगे फिलाल आपको बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियों के लिए सायोगी शिप्र हमारे साथ लगतार बनी हुई है बिलकुल लक्षमी दिखेगे का अपडेट भी हम दर्शकों को सबसे पहले बता रहे हैं और ये भी बता रहे हैं कि कहां कहां क्या कुछ गरबड़ी सामने आ रही है और जैसा कि हमने आपको बता है कि निउस इडिन ब्यार जारखन पर ही नज़र रखी जा रही है चाहिए अधिकारी हो नेता हो या फिर लोग हो वो सभी निउस इडिन ब्यार जारखन को अभी देख भी पार है और उसी से अपडेट भी ले रहे हैं इसलिए सबसे पहले हम अपडेट आपको पहुंचा रहे हैं साथी साथ हम उन लोकसभास शित समभाद दाता निउस इडिन समभाद दाता अरंद अम्रिद राज हमां साथ जुड़े हैं एक बाद फिर से उनका रुक कर लेते हैं आरंद औरंगा बात में हैं मौजूद है आरंद अभी क्या कुछ वहाँ आप देख पार है कि देखिए दो तस्वीर आपने दिखाई ज और हम आपको पर्षय करा देते हैं एक बुजूर्ग माता जी है इनकी बेटी और इनके बहु तो आप समझे तस्वीर कितना दिल्चस्प है सबसे पहले सुर्वात बहु से ही कर लेते हैं नाम क्या है मैं अनन्या सिंग आप रहने वाली कहां की हैं मैं रहने वाली औरंगा जी औरंगाबाद में पहली बार तो देखे सिप्रा यूपी की बहुएं और अंगाबद की बहुएं और इनोंने बिहार में पहली बार अपना वोट डाला है तो आप समझे इनके लिए कितना मातपुन पाला है कैसा लग रहा है अनुवा पहले बताई आप बहुत ही गरव बढ़ी है ट्रें स्रापिजस बढ़े हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है कि पिछले दस साल में यहां बहुत अच्छे कारे हुए मतलब आपके लिए प्रात्मिक्ता विकास है विकास जैचरी आपका नाम क्या हुआ है कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है जो अभी आप टीवी सीन पर फ्लाश करते हैं गया संबद दाता रवी अस तरा हैं असाग में रवी आपके पीछे में देख पारी हुर महिनाओ की कतार जो बढ़ती चली जा रही है अगर यहां गया में देखे तो और आप लोगों को ये भी बताएं कि वो मैं साथ सेल्फी भी शेयर करें कि हम में दर्शिकों को दिखा भी रहें लेकिन जो जोश है वह तापमान परभारी है और बड़े संक्या में जो महिला है वह यहां पर पहुंची है अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए और यहां पर कुछ वैसे वोटर्स भी है जो चाहिए पहली बार वोट डालने के लिए पहुंची आप पहली बार वोट KITNA हो चाहिए कैसा महसूस कर दो बहुत अच्छा महसूस हो रहा हूँ हमारा जो राइट है तो हमें और अच्छा लग रहा है कि अपना अपना ये वोट यूज करें और सही आडमी को वोट डे जो हमारा development और हमारे बारे में सोचे हैं तो बहुत अच्छा आई हैं जी नहीं हमारे ममी आई है एप हमारे खर के सब सबसेदत अपैं ममी तो ममी आई है तो ममी कहां वोट देना इसे लेकर कर दवाब तो नहीं बना रहे हैं जी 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 कोई दबाव नहीं है पहली बार आपके वेलिटी वोट दे रही है यह बहुत खुश है जी आप कैसा मुश्श कर रहे हैं हम एक खुश है है यहां पे दिखें जब युवा छेरा जब यूच जब यह कहें कि हम उन बातों को लेकर करे दे रहे है जो युवा के बा अब लोग अपने बारी का इनतिजार कर रही है सेब आफ के? लुट कर देने के लिए इनतिजार कर रहे हैं皆さん की बातों को लेकर लेकर वोट दे रहे हैं आपके यहां पर क्या चाहये? देश को विकास चाह tunnels है महंङाई काम करना चाहिएं से जिकशित होना चाहिए साथ, बच्चे क्या करते हैं आपके। बच्चे प्ढ़ाई कर रहा से बीकर रहा से, जी महिलाएं बिल्कुल सजग है करें कि जो देश का विकास हो रास्ट का विकास हो और जो लोग हैं और जो पहली बार मोर्टल डाल रहाए है उस पे भी जवरदस उत्सा यहाँ पर देखने के मिलता है और यह एक लंबी कतार जो है वो यहाँ पर ज़रा देखे कि पूरे परिवार के साथ भी जो लोग यहाँ पर चीके ठीके रभी आप मैं सब बने रहे हैं मैं आपकी पास वापस भी लोटूंगी और यह तस्वीर जो है वो खाफी सुखत तस्वीर है लोकतंतर की खुबसूर रण की चुनाव आज हो रहे हैं और आपको बताते चलें कि बिहार के रण में दिगज उतर चुके हैं 24 अप्रेल को पियमोदी की सभा होनी है फार्बेस गंच और दर्बंगा में यह सभा होगी और इसके बाद 21 अप्रेल को भागलपूर में अमित शाह ज्रियमंत्री अमि 26 अप्रों को पियमोदी की यहाँ पर जन सभा होगी फार्बेस गंच और दर्बंगा में यह सभा होगी आइस बीची रुख करनेते एक और बड़ी कबर की और एक बड़ी ज्वानकारी सामने निकल करा रही है मुंगेर के चमपा चक में इवियम खराब की खबार अब तक वाँ पर वोटिंग शुरू नहीं हो पाई है जमूई लोग सभाग शित्र में है चमपा चक यह बड़ी कबार शेकपुरा में बूत नंबर 68 पर देर से वोटिंग शुरू होई है और आपको बता दे चले हैं मुंगेर के चमपा चक में इवियम खराब की खबार सामने आ इसके बाद शेकपुरा में बूत नंबर 68 पर देर से वोटिंग हुई इवियम में खराबी की वजह से तकनिकी कारणों की वजह से देरी होई है जादा जौनकारी देंगे समबाद दाता अमारे साथ जुड़ रहे हैं आरुन अमारे साथ जुड़ रहे है आरुन क्या यहा अब तो कवाज मिल पारी है और उनके पास आवाज नहीं पहुंच पारी है लेकिन आपको बता देगे घंटे होने वाले हैं हो चुके हैं लगबाग वोटिंग शुरू होने के लेकिन इसके बावजूद कुछ जगों पर वोटिंग शुरू नहीं हो पाई अब तक EVM खराब बने होई हैं लक्षमी आप बड़ी ख़बर दर्शिकों तक पहुचा रही है और जैसा कि हमने बताया था कि न्यूज इटिन ब्यार जारकन पर हम पलपल का अपडेट सबसे पहले पहुचाते रहेंगे तस्वीरे हम दिखा रहे हैं तो साथी साथ हमाई साथ कुछ का और अमित हमाई साथ बने वे हैं लगतार जो तस्वीरे दिखा भी रहें जमुई लोगसभाज शेतर पर क्या कुछ तस्वीर अभी सामने आ पा रही है जैसे कि हमने दिखाया कि महिलाए जो है वो काफी जादा संख्याय पहुची हैं मैं गेस्ट के पास जाओं उससे प पर क्या कुछ मुद्दे उनके मन में अभी हैं और क्या उनके लिए राजी के मुद्दे जादा जरूरी है या रास्टी मुद्दे जादा जरूरी है बिल्कुल देखे मैं इस वक्त मुद्द हूँ ये मरतान केंद संख्या जमुई का बरहट का जो नकसल का गर माना जाता है यहां पर जो है बरतान केंद संख्या 176, 177 है और यहां पर जो यूवा वोटर है वो भी लंबी कातार है उनकी महिलाओं की विकातार जो है वो बड़ी है और कहीं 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 कह सकते हैं क्याद लोक्तंत के महापर में हर कोई अपने भागीदारी जो है वो सुनिशित करना चाहता है और यहीं वज़ा है कि यहां पर लंबी कातार जो है वो नजर आ रही है आप वोट करने आए हैं किस पार्टी को या किस पर्तियासी को ने रहे यह मत बताईएगा किन मुद्द जो हुआ है नौकरी सरकार कैसा चाहिए विकास उना चाहिए और क्या चाहिए विकास होना चाहिए और का सोना चाहिए नहरा neighbour trapped लिए यहां देखिए और भी लोग है इनसी बास करते हैं बाबा आप किन मुद्धों के लिख करने आए बताईए गास के मुद्धा जो है वो सबसे ऊपर है और यहां पर उन्हीं उसी मुद्धे को लिकर करके जो चाहे वो महिला वोटर हो पुरूस बोटर हो सबी जो है वोट करने हम तस्वीर लगातार दर्शुकों तक पहुचा भी रहे हैं और जैसे कि हम दर्शुकों को बता दे कि जितने भी बुज़ूर्ग वोटर हैं चाहे महिला हो या कोई भी हो सब पहुच रहे हैं हमारे सब बढ़े रहे हैं इसे बीच उतर बच चुका है बड़ी खबर आ इवियम को ठीक कराए गया है आप फिर से वोटिंग सुचार रूप से कराई जाएगी तो न्यूज 18 की खबर का सार मुंगेर बूत संक्या एक सुचार वन पार मददान एक बड़ फिर से शुरू हो चुका है इवियम में खराबी आई थी जिसकी बज़़ से वोटिंग मे दिक्कत आ रही थी नवादा में भी बूत नंबर 237 पर इवियम को ठीक करा लिया गया है यानि कि एक बड़ फिर से सुचार रूप से वोटिंग अब शुरू हो चुकी है तो ये बड़ी खबर आप सक पहुचा रहे है कई जगों से इवियम के खराब होनी की खबर हमारे पास आ रही है और हम उस खबरों को लगातार दिखा भी रहे हैं तो ऐसे में न्यूस एजिन के खबर का असर हुआ है मुंगेर में बूत संक्या 114 पर अब एक बड़ फिर से मतदान को शुरू किया गया है लगतार माईल सयोगी शिपरा बनी हुई है बिलकुल लक्ष्मी अब नवादा में जिस बूत पर वोटिंग अभी शुरू नहीं वी थी बहाँ शुरू हो चुकी है और साथी साथ हमाई साथ गेस पैनल भी जुड़ा वह है जिसमें हमने आपका परिचे भी कराया हमाई साथ बीजेपी के प्रवक्ता दाने शिकवाल जी जुड़े वह है सबसे पहले दाने शिकवाल जी आपके पास आते वे काउंटडाउन शुरू हो चुका है पहले चैनल की वोटिंग आज शुरू हो चुकी है क्या लग रहा है क्या उम्मीद है सबसे पहले तो मैं बिहार की जनता से अपील करता हूँ कि वो जादा से ज्यादा की संख्या में बाहर निकल करके आए और अपने मतदान का जो है अपने अधिकार का जो है पडियोग करें और एक कि मुझे लगता है कि बिहार की जनता काफी जागरूख है लोगतंत्र को ले करके और राजनीती को ले करके तो निश्वित तोर पर मुझे पूरा विश्वास है कि बिहार की जनता रिकॉर्ड दर पे जो है इस बार मददान करेगी और एक रिकॉर्ड बनेगा बिहार से लोगों का मददान करने में देखिए जहां तक सवाल है कि आज का पर्थम चरंड का चुनाव शुरू हो गया है देश के 102 सीटों पे चुनाव हो रहा है बिहार के 4 सीटों पे चुनाव हो रहा है और यह जो चुनाव है यह नरेंदर मोदी जी के 10 साल के कारिकाल जो उनका रिपोर्ट कार्ड है मोदी की जो गारंटी है उसको जहन में लेकर के जंता अपने घरों से निकल रही है मतदान करने के लिए इस देश के जंता करूंगी कि या कुछ आपके महत्पूर मुद्दे हैं जो हम देख भी पा रहे हैं एक बार विनोच जी का रुक कर लेता है विनोच जी आभी जिस तरीके संख करने के लिए पहुंचे थे और अपने उंगली पर उनकी स्याही लगी है वह दिखाते वे यह तस्वीर जो है उनकी सामने आई है जो हम दिखा भी रहे हैं और आप बता दे यही जो ब्लू स्याही की तस्वीर है यह दर्शाता है कि आपने अपना वोट कास्ट कर लिया है और अपना वोट कास्ट करने के साथी ये तस्वीर जो है वो शेयर कर रहे हैं अभी आप सुपरस्टार रशनी कान्थ को देख रहे थे एक एक करके जितने वी वी आईपी जो लोग है वो भी पहुंच रहे हैं अपना वोट कास्ट कर रहे हैं हम न्यूज इन ब्यार जारकन लगतार दर्शिकों से अपील भी कर रहा है, लोगों से अपील कर रहा है कि आप भारी संक्या में मददान के इंदर पर पहुंचें और वहां जाकर अपना वोट जरूर कास्ट करें, आप इस बुजर्ग महिला को देखें, जो अभी चलने में सक्षम नहीं है, लेकिन वो वी तो बिल्कुल अब रहूल गांदी ने भी अपील की है लोगों से, पहले चोरण की वोटिंग के लिए अपील एक एक वोट भारत के भविश्य को ताई करेगा, और दस साल में देश की आत्मा पर दिये गए जख्म, वोट का मरहम लगा कर लोगतंत्र मजबूत कीजिए, य इसमें भी उन्होंने रिखा है कि वोट का मरहम लगा कर लोगतंत्र को मजबूत कीजिए, नफरत को हरा कर मोहबत की दुकान खोलिए, और उनकी ये लाइन बहुत ज़ादा चर्चित भी है कि वो कहते हैं कि नफरत को हराईए, मोहबत की दुकान खोलिए, तो राहूल गां कि एक एक वोट भारत का निर्मान के लिए ज़रूरी है, और दस साल में जो देश की आत्मा पर चोट पहुचा है, उस पर आप मरहम लगाए है, साथी जो टाग लाइन बोलता है कि मोहबत की दुकान खोलिए, तो एक बाद फिर से पोस्ट करके उन्होंने लोगों से अपी मतदान करने के पहुच रहे हैं और अपने मत का अस्तमाल जो है वो ज़रूर करेंगे, साथी साथ जितने भी वरस देता हैं, उन्हों सभी ने अब लोगों से अपील करनी शुरूर भी कर दिया, अभी आप राहूल गांधी का हम आपको ये सोचल मीडिया साइट एक्सपर पोस्ट है, वो दिखा रहे थे, हमाए साथ कॉंग्रेस पर दकता विनोट शर्मा जी जुड़े वे हैं, विनोट जी ये सोचल मीडिया साइट पर पोस्ट किया अभी, राहूल गांधी ने मौबबत की दुकान खोडने की बाद फिर से दोरा रहे हैं देखिए निश्ची तुप से राहूल गांधी जी लगातार मौबत की चर्चा करते रहे हैं, उसके लिए काम करते रहे हैं, कॉंग्रेस पार्टी उसी पर चल रही है और सबसे पहले मैं बधाई न्यूजेटीन को देना चाहता हूँ, आपकी टीम को देना चाहता हूँ, कि लगातार सुवा से आप बारीकी से सारी चीजों को दिखा रहे हैं और बिहार देखिए लोग तंतर की जनिर रही है, और बदलाओ की भूमी रही है, कोई भी आंदोलन बिहार से ही शुरुआ है और निश्ची तुरुप से भी चारो जो चुनाओ हो रहे हैं, चारो विधान सवा में, हमारा मानना है कि आदर्निये परधान मंत्री जी का जो था सपना की परिवारबाद से मुक्तित, चारो सीटों पर संजोग से इंडिये को मिद्वार परवारबादी हैं, तो उनका सफ सफाया तय है, चारो जगा परधान मंत्री हैं, और हमारे आग्राव को मान कर, चारो जो परिवार से निकले हुए हैं, जो पिता के पुत्र हैं, उनके नाम पर टिकत मिला है, उनलों को सफाया जनता करेगी, और बिहार में निश्ची तुरुप से महनाई और जेजरुदार आज उन सभी प्रत्याशों के किसमत कैदोने वाली है, इवियम में, 38 उम्मीदवार है बिहार में जो 4 लोगसभा सीटों पर इस बार चुनावी मैदान में है, जनता किसका भविश्य क्या पर करती है, आज इवियम में ये सब कुछ कैद हो जाएगा, और पल-पल का अपड आनन्द अम्रिद राज भी जूड़े में हैं, और वहां क्या कुछ अभी देखने को मिल पा रहा है, वो हम दर्शकों तक महुँचाएंगे, आनन्द अभी वहां पर किस तरीके से वोटिंग प्रक्रिया चल रही है, क्या सब कुछ शांती पूर्वक चल रहा है? बिल्कुल देखें, बहुत सांती पूर्वक वोटिंग प्रक्रिया चल रही है, और उसके पहले हम आपको तस्वीर देखा है, हमार साथ एक बुजुद्ध दम पत्ती है, और जिस मुद्धी की बाता बार-बार कह रही थी, कि भाई, कौन से मुद्धे पर इस बार वोट रास्टकि शुक, समरिधी और भरस्ट अचार के वियुद्ध अच्छा, ये तीनों आपके लिए बहुत बड़ा मुद्ध है, बहुत बड़ा मुद्ध है, परक्णारी तो दूर होगी ही, होगी, काम हो रहा तो होगा है, काम हो रहा है तो हो गाई है यानि कि रास्टवाद भष्ट चारिये से मुद्ध है यह राइबु राइशी पर दे रहा हूं अब बताएए मैं आप किस मुद्धे पर दे रही है इसी पर दे रही है अलक से आपका कोई बुरस्ट निर्मान ढ़नान कि बिल्कुल किसी नाम नहीं लेना है तो देखे शिप्रा आप समझ सकती हैं कि राष्टवाद, विकास, प्रसचार, यह कुछ ऐसे बर्निंग मुद्धे हैं, जो इस चुनाव में भी काफी हावी रहे हैं, बिल्कुल, आरेंदेकर कुछ और भी लोग वहाँ पर हो, तो उनसे भी ज़रा बापचीत कीजिए, उनसे भी जानिए, क्या कुछ है, सोच कर इस अडियम पर आज बटन दबाएंगे. तो देखे, सिप्रया, बहुत दिल्चस्प है, विकास के मुद्धे पहला गतार वोटिंग डाला जा रहा है, वोट डाला जा रहा है, और हम आपको और भी कुछ लोगों से बाचीत करके दिखाते हैं, और कई सारे लोग यहाँ पर जब पहुंचे, तो उनसे जब हमने बा बाहर के दस्विक, और देखे, मैं वोट डाल दिये, जी जी डाल दिये, आभी आपनों में डाल दिया, बहुत बहुत सुख़द द्रिस्पे होता है, जब वोटिंग डालने के बाद जब लोग घर जब बाहर निकलते हैं, इविकास फिर से दिखाईगा जारे हमारे दर्स और लोगों को बत्ता युवाओं को रोजगार मीले, सबसे बड़ी बता है, आपके लिए कौन से मुझारे है, मैलाओं के लिए विसेस, मैलाओं के लिए विसेस, देखे, पैर पर ये लोग खड़े हो सके, मैं महापर्व में दिल्ली से वोट देने आया हूं, अपना दिक अपना इद मनाते हैं, क्रिश्मस मनाते हैं, तो भाई हम लोग ये देवार भी उतना ही उल्लास से मनाए, जितना की ये और तेवारा पर कोई होगा देने, और मैं दिल्ली से शाहर इस पेसली टिकेट जैसे तैसे करके मैं प्लाइट से पहुँचा हूं, यह आगर अपना म इसे कर मतलब है उसे ठिकर के डाय के वोट डालने पहुचे है, चलिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और जाहिए आप अपना बोट डालिए सर, तो देखे ये एक बड़ा मैसेज है, बहतरीन मैसेज है, लोग लगाता रहे हैं, सर डाली आपने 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 लिए और उन्होंने अपील भी किया है, और देखे इदर अमिद शाह ने अपील की है, वोट डालने की देश में पहले चरण की वोटिंग को लेकर के अपील, ग्रियमात्री अमिद शाह के द्वारा और जाद से जादा संक्या में वोट करने की अपील की गई है, एक-एक व लिए इसको लेकर के तमाम बड़े नेता, इसको लेकर लोगों से अपील कर रहे हैं, देश में पहले चरण की वोटिंग को लेकर की अपील की है, अमिद शाह ने भी जादा से जादा संक्या में वोट डालने की अपील और एक-एक वोट की कीमत भी उन्होंने बताई है, त देखे, टीव स्वीन पर आप देख रहे हैं, ये कौन-कौन सीट पर ब्यार में चुनाव होने हैं, किन के-किन के बीच मुकाबला होगा, वो भी आपको दिखा रहे हैं, गया में जीतन रामबान जी और कुमार सर जीत के बीच टककार, इधर जमुई में अरुन भार्ती औ में मुकाबला होगा, तो देख में पहले चुनाव को लेकर नवादा कलेक्टरेट के सभाकक्ष में एक इंटिगेटेड कंट्रोल रूम का निर्मान किया गया है, और इसमें मीडिया मॉनिटरिंग, कंट्रोल रूम और वेब कास्टिंग पर नजर रखी जा रही है, कंट् पर नजर के लिए नियू जेटीन का ही सहारा लिया जा रहा है, तो जीम खुद वहाँ पर सुबे से ही डटे हुए हैं, और हर बूत का जाइजा भी ले रहे हैं, तो कंट्रोल रूम का जाइजा लिया है संबादा आता अनिल विशाल में चुनाओ के लिए के नवादा समाहनावर परिश्ट अस्तित सवाकर्ष में एक कंट्रोल रूम का निर्मान किया गया है, जहां चुनाओ से संबंदित कई ऐसे एक्टिविटी है, जो यहां देखा जाएगा, सबसे पहले यहां पर जो बेब कास्टिंग की गई है, वो पास वो नमबर यहां पर अलॉट किया गया है, और तीसरा जो एक मीडिया मॉनिटरिंग सेल जो है, वो यहां पर बनाया गया है, और जो सबसे आहम बात देखने को मिल रहा है कि न्यूज 18 का दबदवा यहां भी कायम है, और यहां भी जैसा कि आप देख सकते हैं, बिग स्क्र पर नवादा जिलादी कारी जहां पर मौजीर है, और हर गती वीदियो पर वो पैरी नजर रखते हुआ है, हम उसे हम ज्यादा जानकारी लेते हैं, सबी जगह पे मदान की तैयारियां हम लोगे द्वारा कर ली गई है, लगवग सब जगह पे मौक पोल भी स्कार्ट हो गय देखिए, वेब कास्टिंग लगबग 924 बूट्स पे हम लोग करा रहे हैं, जिसका आप कंट्रोल रूम में भी देख सकते हैं, रेगुलर फीट्स आ रहे हैं, इसके लिए अलग से कंट्रोल रूम भी बना है, चुनाओ को लेके पहले से काफी ज़्यादा मिनत किया गया तो आपने देखा कि किस तरीके से कंट्रोल रूम से पहनी नजर हर जगए रखी जा रही है, चलिए जादा जानकारी देंगी, अब सायोगी शिप्रा हमारे साथ बने हुई है, बेलकुल लक्ष्मी और लगतार हम दर्शकों से अपील भी कर रहे हैं, और साथी साथ हम बता दें कि अब किंद्री ग्रीमंत्री अमिट्शा की तरब से भी अपील की गई, पियमोधी ने अपील कर लिया, मोहन भागवत न देखने को मिल रही है, जहाँ पर भारी संख्या में जो लोग है पहुँच चुके हैं, गर्मी का वक्त है, ऐसे में धूप काफी तेज है, तो लोग भी चा रहे हैं कि जल्ते जल्द वो सबसे पहले मद्वान किंद पर पहुँचे और वहाँ जाकर अपने मद्द का इस्त सब्सक्राइब कर लेते हैं, क्या कुछ अरवी अगर हम देखें इस बार तो जो लोग हैं, उनसे दरा बात पर कि ये भी समझने कोशिश कीजिए, कि क्या उन्हें राजजेग में जो चुना होते हैं वो और जो लोकसभा की चुना हैं वो, क्या उनमें अंतर भी उन्हें प तस्वीरे हैं, हम तस्वीरों के साथ बात करते हैं, और यह ज़रा देखिए, कि यहां पर बूट्स में यहां से आप निकलेंगे, तो किस कदर जो है, यहां पर जो लोग हैं, वो यहां पर पहुंचे हुए हैं वोट करने के लिए, और यह अंदर की तस्वीर थी, लेकिन बाहर में आपको दिखाया कि जो पंक्ती है, वो किस कदर लंबी है, जहां तक आपकी नजरे जाएंगी, वहां तक आपको वोट करने के लिए खड़े हुए लोग मिलेगे, लेकिन जो लोग वोट करने के लिए यहां पर पहुंच रहे हैं, तो लोग सभा का जो वोट हो र है, लेकिन अभी जो परिस्टी बनी हुए यह ति पुरे देश में, खास करकर जो मुख मुद्दा भी होना चाहिए, जो मेरे समझ से जो हमारी हाँ बेरोजगारी है, और मांगाई है, यह दो चीज ना सिर्फ बिहार के लिए बरकि पुरे देश के लिए यह चिंता का भी स है, है तो, जब आप चुनते हैं, वोड देते हैं, तो क्या देखते हैं, हम देखते हैं, अपना फ्यूचर देखते हैं, अब देश को दिखाते हैं, कि हम क्या कर सकते हैं, देश का फ्यूचर है, तो हम देखाएंगे यही कि, यही देखेंगे चुनाव को कि कौन सी सरकार अच्छा हमों को फूचर प्रवाइट कर रहा है क्या करते हैं मैं तो अभी स्टूडेंट हूँ पढ़ाई कर रहे हैं तो देखे एक सजग युवा जो है वो इस बात को लेकर करके तयार है कि कौन से हमारे तकदीर जो है तस्वीर जो है वो बदल सकता है और कैसे आप क्या कर हैं जी सर अभी पढ़ाई करते हैं अच्छा तो जहन में यह मुद्धे हैं कि बिरोजगारी हटे देश से और युवा को रोजगार मिले युवा को रोजगार मिले जे बिल्कुल और यह बड़े मुद्धे हैं हर युवा चाहता है कि उन्हें रोजगार मिले और जिस किया कहेंगे इन अज़ चुनाओं को लेकर कितना उप्ताँ हैं और क्या मुद्दे हैं काफी उट्था है और हम सभी लोगों से अपील करेंगे कि बढ़ चड़के मत्दान में एह समय और अपने मता अधिकार का प्रियों कि लिए मुद्दा किसानों का है मुद्दा युवा पहुचे हैं वो अपने अपने मुद्दे और अपने अपने जिस राखें वह बिलकुल साफ है की हमें कीस तरह जो खेंड सब्सके sharp тов Canada अन्रेख का है तो देखी़ देखिया सिर्फा एक बुजूर्ट महिला हैं जो चलने में समर्थ हैं फिर भी नाले का उससा देखिए ठीक से बोलि नहीं पाती लेकी नाले का उससा देखिए कि ये पहुँची है और व Olaf उससा देखिए कैसा लागा बोड़ डालने में yatreck टाल दैनि लेकन लेकन के जीटे लाँ बढ़ने रहे लाँ आऊंगा देश दोस्तर ना ले लेकन सब ले तन रहे तन आघा अच्छा कर दोत दोत बाद के बारे में बहुत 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 बाद बोली और क्या कह Ihnen गी आँ का हूं है सभी बढ़ बढ़ बचा देखा थे आव बढ़ मदेस के देखा थे तो देखिए बहुत दिल्चस्पत बात बोलिये कि पूरा देस अच्छा से रहे खुसाली से रहे बचे रोजगार कर यह महत्पून बात कहीं देकि ठीक से बोल नहीं पाती है लेकिन फिर भी उन्होंने ब मजबूती से रहे और जो बच्चे हैं वो अच्छे से अपने जिन्गी को गुजार सके हैं तो ये वोट डालने के साथ एक बड़ा संदेश भी देगा ये बुजूर्ग महीला तरकार के लिए और देश के रस्त निरमाण के लिए वोट करने के लिए वोट करने के लिए वो मधदान के दरपार तहुच रहे हैं और कहीं ना कहीं लोगों से अपील भी कर रहे हैं और इसे भी जुरूप कर लेते हैं माय साथ लक्ष्मी जुडी भी है लक्ष्मी का उनके पास है इस वक्त की कुछ बड़ी खबर तो बिल्कुल वोटिंग जारी है और ऐसे मैं आपको बतावे चले कि तमाम निता वोट करने की लोगों से अपील कर रहा है जादा से जादा संख्या में वोटिंग की अपील की गई और विशेशकर युवार साथियों से अपील की गई है आपको प्रतेक वोट जो बहुत महत्पूर्ण है तो पहले चरण की वोटिंग को लेकर के तमाम नेता जो है वो अपील कर रहे हैं ज्यादा से संक्या में बाहर निकलें वोट करें और खास तोर पर अब जो युवाएं उनसे अपील की गई है और विक्सित भारत के लिए बे अपील कर रहे हैं और बार बार यह अपील कर रहे है और अपील इसलिए भी बड़े नेताओं के साथ साथ न्यूज 18 भी आपसे अपील करता है कि आप जरूर अपने मत का स्थमाल करने के लिए पहुँछें मतदान किन्द पर जाएं वहां अपना वोट कास्ट करें क्योंक अपनी सेल्फी वोट्स अप कर सकते हैं जो हम आपको दिखाएंगे तो न्यूस हीजिनिस ने के इस महा कवरिज पर हमाई नजर लगतार बनी भी है इसके साथ आप भी जुड़िए अपनी सेल्फी लीजे हमें अपनी सेल्फी शेयर जरूर कीजे वो हम आपने टीवी स्वीन पर दिखाएंगे और लोगों को ये हम जाग रूप करेंगे कि वो मतदान करने के लिए मतदान किंद पर जरूर पहुँचे एक एक तस्वीर हमारे चार संवाब ताता लगतार ग्राउंड जीरो से बने वह है अलग-अलग तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं अलग-अलग जारकन पर ये मार का वुज लगतार जारी है यहार उकर एक छोड़े से ब्रेक के लिए पाँच चार तीन दो और एक इसके साथ ही शुरू हो चुका है वोटिंग का सिल सिल सिला जैसा कि मना को बताता कि साथ बैसे वोटिंग का सिल सिल हो जाएगा और अलग अलग तस्वीरे भी निकल कर सामने आनी शुरू चाहेंगी और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहें दिखे किस तरीके से मतदान केंदर पर लोग बहुत चुके हैं और इस वक की बड़ी ख़बर आको बता दे किस राज़ में 102 लोग समा की सीटों पर चुना हो रहा है बहार में चार लोग समा की सीटों पर वोटिंग हो रही है जिसमें गया और अंगाबाद जमूई और नवादा में वोटिंग शुरू हो गई है तो बिहार में चार लोगसमा की सीटों पर वोटिंग शुरू हो चुकी है साथी साथ देश के 21 राजी के 102 लोगसमा सीटों पर भी वोटिंग का सिल्सला शुरू हो गया यानि लोग जो लंबी लाइन में कताब लड़ा कर खड़े हैं अब वोट करने के लिए के करके मद्दान किंद्र के अंदर पहुँच रहे हैं तो 7 बजे का वक्त रखा गया था और ठीक 7 बजे और इसी भी चाथ बता दे प्रदानमंदी नहिंद्र मोदी ने ट्वीट किया है वोटिंग से पहले प्रिया मोदी ने अपील की है लोगों से वोट करने की अपील प्रदानमंदी ने अंदर मोदी ने की है जिसमें सोशल मीडिया साइट एक्सपर पोस्ट करके रोने लिखा है कि आज अपने मत का इस्तिमाल जो है वो जरूर करे वोटिंग से पहले प्रिया मोदी का सोशल मीडिया साइट एक्सपर पोस्ट भी आ चुका है जिसमें लोगों से वोट करने की अपील कर रहे है वोटिंग का नया रिकॉर्ड बनाने की अपील कर रहे है और साथी साथ जैसा कि आमना को बताया फर्स टाइम वोटर जो पहली वार यूबा मतदान करने के लिए पहुँच रहे है उनसे अपील की गई है कि वो अपने मत का अधिकार का अस्तमाल जरूर करे और नया रिकॉर्ड बनाए और इसी के साथ रुक कर लिते हैं सहयोगी लक्षमी का जिनके पास इस वक्त की बड़ी खबर तो बिल्कुल वो समय आ चुका है जब वोटिंग शुरू हो चुकी है और लंबी लंबी लाइने आप लगातार देख रहे हैं हमारे समबाद दाता बूत केंदरों पर मौझूद हैं और वो आपको जो आपर जुनता वोट करनी के लिए पहुँची है उनकी लंबी कतारे दिखा रहे हैं और यही आज के दिन की खोबसूर्ती है जब लोग घर से बाहर निकलते हैं बूत के इंदर पर पहुँचते हैं और अपने वोट कास्त तर्माल करते हैं आज के दिन की सबसे खुबसूरत तस्वीरे नियूज 18 बिहार जारकन आपको दिखाएगा और आज वोटिंग शुरू हो चुकी है और दीरे धीरे जैसे जैसे समय बठता जाएगा वैसे वैसे आपको बटाएगे कि वोटिंग प्रतिशत बहती जा रही है वो भी आपको आपको आठडे बताएगे और आपको हर जगा-जगा की तस्वीरे दिखाएगे कि कहां पर लोग जो है वोट पहुंच रहे हैं देकि लोग सबाच चुना और 2024 में पहले चरण में 102 लोग सबाच सीटों पर चुना वोने जा रहे हैं और 21 राच में 102 सीटों पर वोटिंग तो ये बड़ी खबार और प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया एक्स पार ट्वीट करके लोगों से वोट करने की अपील की प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी ने वोटिंग का नया रेकॉर्ड बनाने की अपील आम जुनता से किया और फर्स टाइम वोटर से खास तोर पर प्रदान मंत कर्मी भी याप पर मौझूद है देखिए पहले चलन के वोटिंग की तस्वीर है आप साफ सवर पर याद देख सकते हैं और यह तस्वीर आज के दिन कि सबसे अच्छी तस्वीर है और न्यूज 18 पर लगातारा कवरेज देखते रहें वोटिंग शुरू हो चुकी है और दे अपने मत का उपयोग करने मतदान किंद पर जरूर जाए और यह से में देखिए यह तो आज जब मतदान करते हैं और आपके जूपी में वो ब्लू कलर की स्याही लगाई जाती है उससे यह होता है कि आपने अपने देश में लोगतंत्र के इसमा पर हिस्सा लिया है और अपता नेता चुना है मोट बागवत की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जो वोट कास्ट कर चुके हैं देखिए सबसे पहले वोट कास्ट करने के लिए पहुँचे पर यानि कि पहले से वोटिंग का तुसला सबसे पहले से मतदान कर लिया है और ऐसी तस्वीरें अलग-अलग जगों से भी सामने आ रहे हैं कई सारे जो वी वी आईपी लोग है वो भी वोटिंग कर रहे हैं तो आज के दिन उतसा सब में नजर आ रहा है चाहे युवा हो बुसुर्ग हो महिला हो या फिर पुरुष्मत दाता हो साथी साथ दीवी आज जो अपने मतदान के लिए आज अपने मत का उपयोग करने के लिए पहुंच रहे हैं तो अपने का हिसा बनते हुए साथी साथ पहले चरण के लिए जिन जिन लोगसमाज शित्रुप पर वोटिंग हो रही है वहां लोग पहुँच रहे हैं। अपतादान नी येत्या पाच वर्षा खता अपने देशां बागे निर्धार इकतर करना आणी मुनुन प्रत्यकानी मततदान केल पाईजे शंबर ठक्के मततार मततानात आले पाईजे उनुन आज पहले काम जे मी केलो उठे आए नि मी मतततादान के ले रहा है अपील की है लोगों से देश की जनता से कि आज अपना अधिकार जरूर आप इसका अस्तमाल करें और मतदान करें साथी साथ हम आपको बियार की चार लोग समा सीटों की तस्वीरे दिखा रहे हैं क्या कुछ वहाँ पर अभी चल रहा है और जो लोग है वो कैसे पहुँच रहे हैं हमा साथ समपाताता रवी असनारायन गया से जुड़े में हैं एक बार उनका रुक कर लेते हैं रवी धीरे धीरे में देख पा रही हूँ कि लाइन बढ़ती ही चली जा रही है लोगों के पहुचने का सिल्सला भी शुरू है वोटिंग शुरू हो चुकी है वहाँ पर कितने लोगों ने तक मद्दान कर लिया प्रदान मंत्री मोदी से लेकर के तमाम लोग अपील कर रहे हैं कि जादा से जादा मद्दान करें और उसकी एक सांदार तश्वीर जो है वो गया में बोध गया में देखने को मिल रहे हैं बोध गया कि बूध संक्या 34 और 35 पर मैं मौझूद हूँ और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं प्रात्विक बिद्याले मस्ती पूर है और यहाँ का पूरा अप जो प्रांगन है वो मद्दाताओं से भर गया है और यहाँ पर एक लंबी कतार जो है वो बाहर तक आपको दिखाई पड़ेगी और सब के हाथों में यह जो पहचान पत्र है और यह जो कतार है वो बताती है कि लोग तंतर कितना मजबूत है का मदान यहाँ पर करने के लिए यहाँ पर पहुंच रहे हैं और तो सबसे बड़ी बात है कि देखे सबसे आगे अगर कहें कि अगर तीन पंक्तियों यहाँ पे लगी हुई है और तीन पंक्तियों में सबसे जो बेहतर आपको तस्वीर दिखाएगी एक पंक्ति जहाँ पे महिला सबसे पहले वोल्टर है एक युवा है और ठीक तीसरी पंक्ति है जहाँ पे बुजूर्ग जो है वो ख़़ा है तो जि यह सबसे पहले पिछले बार अगरा वाइब शíक को पहुँद करने हैं यहाँ इस वारं हो तो आप अमित आपके पीछे ही मैं देख पा रही हूं महिलाओं की लाइन अब लग चुकी है ज़रा उनसे बात चीट कीजे कितना उत्सा है क्या सोचते रही है आज अब पुरुस को पचारे हुए है महिलाओं का वोटरों का वो काफी लंबी कतार है और यह जो महिला के कतार है वो बताने को काफी है कि महिलाओं जो है अब सिर्फ चुले चौके तक सिमित नहीं है बलकि वो सरकार को बनाने सरकार को बनने और मजबूत सरकार लाने में भी अपनी भागिदारी निभा रही है और पुरुसों से कहीं ज़्यादा इनकी भागिदारी जो है वो नजर आ रही है और यही वज़ा को दिखाना चाहेंगे जिस तस्वीर को दिखाना चाहेंगे अनंद आपने वो तस्वीर दिखाए कि जब भुजूर्ग वोटर सबसे पहले वहाँ पहुंचे थे यहाँ पर फर्स टाइम वोटर इसमार कॉर मंडे जा रहा है ज़रा अगर आप बार्चीत करता हैं वोटर से अब किसी पार्टी नाम नहीं बताएगा ज़रूरी नहीं है इसे वोट एक उत्सा भी होता है एक उसा लगता है के पर्व जैसा नागरिक है तो देरा जरूरी है यह मत्पूर्ण बाता है बहुत अच्छी कासी देखेंगे आपको तस्वीर दिखा रहे हैं यह अब आप लाइन तो देखी सकते हैं और ठीक इसके बगल में एक और लाइन बना हुआ है जहां पर महिलाएं भी पहुंच रही है और अपना वोट डाल दी है दो बूत है एक बूत हमने उधर दिखाने कोशस की एक इधर देदी बोट की डालने जा रही है देने जारी है अ इदे पहुत्टा दी है कि आहीया भी पहुटे आने वाली है विल्कुल अचली मैईला जो है अभी कुछ मैला जो है और सू रही होंगी लेकिन जाने का बाद ने कील सबसे पहरे लोगों का ओठा रही हैं जल्ड सरीते अगो एम आप लिए की इस शुलीन पहुँआ पादि कुछ काम करेंगे दिल्कुल तो तो दिखे और भी एक है आप सुबह में साड़े शेवाज यह पहुंच के लिखता है अगया जे सार हमाए पाँचे में चल दिया कोई बोल दिया कि छे बज़े से होगा गर्मी के दीन में हमाए के फिन महाकाल के मंदिल के अब लग जाएंगे दूप हो जाएगा पहले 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 अब लक्षमी का लगशी के लाक्षी के लाटिंग शुरू हो चुकी है लंबी लाइने शुरू हो चुकी हो आपको बताते चलेंगे जगे जुगए पर वोट पढ़ने शुरू हो चुकी है चार लोग सबासी दूप के लिए चुनाव हो रहे हैं पहले चरण में ब्यार में और वोटिंग शुरू हो चुकी है ऐसे में कई नेता वोट करने की अपील भी आम जुनता से करने लग रहे है शानवाज हुसैन ने भी लोगों से वोट डालने की अपील की है प्रदानमत्री नरेंद्र मोदी ने भी लोगों से वोट डालने की अपील की है और जितने भी बड़े दिगश्रिता हैं वो ट्वीट के जरीए और मेसेज के जरीए लोगों से अपील कर रहे हैं कि वो घर से बाहर निकले और वो एक वोट और उसका एक मोल बेहद मत्पून हो जाता है जब चुनाव वोरा होता है तो कुछ तस्वीर आपको लगातार दिखा रहे हैं और श्यानवाज हुसान हुसान ने क्या कुछ कहा है वो भी आपको सुन्वा देते हैं टेश के अंदर पहले धेश का चुनाव है जो लोग भी घर में हैं जो आज वोटर हैं वह उनसे अपिल करता हूं कि करें कि आहीं दूत पर बोट दालिए देश की तरक्की के लिए जो मुझाने के लिए देश को फार्ट प्रिएंट धॉलर और की अपनी द्विश्ण को विश्गुरु बनाने के लिए अपने धर से निकली और वोट दालिए वोट बहुत कीमत है लोग संत्र को पर्ष है एक तो वोट आपको भारत को शक्ति प्रदान करेगा करने के बाद वो भी हमाने साथ वो अपना एक्सपीरिंस शेयर कर रहे थे और जो लोग है पांच बजे से ही मद्दान के दरे पहुंच चुके थे एक आप फिर से रूख कर लेते हैं लक्षमी का तो बिल्कुल आप देखिए वोटिंग शुरू हो चुकी है तो ऐसे में लोग वोट करने की अपील भी की जा रही है लोग बाहर निकले घर से और वोट करें इधर चुराग पासवान ने भी लोगों से वोट डालने की अपील की है क्या कुछ का है उन्होंने वो भी आपको स आप सभी से ये अपील करता हूँ आज 19 अपरेल लोग सभा के चुराओं का पहले चरंग का मददान आज होने जा रहा है आप सबसे आगरा करता हूँ घर से बाहर जाएं सबको लेकर जाएं तमाम रिष्टेदारों को तमाम अडोस परोस के सब लोग को लेकर जाएं और अपने मद का इस्तेमाल करें और लोग तंद्र को और मस्वूत बना है जान्यवाद दादी का नाम है कितना उमर नबे नबे साल और फिर भी बोर्ट डालने पहुंचे का करें बेकाने रहे हैं तो बहुत बड़ा संदेश भी आप दे रहे हैं कि नहीं चलने में दिकत ह है कि बहुत आप देले के चलते हैं को इसा महल दिखरा है बहुत अच्छा बहुत अच्छा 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 बटाईदारी अभी बहुत लोग घर से निकला ही नहीं तो बोल दिज्व लोग को भी निखलने के लिए और सबसे बोल दीजिए कि आप लोग भी पहुंचिये बूट पे अपील कर दीजिए तो देखिए बहुत दिल्चस्प तस्वीर है और लोग तंग की तस्वीर इससे खुब सुरत दिखने सकती है जब 90 साल की बुजूर्ग महिला भोड डाले पहुंची है तो तस्वीरे आप लगाता आप देख रहे हैं अभी आपने दिखा कि बुजूर्ग महिला में कितना उत्सा है कितना जुनून है आज के दिन वोट डालने की वो भी जानती है कि एक वोट का किया कितनी जादा मातपूर्ण है उनकी एक वोट क्योंकि जनता ही है वो आप ही है जो किसी के सरताच सजा सकते हैं तो किसी को गदी से उतार भी सकते हैं इसलिए घर से बाहर निकल लिए और वोट डाले चुली सीधर लिए चुलता है आपको हमारे सायोगी शुपरा के बास बिल्कुल लक्ष्मी अभी हम तस्वीरे दर्शकों को दिखा रहे थे औरंगा बाती अब उन्हें लिए चलते हैं गया जहां समवा तता रवेस नरान हमारे साथ जुड़े वे हैं वहां अभी क्या कुछ तस्वीरे निकल कर सामने आ रही हैं वो हम दर्शकों दिखाएंग अभी वहां पर किस तरीके की तैया देख पा रहे हैं आप तस्वीरे और जो लोग हैं वो किन-किन मुद्धों को खास्तोर पर उठा रहे हैं क्या है उनके मन में यह बिल्कुल देखें तस्वीरों के साथ बात करते हैं एक तो कि पूरा जो आप देख सके मद्ध विद्याले का जो यह पूरा प्रांगन है वो मद्धताओं से बिल्कुल खचा-खच भरा हुआ है और यहां पर एक एक डंग से कहे तो यहां पर खड़े होने की जगर नह होनी है लेकिन सवेदेन शीलता जो करता है कि उस पर जो जोश है वो कितना हावी है उससे कोई फरक नहीं पड़ता और इसलिए इतने जो बड़े संक्या में जो मद्ध आता है बिल्कुल रावी यह बहुत ही अच्छी तस्वीरे हैं और लोगतंतर की यह खूप्सूरती है बिल्कुल लेकिन संबाद दाता लगातार बूत किंद्रों पर मौझूद है और आम जनता से बात भी कर रहा है तो कि पब्लिक है सब जानती है लेकिन बड़े बड़े देता जो है वो भी लोगों से वोट करने की अपील करें जमुई के दिर्बान के लिए वोट करें सिक् चुलाइसवान की अपील आपको बता रहे है उन्होंने क्या का है उन्होंने का है कि सक्षय जमुई स्वस्त जमुई के लिए वोट करनी जरूरी है ज्यूँठ जयादा से ज्यादा लोग वोट करने के लिए ज़का है आज 19 अप्रेल लोग सबागे चुनाओं का पहले चरंग का मददान आज होने जा रहा है आप सबसे आगरा कि लोगतंग को मजबूती देने के जरूरी है जादा से जादा मददान हो जितना जादा मत प्रतीशत बड़ेगा लोगतंग हम लोग का उतना ही मजबूत उतना ही सशक्त होगा आप सब से आगरा करता हूँ, घर से बहार जाएं, सब को लेकर जाएं, तमाम रिष्टेदारों को, तमाम अडोस-डोस के सब लोग को लेकर जाएं और अपने अमत का इस्तिमाल करें और लोगतंदर को और मस्भूत बना है, धन्यावाद। आप बता भी रहे थे, लोगों से बातचीत कर रहे थे, एक बार फिर से आप महिलाओं से खास तोर पर जुड़ें और उनसे बात करें कि उनके क्या वो सोच नहीं है, क्या सोच कर आज वो EVM का बटन दबाएंगी। दे रहे हैं, बताना जरूरी नहीं है, किन मुद्दों को लेकर करें? वो सामने हैं, जहन में हैं. माता जी, कब से खड़े हैं? खड़े हैं साथ मज़े से. कितने उमर होगी अपकी? पचास और पाच. पचास और बाच, पचपाच. हुआ है है अपने मुद्टों को ले कि आप यहां पर खड़ी है तक है तक हम लोग जोके भूख मारी में एक्साथ है तो इसके भोट जा रहे हैं मुष्किलों में खड़ा रहा है कितनी सजग है और यहां पर किन मुद्दों को ले करके आप यहां पर बोट का बहुत महत्म है इसलिए वोड़ देने के लिए आए हैं अब जब आप वोड़ देंगी तो क्या-क्या जहन में आपको पता है न बस सुकर कीजिए कि जितने वाले समस्या का समधान करें तो आप वोड़ देंगे तो समधान जरूर हो उमीद तो कर रहे हैं और इसी उमीद रहे हैं वह लोग कंत्र में देखें तमाम जो दालेंगे तो उसमें बदलाव आएगा किन मुद्दों को लेकर के आज आप खड़ी हैं बिलकुल रवी और वो हम सुन भी पा रहे हैं वो अपने मुद्दे भी रख रहे हैं सबके सामने मैं आपके पास वापस लोटूंगी गया की तस्वीर हम दिखा रहे थे दर्शकों पर से अब जमुई की तस्वीर दिखाते हैं जमुई में क्या कुछ हाल है हमारी सेयोगी लक्षमी का रोख कर लेते हैं तो बिल्कुल देखिए लगातार संबादाताओं से बात कर रहे हैं और बूत केंद्रों पर जोहाँ मौझूद है संबादाताओं वहाँ पर उनकी हाल जान रहे हैं देखिए आज से लोगतंत्र के बापर्द की शुरुवात हो चुकी है और वोटिंग भी शुरू हो चुकी है लगातार लमभी लाइनों में भी लोग लगने शुरू हो चुके हैं तो ऐसे में जमुई में इस वक्त लोग किस तरीके से बाद पर पहुँचे हैं क्या पर पर जनता में कितना उत्सा है और किन किन मुद्दों को लेकर आम जनता वोट करने के लिए पहुँची है देखे सबसे बरी बात है हम तस्वीर रिखाते हैं यहां पर महिला वोटरों की कतार वो काफी लंबी है पुरूस को इन्होंने पचार रखा है और जिस जगह में मौजूर हूँ यह मद्दान के अंदर संक्या 189 और 190 है यानि के 189 और 90 है और जिस इलाके में मैं हूँ उसकी सब्सक्राइब करते हैं कि यह देखिए यह पहारों के बीच में यह इलाका है यह मद्दान के अंदर जो है वो बनाया गया है और एक दौर था जो यहां नक्सल का प्रभाव था काफी चरम पे था और इसको देखते हुए CRP कैम यहां पे लगाए गया थे अब इस्तिती ब कर रही है मजूद सरकार बनाने में अपनी भागिदारी दिखा रही है और यहीं वद्दा है कि महिलाओं की कतार जहें वह पूर्सों को पचार रखा है पूरुस जहें वह आपने कामकाश को छोड़ कर रहा है कि आमिताब बने लगे फिर अप्रेट लिए आप से योगी श यानि इससे इस बार महिला वोटर जहें काफी जाग रुख है और साथी साकर वह अपनी मुद्धे भी चुनकर आई है रोजगार को लेकर विकास को लेकर आपने शेतिकी समस्याओं को लेकर वह एस बार वोट कर लें जारी है और पर से रुख कर लेते हैं लक्षमी का उनक पूर चुकी है और वोटस में जबर 10 उतसा देखने को मिल रहा है दूतों पार लंबी कतार देखने को मिल रही है गया नवादा में वोटिंग जारी है जमूई और अरंगाबाद में भी वोटिंग जारी है ये बड़ी खबार और ये लगातार अपडेट मा कवरेज आप देख रहे हैं निउस 18 पार 20 मिनट से जादा की वोटिंग अब तक हो चुकी है और वोटर्स में जबरदस उसा देखने को मिल रहा है क्योंकि वोटिंग शुरू होने से पहले ही लाइनों में आम जुनता पब्लिक जो है वो खड़ी होनी शुरू हो चुकी थी तो ऐसे में संबादाता लगतार बूत के इंद्रों पार पहुँचे हुए हैं और वहाँ पर क्या विवस्ता है कितने वोटर्स पहुँच रहे हैं इसकी भी जानकारी दे रहे हैं तो जमुई से आमिट हमारे संबादाता ने ज्राइजा लिया है लोक्तंत के महापर्व का आज पहला दीन और पहले चरन का मद्दान जो है वो सुरू हो चका है आपको हम दिखाना चाहेंगे यह जमुई लोक्सवाच्चेत्र का बूस संख्या 189 है और यहां देख सकते हैं कि इस रुक्षा के बीच में जो है मद्दान हो रहे हैं अपने बच्चे को लेकर के मद्दान करने यहां पहुंची है तो यह तस्वीर देखिए एक दो नहीं बलकि यहां पे दरजनों ऐसी माएं हैं जो अपने बच्चे को लेकर के दुद्मुए बच्चे को लेकर के यहां पे वोट कास्ट करने आई है तो हम इन लोगों से बा सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब तो देखिए यह पुरी लंबी कतार है और उस कतार में जो है वह महिलाए जो है वो वोट कास्ट करने आई है तो बच्चों को ले करके आएब यह धूप है फिर भी आप पच्छा को ले करके लगा रखा था उससे भी खुब्सूरत से आई यहां नजर आ रही है किस सोच के साथ आपने वोट किया है क्या सब्सक्राइब जाहिर सी बात है कि महिलाओं ने ठाना है कि इस बार जो है बहतर सरकार लाना है और उसी सोच के साथ यहां पर महिलाओं जो है वो वोटर कास्ट करते हुए नजर आ रही है पूरिस की कतार है उससे लंबी महिलाओं की कतार है और ना जी सकती कहिन कहीं यह बता रही है कि अब वो सिप घर में चुला चौका करने भर के लिए नहीं है वो सरकार को बदलना जी अमे तो आपने देखा संवादातामित की रिपोर्ट जिसमें आपने महिलाओं की लंबी कतारे देखी दूद मुहे बच्चे को लेकर महिलाओं पहुची हुए वोट करने के लिए तो आप सोची कि उनमें कितना उत्सा है और कितनी जादा उमंग है और सरकार चुनने क वो कितनी जादा सजग है और अपने मदाधिकार को वो जानती है समझती है चले लिए जलते हैं सायोगी शिप्रा के बास सबसे पहले वो तस्तवीर, निउसीटिन ब्यार जाड कर हम आपको दिखा भी रहें, साथ ही साथ आप हुमाय साथ अपना सेलफी भी शेयर कर सकते हैं, आप जैसी ही वोट कास्ट करें एक सेलफी लीजे और निउसीटिन ब्यार जार करकन के साथ आप उसे शेयर कीजे, हम को वो तस्वीरे नीचे दिखा भी रहें जो भी आप देख भी पारे होंगे वोट्सेप नंबर भी आपके टीवी स्टीन पर फ्लाश कर रहा है जिस पर आप अपनी सेल्फी हमें वोट्सेप कर सकते हैं और वो हम दिखाएंगे और साथी साथ नीचे पर जारकर लगतार आपसे अपील कर रहा है कि अपना वोट कास्ट करने के लिए मदान की इंद पर आप जरूर पहुँचिए क्योंकि ये आपके लिए सबसे इंपोर्टेंट दिन है और आपका एक मत जो है वो पूरे देश को देश में नई सरकार मारे काफी महत्तपुन है और फिर से रुकने ते लक्षमी का हमासाब लक्षमी चुड़ी बें उनके पास इस वक्त की बड़ी खबर वोटिंग आगाज हो चुका है पहले चरण के चुनाओ के लिए मत दाता जो है वोटिंग से वहाँ पर बूत केंद्रों पर पहुँच रहे हैं और अपना वोट डाल रहे हैं और आज के दिन जितनी तस्वीरे सामने आ रही हैं वो भी आपको दिखा रहे हैं बुजलक महिलान काफी साथ उत्सा आयलेकर ने इस वक्त की एक बड़ी खबर क्यों रुख करते हैं आज यडी पृतियाशी आपको बता दे आज यडी पृतियाशी ने अपना वोट डाला पतनी के साथ बोट डालने के लिए पहुचे आज यडी पृतियाशी वोट देने के लिए पहुचे कुमार सर्वजीत ने वोट डाला है आज यडी पृतियाशी वोट डालने के लिए पहुचे और आपको यह बता दे इरिक्षा से वोट डालने के लिए आज यडी पृतियाशी वोट डालने के लिए मदान केंद्र प पहुंचे हैं कुमार सर्वजीत अपने पतनी के साफ में इरिक्षा पर बैटकर वोट डालेंग के लिए पहुंचे हैं यह बड़ी घबर है अब जो प्रत्याशी है वोट डालेंग के लिए पहुंच रहे हैं तो इधर आज जोड़ी प्रत्याशी गया में वोटिंग जारी ह देखें गुमार सर्जीत में वोट डाल दिया है और वोट डालने के बाद अपनी जो उंगली पर सियाई लगी थी उन्होंने वोट डिखा दिया और जो गुमार सर्जीत है वो अपनी पत्नी के साथ इरिक्षा में बैट करके वोट डालने के लिए गए और हमने आपको तस्वीर दिखाई साथ आप सबी जितने प्रत्याश्टी हैं वो वोट डालने के लिए पहुँच रहे हैं ये गया की कुछ तस्वीर हैं हमने आपको दिखाई कुमार सर्जीत की तस्वीर हैं हमने दिखाई गया में वोटिंग जारी है ऐसे में कुमार सरजीत बोट डालने के लिए मदान केंदर पहुंचे अपनी पत्नी के साफ में इरिक्षा पर बैटे हुए और लगतार आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं मदान केंदरों की जो आप लंबी कतारें आप देख पा रहे हैं जगे जगे की तस्वीरें और आने वाले वक्त हैं पता चुलेगा फ़ला हाल यहाँ पर जो मद्दाता है वो लाइनों में खड़े होका वो डाल रहे हैं माई सभी शिप्रा अलग अतार बनी हुई है बिलकुल लक्ष्मी और देखी एक खूबसूरत तस्वीर हम लोगतंद्री की खूबसूरत तस्वीर दर्शकों को दिखा रहे हैं जिसमें आप देख पा रहे हैं कि कितना उत्सा मद्दाताओं में हैं चाहे बुजर्ग वोटर हो या फिर महिला वोटर हो या पुरुष वोटर युवाओं की भी संख्या मद्दान के इन पर देखने को मिल रही है जिसमें जो युवा वोटर वो भी अपने मुद्दे को लेकर अपने प्रत्याशी को चुनने के लिए पहुँच चुके हैं और अब सिलसला जो है वोटिंग का शुरू हो चुका है लगबग एक से देर घंटे का वक्त बी चुका है कुछ दे के बाद वोटिंग परसेंटेज आने भी शुरू हो जाएं हमाई साथ दानिश श्रीकवाल बीजेपी की प्रवक्ता और कॉंग्रेस प्रवक्ता हमाई साथ विलोग चर्मल अगतार बने वे हैं दानिश जी इस बार कई सारे मुद्दे हैं जनता के मन में जब हमारे नियूज एटिन समभवाद दाता ग्राउन जीरो पर मौजूद है हैं बाचीत कर रहे हैं तो बता रहे हैं विकास के लिए रास निर्मान के लिए और रोजगार के लिए इस बार वोट किया जा रहा है मुद्दा तो अस्पश्ट है जो पहले भी कहते रहे हैं जनता के सामने और प्राइम मिनिस्टर के मीटिंग में भी सोलत कारी कोम गिनाया है तीन प्रमुख मुद्दा इसे बहुत से मुद्दा है और प्रमुख मुद्दा ये है कि उत्री विहार जो बार से गर्सित है उत्रे से उसके लिए प्रियास होते हैं थार्ड क्रॉप्स कहा जाता है रिरीफ देने का तो अभी आप जितन रामान जी को सुन रहे थे एंडी प्रत्याशी जितन रामान जी मैं आपके पास एक बार वापस आती हूँ दर्शिकों को बता दें अभी आम बयान सुना रहे थे जितन रामान जी का एंडी के प्रत्याशी है गया लोगसभा सीट से अभी कुमार सरवज जो उनके मुकाबले में आप खड़े हैं, आजडी प्रत्याशी उन्होंने वोट कास्ट कर लिया, अपनी पत्नी के साथ गये थे, अब जितना मान जी भी वोट कास्ट कर निकले जो है, जरूर जाएंगे, वो तस्वीर भी दर्शे को दिखाएंगे, दानेश जी आप अपनी करती थी, उन सभी विशे को प्रदार मंतरे में आजडेस करते में उसका सालूशन निकाला, इस देश के अंदर से जम्मू कश्मीर में धारती में सब्सक्र को अगर समात्त किया गया, तो इसका सबसे जादा जम्मू कश्मीर के आहम लोगों को मिला, जहां आराचन नहीं प होल पैदा होता है, जो विकास की बाधार थी विकास के लिए, उसको सवाप्त कर देया आता है, ट्रिपल तलाग जैसे मुद्धे, जो कभी कलपना नहीं कर सकते हैं, जिनको लेकर आप गए भी, चुना प्रचार भी इसको लेकर किया गया, विनोट शर्मा से पूछ लेते ह विनोट जी, क्या कुछ मुद्धे आप लोगों के तरफ से विपक्ष के तरफ से उठाये जा रहे हैं, और क्या लगता है, उन मुद्धों को क्या मजबूती के साथ आप जनता के बीच लेकर गए हैं, जिस पर भरोसा जनता जताएगी? देखिए, बिहार में जनता मुद्धा उठा रही है, बिहार सुरूर से बेरोजगारी दर में सबसे आगे रहा है, और आज सबसे बड़ा बेरोजगारी का हब बन गया है, तो बिहार के लोग चाहते हैं कि हमें रोजगार मिले, सबसे बड़ी बात हैं, महंगाई से सब्सक्राइब करें तो सबसे बड़ा बर्ग है बोटर गरीबों का इसलिए गरीब चाहते हैं कि हमें मुक्ति दिलाते लेकिन यह संभव नहीं हुआ चाहिए दस सालों में भी संभव नहीं हो पाया यह चरजनक बात है मुद्य गिनारे हैं इसमें कोई बड़ी बात नहीं कि कुछ काम किया ठीक है उस्तितर धारा हटी लेकिन जनता को क्या फायदा हुआ राम मंदिर बना जनता को क्या फायदा हुआ क्या उनकी भुख मरी समाथ हो गई आप तो और असी करोड़ लोग को कोट्रा थमा दिया जो प्रीव लोग रोजगार चाह रहे हैं आप उनको कहते की लचार बना दे वही काम करते रहें कि वह आसा में खड़े रहें तो देश चलता है एक सहुलियत से सलाहियत से और आप उस पर चिंता नहीं कर रहे हैं आप नहीं चाहते कि गरिभी दूर हो मंगाई दूर हो हर ब्य प्रवक्ता जैन्त जिग्यासु जुड़े वे हैं और वरिष्ट पत्रकार भीरंजन हमाई साथ जुड़े वे हैं रुप करने ते जैन्त जिग्यासु जी आपका अभी आपके ही प्रत्याशी जो है कुमार सरवजीत वोट कास्ट करके आए और उन्हें कहा कि बहुत जनता का समर्थन जो है वो मिल रहा है इन चार लोगसभा सीटों को लेकर क्या सोच पा रहे हैं आप क्या उम्मीद जता रहे हैं हमें पूरा भरोसा है कि जनता हम लोगों ने जो काम किया है 17 महने में के जस्वी जी जिस संकल्प और प्रतिवद्धता के साथ लोगों को राहत देने के लिए अपने सभी मंत्रियों को उतरदाई तो बोट के साथ लगाया जनता उस पर जरूर महर लगाएगी और सर्वजीत जी तो क्रिशी मंत्री रहे हैं और हम लोगों ने इस अखिल भारतिय चुनाओ में लोगों के बीच वाइदा किया है हम स्वामिनातन कमिशन की रपर्ट के महत्पोर्ण हिस्से को लागू करेंगे और नियूंतम समर्थन मुल्य देकर किसानों की आयद दुगुनी करने का प्रियास करें तो इन सब बातों को लोग समझ रहे हैं पुरानी पिंसन स्कीम को लागू करेंगे किसानों के बच्चे ही जो सीमा पर जवान के रूप में तेनाथ होते हैं उनकी अस्थाई बहाली फिर से हो सके और अगनिवीर स्कीम को रद्ब करके उनके साथ जो भरी जवानी में खिलवार ये सरकार कर रही है उस प्रूर खिलब कर रही है उस प्रूर जैन जी आप हमाई साथ जुड़े लेगे चाहे महिला हैं बुजूर्ग है या फिर पुरुष वोटर हूँ भारी संख्या में पहुच रहे हैं पहले तो इस तस्वीर को लेकर आप क्या देख पा रहे हैं किस तरीके से इस लोकतंतरी खूपती और तस्वीरों को देखते हैं आप अगर तो अच्छी बात है आज कर जारूता बढ़ी है इसलिए मत्दान का प्रतिशत बढ़ता जा रहा है और मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि काईजे से तो देखिए बिहार में साथ पैसत प्रतिशत के आसपास मत्दान होता है अगर देखते हैं शाम तक कितना मत्दान होता है मैं चाहता हूँ कि 100% तक मत्रान पहुँचना चाहिए, 100% नहीं पहुँच सके को कम से कम 80, 85% तो होना चाहिए अगर 100 में केवन 7 लोग मत्रान करेंगे, तो जाहिर सी बात है कि 40 लोगों का जो पक्ष है, वो चुनाव में परिलक्षित नहीं हो पाता है तो ये लोगतंत को मस्बूत करने के लिए नाग्रिकों को भी समझना चाहिए और इतने भी स्टेकोलर्स हैं, उनको इस बात को समझना चाहिए कि जादा से जादा लोगों को शामिल करें किस तरह से शामिल करेंगे बिहार जिसे राज्यों में मत्रान का प्रतिशत कमरा में का एक और बहुत बड़ा कारण है, जिसके लिए बिहार के राजनितिक दनों और पिछले 30 साल की सरकारों की सिम्मेदारी बनती है, कि बिहार से बड़े पैवाने पर पलायन होता है और बहुत संख्या में बिहार के जो बिहार के मत्राता है जैसे एक मैं भी हूँ, मैं आज भी बिहार में बोतर हूँ, लेकिन मैं बिहार से बाहर रहता हूँ और ऐसे कितने सारे लोग हैं मजदूर, तरह-तरह की नौपनी करने वाले, विद्यार्थी, तरह-तरह के लोग हैं जो बिहार से बाहर रहते हैं और उनकी सर्चा बहुत बड़ी है चली अगे बास वापस लोटूँगी और इस चर्चा को मागे बढ़ाएंगे लिकनी सी बीच एक बड़ी ख़बर आ रही है, रुक कर लेते हैं लक्षमी का तो नवादा में सुबे से ही लोग अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं, यहाँ पर सुरक्षा रवस्ता भी करी कर दी गई है और भारी सख्या में पुलिस बल सरक से गुजरने वाली गाड़ियों की जाच भी कर रहे हैं और देखें तस्वीरों में किसकादर जो पुलिस करमी है वो सरकों पर उत्रे हुए हैं और यहाँ पर सुरक्षा ब्योस्ता काफी करी की गई है चप्पे चप्पे पर पुलिस करमी तैनात है और सरक पर लगातार जो गारिया आ रही है उसकी जाच चल रही है जो आज जो है पुबलिक करियर को नहीं चलना है लेकिन जो अमरजनशी गारी है जो चल रही है उनको वह म्लोग सखन चेकिंग कर रहे हैं तो किस तरीके से अब तक क्या फैंगिंगिंग तक है कि जो कुछ गारियां है जो लोगके मिन जा रहा है जो बोड़ दे ले जाते हैं कि लोग जो इंस्ट्रक्शन से उसको फॉलोग करने चुनाव आयोग ने आज की तारीक के लिए कई तरह के दिशानिर्देश जारी किये हैं उसका अनपालन करना हम सब के लिए जरूरी है मदान केंद्र पर जाएं जरूर जाएं और जो इमर्जन्सी की गारियां है वो अगर अजय दूबे के साथ संजय कुमार नुजेटीन नवादा तो वोटिंग जारी है सुबह साथ बजे से ही वोटिंग शुरू हो चुकी है मदान केंद्रू पार वोट डालने के लिए लोग पहुंच रहे हैं और नेता जो है वोट डालने की अपील भी लोगों से कर रहे हैं कई जगों पर EVM के खराब होनी की खबरे भी सामने आई हमने खबर दिखाई उसके बाद फिर विवस्ता ठीक भी की गई और इसी तरीके से यह महा कवरेज आप देख रहे हैं हमारे सयूगी शुपरा के पास भी चलते हैं आपको होकर अपने मदान की प्रक्रिया में हिस्सा ले रहे हैं अपनी बारी का इंतजार भी कर रहे हैं हमारे साथ गेस्ट लगातार बने वे हैं जिन से हम एक एकर के इस पर बातचीत भी कर रहे हैं जाहिर सी बात है इन लोगों की भी धड़कने पेज जरूर होंगी क्योंकि दोरे पर पहुँचे और उन्होंने चुना प्रचार किया क्या लगता है जो कड़ी मेहनत आप लोगों ने की है तो ये चार लोग सबाकी सीटे पिछली बार की तरह इस बार भी आप लोगों को मिल जाएगी प्रधालमंतरी के नित्रित में देश की अंदर कार हुए है चाहे वो एतिहासिक कार रहे हो जो पिछले 500 वर्षों से लंबी थे या देश की अंदर जो 70 वर्षों से कॉंग्रेस घरीबी के अनारा देते आई है और आज भी कॉंग्रेस की परवक्ता जो है ये जवाब देन उनको दिया गया अगर आवास बना के दिया गया जिनके पास आवास नहीं था प्रधानमंतरी ने जो 70 वर्षों के बाद सबको आवास देने का काम किया शाचाले बना के देने का काम किया बिजली जो 70 वर्षों तक गाउ गाउ बिजली नहीं पहुँची थी आज प्रधान लाग तक के एलाज की भीमार दी गई है उसके राशी दी गई है कि अगर कोई गरीब विकती बीमार होता है तो पाँच लाग तक का इनलाज हो सकता है ऐसे अनगीन दारन है जो पर्दारमंत्री के 10 साल के कारेकार में आम लोगों के लिए दिए गए हैं लेकिन कॉंग्रेस पार्टी की सत्तर परषों के सर्कार ने एक बी ऐसी योग्रणा पता दे में जिन्होंने घरीब को मुखधारा में लाने का काम किया हो। लेकिन इस दस साल के नित्रित में प्रधानमंतरी ने खरीबों को मुखधारा में लाने का काम किया हो। चाहे योजना हो, चाहे लोन के माध्यम से हो, चाहे विश्करमा योजना के माध्यम से हो, जो हमारे कारिगर है, बुखर है। पूरे 70 साल का ब्योरा लिकर के बैठ गए है दानिश इक्बाल जी अब इसका जवाब दीजिए विनुद जी कि उनके उनके साथी के लोग रामविलास पासवान जैसे वरिश देता को की पतनी को गाली के रहे हैं कि भाजपा ने दस साल में सीधे कर दिया ती ना कर दिया गैस का दाँ में emoc Shantaic lebih क्या कि इर भाज़ पने क्या आज परदान मंतिटी दावे के सा脏ओ कि 80 कडोada को तरहां किसी रास्ठ के आज बर्मा और भुटान से पिछे हंगर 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 इंडेक्स में भारत ख़ा है विकास है क्या लेकिन आप जिनता क्यों नहीं कर पार ये विनो जी अरे भाई करेगी करेगी अब कर ली हमारे अधरनिय प्रधान मंत्री थे बाजपई जी आप कैसे बोलने कर ली पिछली ब हमारे साथ ही ने कहा कि मांगाई पार तो यह कि हम सतर सार में 400 के डाम किये आप सीवेडारा सो कर दिया उसको हम साथ रूपया लेगे साथ को बताईए परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छा हमारे जीन राज्यों पे सरकार है बहुत अच्छा काम हो रहा है आपको एक सी हम धर्म की राजनीती करते हैं हिंदू-मुस्लिम की राजनीती के नहीं करते हैं हम सनातन धर्म में बिश्वाज जरूर करते हैं लेकिन आडंबर नहीं करते हैं हम सनातन का समान करते हैं हमें अपने धर्म गरुवों का समान करते हैं सरक्राचार्जों का समान करते हैं हमारे लोग किसी के कहने से जाएंगे इसको क्यों नहीं प्रफॉमेंस की बाद चल रही है पिछले बार अपनी किस तरीकी से प्रदेशन किया और इस बार किस तरीकी से प्रदेशन कर रहे हैं चुना प्रचार में भी आप लोग बहुत जादा अक्टिव नहीं दिखें एस कंपेर टू बीजेपी एंडिये की तरफ से खोब सारे देखें प्रदानमुत्रिक खुद इतनी बार बियार आगे चुना प्रचार करने के लिए लेकिन आप लोग की तरफ से उतना बहुत हुबे में साल भर के अंदर 17 मेने के अंदर सारे चार लौक नोगडी नहीं दी गई हमने मेडिकल में आपको मालूम है आई जे एमस में मुफ्त में इलाज और जांच दवा की विवस्ता की हमने कई जो रिमोट एरियाज हैं वहागर स्वास्त के अंदर नहीं आई आइटी बिल्कुल याद है जब स्वास्त मंत्री बने थे जब यादर तो मिशन सिक्स्टी उन्होंने चलाया था और वो साथ दिनों के अंदर उनने कहा था कि एकड़म विवस्ता बिल्कुल साही हो जाएगी सारे अस्पिताल सुधा एकड़म वहाँ पे विवस्ता टंच रहेगी अब नितिश जी खुद उधर चलेगे तो हमारा क्या उसमें दोश है लेकिन जहां तक प्रदर्शन की बात आप कह रही है तो इस बार के चुनाओं में भाजबाद दोसों से नीचे जा रही है हम लोग सरकार बनाने जा रहे हैं हम पर लोग भरोसा कर रहे हैं कि हम गया सिल अब भरोसा जनता आप पर करती है यह आने वाला वक्त ही बताएगा और आप तो बेकिबाद एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है नियूस जीटिंग बेहार जारकन के इस महा कवरेज में जिसमें हम आपको आज चल रही वोटिंग के बारे में पल-पल का अपडेट द का है वोटर मत चुका है लग रहा है को बड़ी खबर है रुक करते है नक्ष्मी का बिलकुल इस बड़ी खबर सामने आ रही है नवादा से नवादा में इवियम खराब होने की खबर सामने आ रही है वोटिंग में बाधा आ रही है रजाली के सवयातार पंचायत में इवि इवियम खराब होने की खबार वोटिंग में बादा आई रजोहली के सवयाताल पंचाइस्ट में इवियम खराब हो चुकी है। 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 साथी साथ हम उन लोकसभाज शित्रू का भी रुक करनेते हैं जहां अभी वोटिंग चल रही है। क्या कुछ तस्वीरे अभी वहाँ से निकलते हैं।